अभी आप लोगों की जो किला से ले जा रहे हैं यह याद रखिए किवल आप देख सकते हैं कि रिवीजन के पॉइंट वीव से लिए जा रहे हैं अगर आप वंडेक जाम की तई आई करते हैं तो मुझे लगता है इतना काफी मटेरियल है आपके लिए एक तरह से आप सोचि से या तो वो हैं जो पूछे जा चुके हैं या आपके पूछने की हरवार हर एक जाम में पूछने की संभावना पूरी-पूरी रहती है ठीक है अगर आप यूपी-पी-पी-स्ट या यूपी-स्ट अगर लास्ट में आप लोग रिवीजन करना चाहें तो इससे कर सकते है फीक है वंडेक जाम के लिए मुझे लगता है काफी है और अगर आपको लगता है कम है तो आप विस्तार से पढ़ सकते हैं आपका देखा है प्लेलिष्ट सूची में जाईए सब कुछ बता दिया गया एंसी या इटी कवर करवा दी किरहन सामान ग्यान बुक्स पूरी कव करवा चुका हूं और लूसेंड भी आपकी कवर करवा चुका हूं बैसी मुझे लगता है इतना आपके वंडेक जाम जैसे एससी बैंक, रेलवे, सिक्चक, भरती, दरोगा या पुलिस इनके लिए काफी है तो इसमें हम लोग बात कर चुके हैं बिग्यान को भी देख को हैं आज हम बात करने वाले हैं भारती राजवेरुस्ता और सासन की बारे में ठीक है उसके बाद और जो बच्चती है आपकी कलास है उन्हें भी एक दो दिन में खतम, दो तीन दिन में खतम हो जाएंगी ठीक है टाइम जैसे ही मिलता रहेगा तो इसके लिए कुई कैसी हुआ है कि बेला है निस तो देखें। और उन्हां चास में ये तो लागू हुआ है लेकिन बहुत पहले से एक तरह से निवौ रखनी बहुत पहले से हो चुकी थी। 26 नवंबर 1989 को कुछ प्राधानों के साथ लागू हो गया था, लेकिन पूरी तरह से आप देखें, ते हैं कि 26 जनवरी 1950 को जाकर लागू होता है, लेकिन उससे पहले एक दिन में नहीं बन गया आपका समिधान, बहुत पहले से इसकी नियू रखी रही दीरे दीरे बंगता र भारती ये परिश्यद अधिनियम 1892 की द्वारा, भारती विधान परिश्यद को बजट पर वहस करने की सकती मिली हुई थी, कलकत्ता में सरवच नियालाय की स्थापना का प्रावधान किया गया था, रेगूलेटर एक्ट 1773 में, ठीक है, भारत में संगीय नियालाय की स्थ प्रावधान में जोड़े गया, भारत का संगीय नियालाय स्थापित किया गया था 1937 में, कम 1937 में, ये आपके सही सुमले थे, आपको बस सियाद रखना है, नियंतन परिशत की स्थापना का पुई, ये आप देखेंगे, पीट सिक का भारत अधिनियम 1884 में, सरवच निया गया थे, नियामक अधिनियम 1773 में, इंग्लिस मिसेनरियों का कुभारत में कारकर्नी की अनमती मिली थी, चैर्टर अधिनियम 1823 में, गवर्नर्जरनल की परिचत में कानूनी सदस्थ की नियुकती हुई थी, चैर्टर अधिनियम 1833 में, याद रखें ये questions बन जाते हैं अभी आई नहीं है और आने वाली है एक दो दिन में आएगी जो भी आपकी ये समसमाई की घटना चक की दिर्ष्टी निकालता है तो उसे भी हम लोग कबर कर लेंगे बाजार गया हुआ था अभी नहीं मिली लेकिन टाइम मिलता है तो देखता हूँ जैसे ही आएगी ले कैंदर तथा कैंदर द्वारां परांतों को बिधाईनी सकती का हस्ता अंत्रण ए 19-19 के भारत सासन अधिनियम की प्रमुख विसेशता हैं ठीक है भारती बिधान पालिका पित्वारत दुई सद्मिय बनाई गई थी 19-19-19 के भारत सरकार अधिनियम द्वारा राष्टपती कि अध्यादेश निर्गत करने की सक्ति पे रहे थे भार सरकार अधियम 1935 के आप जानते हैं कि आर्टिकल 123 के तरह राष्टपती अध्यादेश जारी कर सकता है जब संसत का कोई सदन आप सोचे कार ना कर रहा हो उस समय कानून की जरूरत है तो राष्टपती को याद रखिए अध्यादेश उसी तरह जो अधियम होता है आपका कानून होता है उसी जैसा प्रभावकारी रहेगा बस आपको संसत के जब सत्य चलेंगी तो उसके छे सप्ताय की भी तर उसे पास करवाना हुगा बरना वो खत्म हो जाएगा भारत बास्कियों को अपने द एक संघिये विबस्ता और केंद में 12 साथन भारत में लागू किया गया था 1935 में कव 1935 के अधिनियम दवारा अखिल भारती महासंग के स्थापित करने का प्रावधान सामिल किया गया था भारत सरकार अधिनियम 1935 को 1935 के अधिनियम द्वारा इस्थापिस संग में आउसीज सक्तियां दे गई थी गवर्नर जनरल को किसे गवर्नर जनरल को भारत सासन अधिनियम 1935 में सुईकार किया हुआ महत्पूर्ण और इस्थाई अभयब नहीं है देश के लिए लिकेश समिधान 1935 का गवर्नमेंट आप इंडिया एक्ट महत्पूर्ण है क्योंकि यह भारत समिधान का प्रमुक्स रूँत है बर्मा भारत से अलग हुआ था गवर्नमेंट आप इंडिया एक्ट 1935 की फ़ल जरू याल रखिए बर्मा का कहने का मतलब मेरा वो है म्यानमार के बारे में आप जानते ही कि सबसे लिखित सबसे बड़ा समिधान हमारा ही है समदो है सबसे पहले लिखित समिधान था अमेरिका का लेकिन बहुत चोटा है 1937 के चुनावों में कॉंग्रिस का मंती मंडल बना था कुल आठ परांतों में एक निर्वाजित समिधान सबाद वारा भारत की समिधान सब्सक्रावारा करने का पिस्थाक किकल्स में सब्सक्रान दिख सासन के संदरब में 1883 में एलवाट बिल का उपदेश क्या था जहां तक अधालतों को कि दंडित अधिकारिता का संबंध था भारती तथा यूरोपी और लोगों की बराबरी पर बराबरी पर रोग यानि कि कहने के मतलब हैं कि अभी आप सोचिए कि कि पॉलिटीशियन और जन्ता के ढेगा हो जाए कि कोई कानून आता है वो पॉलिटीशियन पर नहीं लागो होता है और जन्ता पर लागोँ होता है यह तरह से बेर भार वना तो इसी तरह का उस समय भी देखा गया था ठीक हैं कैमिएड मीचन योजिना के अंतर का सम्मेधान पितिक पिरांद को आवंटि सदस्थ संख्या निरदारिक करने के लिए एक पिति निधी जिन संख्या के अनपात में था 10,000,000 ब्यफ्ति के पर एक पिति निधी था ठीक है एक तरह से आप कह सकते हैं कैबिनिट मिशन के सदस्थ ते पैथिक लारेंस और इस्टेफर्ड किप्स और एक अलेग्जेंडरा एक कैबिनिट मिशन के सदस्थ ते तीक है याद रुखे कई बार पूंच लेता है पूछ लेगा कि cabinet mission के सदस्ते आपको नीचे चार option दे रेगा इन में से कौन नहीं थी तो इनको याद रखिए जिससे आप solve करने की स्थितिती में पहुच जाएगे पैथिक, लारेंस, इस्टेफर्ड, किप्स और गीवी, अलेकचेंडर बारती समिधान सबाका गठन किया गया था, cabinet mission योजना उननीच सो चारीज के अंतर था आपसे पूचें कि cabinet mission योजना कवाई थी, तो उननीच सो चारीज को ठीक है, ये भी याद रखिए 1940 में निर्मित अंतरिम सरकार में कारफाली का परिशत की ओप सवापती थे, जवाहलाल नहरू, कौन थे, जवाहलाल नहरू, पंडित जवाहलाल नहरू, कत्थन ए और कारण आथ, बेवेल योजना किनो सरकारी परिशत में हिंदू और मुसलिम सदस्तों की संख्या समान होत समीधान सभा के विचारत सरफितं पिस्तुत किया गया था सवराज पार्टी द्वारा 1934 में समीधान सभा की बारे में सही गथन है आपका इसमें बड़ी संख्या में समित्यों की मदद से काम किया गया और उसमें प्यारूप संती सबसे मत्पूर थी बिल्कुस सही अलप संख्यक समराज जिसे इसाई एंगलो इंडियान पारसियों के सभी कि वह सभी में पर्याप्त कितीन दिया गया था इसकी चुनाप पिक्रिया 1935 के अधिनियम के चटवी अनुसुची पर आधारिक थी और कर संपत्ति और सेक्षड के उता के कारण मताधिकार सीमित था वह बहुत दलीय निकाय थी याद रखिए यहां किसी ऐसा नहीं है कि किसी कि वह अमीर हो कोई भी वह रखो सब को वोट दिया गया था तो यह गलत है ठीक है तीसरा और एक बात और यह आ रखिए बहुदलीय निकाय का मतलब होता है बहुदलीय राजनीती आप सोचे गांधी और वर्णिजभाल लाल नहिरू इसके बिलकूल खिलाप थे कि कई बॉक्तंत में में क्या फ्रगर जाता है था ये य末े आप लोग याद रखिए समिधान सभा की पिथम पैठक की अध्यक्षता की थी डॉक्टर सचिदानन सिंगा ने याद रखे ये आईस्थाई अध्यक्ष थी डॉक्टर सचिदानन सिंगा भारत की समिधान निर्मात्ती सभा या समिधान सभा की अध्यक्षता अध्यक्ष थी आपके डॉक्टर राजि नौति समिधान सभा की स्थापना कप की एती नौत समाउ नीचो चैलीं को भारत की समिधान सभा का बिथम अदिवेशन हुआ था नौत समळा नेहरू द्वारा में शहरीं वर्दी पिस्तुत किया था पंडित जवालाल नहरु द्वारा एभी याद रखिए उद्देश पिस्तुत किया था पंडित जवालाल नहरु द्वारा एभी याद रखिए उद्देश पिस्तुत किया था पंडित जवालाल नहरु द्वारा भारती समिधान के निर्मार्ण से अधन है पंडिव्डान्оссराइश सभाध दोरफ सुछ का था विल्कुल उद्दीस attent doуют pessoa की पूर्ति हैं बारतिय सब्रस्राइश को बनाने ही तो भारतिय समीधान सभा के व्याथ सभा ο कुल अधिवेशन हुएथ याद रखे कि बार यानि कि कहने का मतलग है कि भारतिगी एज आ को बनाने के लिए कितने समिदान सभा के कुल कि अधीवेशन हुए तो एक ट्वयल यानि कि बार भारतिगी समिधान की निर्माट में समिधान मुखर जी प्यारूप संती की मूल एकमात कॉंग्रीस से सदस के अम्मुंसी राजिस्थान की रियासतों का पितिनुदित करने वाले समिधान सभा की सदस बीटी कृष्णावंचारी संंग सम्मिधान समिथी का दिक्षणाव पंडि ज Install जवाल्ला नेहरू थे संंधान स suppress की समिधान समिथी का दोष्णाव है शर्डार भळाल भांवा more भार्ठी संवगान की प्यारूप संती क arada r अबक्षान वाले यदार ब्लों को साथ…? आपने देखा है कि अंग्रेज क्या किया करते थे कि कुछ सालों में भारत के कई टुकड़े हो जाएगी कई भावों में बढ़ जाएगा समझा होगा आप लोगों लेकिन उस समय आप सोची हमारे समिधान बनाने वाले कितने पड़े लेखे थे भीम्राव मेड़कर साहब को बनाने की काफी रुप इनसे योगता हैं में अच्छा बना सकते हैं उसी कब आप आज देख हैं अगर समिधान ना होता तो साइध हमारे भारत के कहीं टोप्रे हो जाते हैं हकीकत है क्योंकि उत्तर भारत अलग बगता अज आप सभी को देखते हैं कि समिधान में सब की वर करते हैं वो कहते हैं रहने दीजे पड़े लिखाओं का क्या काम है अनपढ़ ही स्कू काम कर सकते हैं कि समिधान सबाद्वारा इस्थावत मौली का दिकारों और अलब संक्याकों कि तू सलाय कर सम्तिक्स अद्धिक्स के यह सदार पटल्चाओं डॉक्टर भी में आ अरव्भेडकर की अद्धिक्सता में समिधान सबाहें परूप संतिक सदस थी 6 कितने ламद्धन सबाने-डॉक्टर भी आ ay sadango कि अद्धिक्सता में gen попыт संतिक्या सम्भीधानिक सलाय का यह थी, BN राउ, BN राउ, इस सलाय का यह थी, देख है याद रखे, आप लोग उन्हें मत समझे बियार अम्बेड कर साब को मत समझ लिया करिए, सलाय मतलब राय, राउ, राय देना, ठीक है, BN राउ, इस तरह से याद रख सकते हैं, बारती सम्भीध राउ द्वारा, BN राउ द्वारा, आप किसी को राय देते हैं, दो राउ इस तरह से आप लगा सकते हैं, ठीक है, आगे हैं, आपका भारती सम्भीधान, भारत की सम्भीधान सभा ने राष्टी ए, राष्ट द्वज की सरपितम सुईकार किया था, 22 जोलाई, 1947 को, यह भी पर देखते हैं, डॉक्टर राजिन पसाद, आगे चलके आप देखते हैं, कि पित्थम राष्टपती हमारे रहे, भारत का सम्भीधान, भारत का सम्भीधान, पून रूप से तियार हुआ था, 26 नंवरी, 1949 को, भारती सम्भीधान लागू गुआ था, 26 जोलाई, 1949 को, इसलिए लिया गया था, क्योंकि कॉंग्रिस ने इस तिथी को, 1930 में आप देखेंगे, सुदंता दिवस के रूम में मनाया था, और आप जानते हैं, मुझे लगता है कि इतिहास पड़ा हुआ तो आपने इस देट को देखा भी होगा, भारती सम्भीधान को पनाया गया, सम प्रसीजनेंसी से, डॉक्टर भीम राव मेडिकर के जनम और मिट्ती हुई, किरमसा 1891 और 1956 में, जनकरमन को भारत की राष्टगान की रूम में अपनाया गया, और देखेंगे, 1950 में, 1950 में, भारत सासन द्वारा राच की चिन अंगीठीत किया गया था, तो इस टेट में, आ जन्गडमन भी आपका छपी जन्मरी 1950 में ही किया गया, सही खतन है आपके तितिये गोल में सम्मेलन के विचार विमस की परिनीती, भारत सरकार अधिनियम 1935 के फारित होने के रूम में हुई, भारत सरकार अधिनियम 1935 में बेटेस भारत की सुवों, और भारतिये रियासतो के एक संग पर आधारित All India Federation के कठन का सम उबंदता दोनों सही है कठन एक भारत का समिधान देश के आवस्सक्ताओं की पूर्ती करता है जिर्गो सही है कारण आरगी बात करने को इसको एक गेद समिधान भी कहा जाता है यानि कि ए और आर दोनों सकते हैं लेकिन आर एकी सही समिधान सभाव में वयस्क मतादीकारों को 15 वर्ष के लिए इस्थेगत करने की बात थी किसने मौला ना आजाद में बहरत की सुधनता के बाद भारती राष्टी कॉंगरेस को एक राजिनतिक दल की रूम में भंग किया जाना था सुझाओ किसने माहत्मा गांदी ने उन्होंने कहा था कि जैसे आप सोची आप लोग कॉंगरेस की एक तरह से आप पे ही सम्मान हमारा आपका उतना नहीं सोचा कि एक तरह से इज्जित मनी रहे तो इसे खतम कर देना चाहिए लेकिन आप नहीं देखा है राजनीतिक थी तो इसे आज भी आप लोग देखते रहते हैं अपनी राष्टवादी पिती की रिया में भारती समिधान की निर्माताओं ने अलुप संख्याकों की एतों और भावनाओं की मात को कम करने का आखा करके आखा है यह कितन किस का था आईवर जनिंग्स का ठीक है समिधान सभा कॉंग्रेस थी और कॉंग्रेस भारत था कहा था ओस्टेन ने यह भी कतन इस तरह के कई बार पूछ लेता है समिधान सभा कॉंग्रीस थी और कॉंग्रेस भारत था ओस्टेन ने समिधान सभा में कुल महिलाएं सदस्ता थी 15 कितनी 15 महिलाएं यह भी बड़ा इंटरेस्टिंग सब कुश्चन से बारती है समिधान सभा में कुल महिलाएं कि सदस्त कितनी थी 15 पर सामीधान पर सबने क्राइब को अबरेल नहीं देखते हैं कि एक तो सब से पहले आप लोग इतना याद रखें कि हम लोगों नहीं किसी से बुदार नहीं है, कई बार बोल देते हैं कि भारत के समिधान को बुदार कत्या स्कत्या कू кноп तो इसी तरह हम लोग उने अच्छा ही अच्छा ही लेई हुई है, ठीक है, भारत की समिधान में उत देशी का विचार लिया गया है, यह USA की समिधान से, ठीक है, भारतीय राजनेतिक बेवस्तान में सर्विच शाय समिधान हमारा, भारत में नियाइक पुनर रिक्षन की संसधी पिणालि से इस बात में भिनने की बारत में न्याईक पुनल विलेकन की पिढाली ही है। बारती परिशंग और अमेरिका परिशंग में समानुर्प से जो लक्षन पाये जाते हैं, वोई हैं समीधान की निभाचन के लिए परिशंग ये ऊच्छतम नि Tenemos बाल भारत की समीधान में समबर्ती सूची देन है और लेंड की समिधान पर राजसाबा की गतन में पिदिवाद अनवाव और सेवा को पिदिवन देने में भारती समीधान नेमाता प्रभावित हुए थे ऐरिस गर्दंद से से एक बात और आपको बता हूं। देखिए लोगसभा में आप जानते हैं कि जन्ता चुंती है लेकर राजसभा में मनुनीत कि जाते हैं। दिदो उतस्दों में जाते हैं। लेकर आपने कि जिन जाती हैं। लेकर देगे बैऔर मनुनीत का मतलब मेरा ही है। देख रहे हैं कि लोगसावा चुनाओ जो हार जाता है उसे को राजसावा में भी दिया जाता है तो ये गलत है आप सोचे और इसी तरह से पूरी तरह से प्रभावित हुई है हमारी वरना आप सोचे लोगसामा में एक दूसरी मत का लोग बैखती बैठे होते राजसामा में देखने को मिलेंगे हकीगत यही है दागी मिलेंगे जो बलतकारी है मडर की होई है एक तरह से डकें थे और आप उनसे उम्मीद क्या कर सकते हैं बताइए आप भी तो हम चौन रहे हैं आप चौन रहे हैं तो कभी आप लोग मौका मिली तो कभी अधना जारे की इंटर्वि मौल अधिकार कहां से लिए गया है अगर आप से पूछे कि मौल अधिकार का प्रावण कहां से लिए गया है साइवतराज अमेरिका से सासन की संसधी परणाली कहां से लिए गए ग्रेट बेटन की यूके से आपात उपकंद कहां चलिया गया है जर्मनी का वीमर समिधान से राजी की नीती ने देशकत तर्थ कहा से लिए गया है आईलेंड से। अब आप जानते हैं कि मौलिक अदिकार हमें मिल चुके हैं और आप सुचिए इसके लिए कितने संगहस करने पड़े हैं कितने लोगों थे अपनी जान दिये कितने लोगों ने अपने गहर पर रिवाल छोड़ी थे हैं, आज पर भी हम लोग इनके पिदी एक तरह से जागरूख नहीं है, हम लोग मौली कदिकार, हमारे कोई भी मौली कदिकारों का अन्हान दे करता है, हम चुक्चाम बैठे रहे थे हैं, ठीके, यह भी आपके सही सु सुची है, संबर्थी सुची, आउस्टेलिया, मंत्री मंडल है सरकार, बेटे सरकार, बेटे समिधान, कैंदराज समन, कनाडा का समिधान, भारत का, भारत राज्यों का संग, और संग में अधिक सकती है, नेद, एक कनाडा से प्रभाविते, ठीक है, यह भी याद रखे, ब भारत पर समिधान सबसे अधिक लंबा हो गया है, कारण R, मौलीक अधिकारों का अधिया है, अमेरिकन समिधान की मौलरज से लिया गया था, यह आपका दोनों सही है, लेकिन R, एक ही सही व्याक्या नहीं करता है, ठीक है, लेकिन कतन दोनों सही है, कतन और कारण, भारती सम संधान में सनेथ मुल-डिकारों की अवधार गैंट की गई थी सहुसराज अमेरिका के संधान से लिकित संधान का प्याराम हुआ था अमेरिका है उसके बाद आज देखेंगे सबसे बड़ा संधान हमारा देखने की मिलेगा समीधान में अनुछेद हो गए और अनसुची हो गए हैं आपकी, समीधान में अनुछेद और अनसुची, भारती समीधान में 100 से अधिक अर्टिकल अनुछेद हो चुके हैं, नेकिए 395 मूल हैं, लेकिन इसमें क्या रहता है कि 300 आप देखते हैं कि 21 को देख लीजिए आप लो एक की आपने सिक्चा का अधिकार भी जोड़ दिया गया है 21 का में तो इस तरह से काखा का बढ़ते रहते हैं तो इससे 400 से पहला सार्टीकल हो चुकी है बारती समिधान में आरम में अनुचित क नियम द्वारन जोड़ा गया है क्योंकि आप देखें कि मूल समिधान में आठ अनुचिया थी उसके बाद चार एक बार बाद जोड़ी गई है एक एक करके 22 समिधान को विवाजित किया गया है 20 भागों में कितने 20 भागों में नागरेक्ता से सम्मिधान के किस भाग में रखा गया है वह है भाग 3 सही सम्मिध करना है नागरेक्ता समिधान की भाग 2 में दी गई आपकी मौली का दिकार समिधान का भाग 3 सम्मंदि थे राज समिधान का भाग 6 में दिया गया है ठीक है राज्यों से सम्मंदि थे एक सही सम्मिधान से सूची 1 और सूची 2 नए र अधिकरन की इस्ताफना भारती समिधान का अनुच्छे 323 एक है हमारे समिधान का वह भाग जिसमें 300 वानों में पंच्यायते बनाने की परिकल्पना की गई है तो यह है भाग 9 कौन सा भाग 9 संग और राज्यों की बीच विधाई समद्नों के बारे में उलिक है भारती समिधान के बाग 11 और अध्याय एक में ठेक है भारती समिधान के अनुच्छी जो राज्यों की नामों की सूचित था उनके राज्चित्रों का विवरा देती है तो यह है पहली अनुच्छी ठेक है ठीक है यदि भारसंग की नए एक नए राज का सेजन करना है तो समिधान की अनसूची में से जिस एक को अवस्य संसोधित किया जाना चाहिए वह है पहली अनसूची अनसूची और यह इस पूलेती है अनसूची और इस अनसूची तो यह सबी को एक दूसरे से याद रखिए उन escrito जैसे स्मीन करना है आपको सूची और सूची दो सुमीन हैं बास आपको याद रखना है अगर आप से पूच़र किसा झाकी एब पूरे उसे एनसूची किस से सम्भंदे थे तो यह देखेंगे बिधाई सक्तियों का वित्रण से आठ भी अनसूची भासाओं से सम्भंदे थे नभी यानिसूची कुछ अदिनयमों का बिधी मालने करन जो दफितलता नेर्वरता यानि कि आप सुची एक दल से दूसरे दल म वही एक तरह से उन्हें रोखने के लिए इसे चुढा गया राज भूमी सुधारा दिनियमों को संभीधानिक सुरक्षा बिदान करने ही तो संभीध किया गया था नौभी अनसूची में याद रखिए इसमें क्या होता है कि पहले ऐसा होता था कि आप देखते थे 59% के करीब आपका तमिलाडू में आरक्षंट दिया गया था आप जानते हैं 50% से जानदा नहीं होना चाहिए तो नौभी अनसूची में डाल दिया जाता है जिससे क्या होता है कि इस पर कोड में नहीं जा सकते थे इसके इकला ठीक है लेकिन अब ऐसा नहीं है बारत की संभीधान के संभर्ति करते हैं और हम सब्रगर आर्थिक के ओजाना का विशय है संभर्ति सूची यह धर नहां को दे silver थी कự संंभर्ति सूची और राज्य सूची आ देखें कि संभर्ति सूची ऑर außer करकारarp कानूं बनातीbon video यह विता राज्य संभर्ति सूची केराज्यर आर राज कलो नियोजन या आप देखें कि दौनों इस पर कानून बना सकते हैं, राजभी और केंदवी, संबरती सूची में है सिक्षा, आप देखते हैं सिक्षा पर केंदवी सरकार फैसले लेती रहती है और राजसरकार भी, सिक्षा जो प्यारम में राजसूची कब इस है था, उसे संविधान संसुधन द्वारा वैसे याद रखिए 42 वा संसुधन नीस सो चेटर में हुगा था और इसमें आपने देखा होगा कि मिनी कॉंश्टिटिउसन भी बोलते हैं से क्योंकि आपने देखा होगा कि बहुत बड़े व्यापक स्तर पर इसमें फेल बदल किया गया था इ संस्वास्त ये राजसुची का विसय है सही सम्मिलनन करना है केंद सुची जनगरना राजसुची पोलिस और सार्जनिक बेवस्ता संबर्थी सुची जनसंख्या नियंतन वर परीवाने उजन अपसिष्ट विसय केंद के अधिन आता है ये अत्रिक अनुसन्दान भारत के स सिक्षां पर ब्रवाव ढालते हैं तो तो राजि की नीती निते सकतत गरामिटright और सहरी मिनिक इस्थानी निकाए, पंचम अनुसुची, सष्टिस अनुसुची और सब्थम सुची यह सभी एक तर है से सिक्षा पर ब्रवाव ढालते हैं, ठेक है, है भारत के समयधान की एक अन्सूची जिसमें दल बदल बिरोधी कानूँ, विसया प्रावधान है, यह है 10 भी अन्सूची, कौण सी 10 भी अनिसूची, भारती समयधान की साथ ही अन्सूची के राज सुची में ओ लिखे थे बैंकिंग भीमाय जनगरना, वह आयो विifi है जो भारती समिधान की संग सूची में संबधित है रख्षा वित्जी सिख मामले और रेलबे यानि की कैंद सरकार के अंडर में आते हैं भारती समिधान की साथवी अन सूची केंद राज सोची में ऊले खे थे रेलबे पोलिस पंचयाती राज विषय सम्भली थे राज सूची में वह विषय जो भारती समिधान की साथवी अनसूची की सूची तीन में समभर्ती सूची में सामिल है दंड पिक्रिया, विवाह, विवाग, विच्छेत, गोद लेना समिधार की साथ भी अनसूची में समलित है, सूची तीन में समबर्थी सूची में सरकार द्वारा सोल के वंकर लगाने का दिका समलित है साथ भी अनसूची में भूमी सुधार की विशयों के अंदर गत है राज सूची भारत के समिधार में विभिन राज्यों में अनुसूची चित्रों को पिसासन और नेतर्ण के लिए विसे सुबन्न है यह आपकी पांच भी अनुसूची में इसमें 5 भी अनुसूची में बारती समीदार के 6 अनुसूची जिन राच्चों के जनजाती चित्रों के पिसासन से सम्मंदी थे हुआ है मेगाले तिपुरा मिजूरम ठीक है और असम भी इसमें सामेल है याद रखे और आप 5 भी में देखेंगे यह पूरे देश में है भारत के समीदार में 5 भी अनुसूची और 6 अनुसूची के उपन्द किये है अनुसूची जाती जन जातियों के हैतों के रस्तारक्षन के लिए पंचायतों को समीदार ने प्रावधान किया गया है अन्चित 243 के अंतरगर पहले यादर कि पंचायतों को समिधान एक प्रावधान नहीं था देखते हैं 1993-1994 में आप देखते हैं 73-74 भी समिधान संसुदन द्वारा इन्हें सामलिक किया जाता है नगरवाली काओं को और पंचायतों समिधान की 11 भी अन्सूची संबंदित है पंचायती राज से समिधान की जो 11 भी अन्सूची है कि से संबंदित है पंचायती राज से राश्टपती की सिफारिश के बगेर कोई विदयक जो कल लगाता है विदाय का में नहीं रखा जा सकता है यह पर रावधान भारत के समिधान के अंतरगत आता है, अनुचेद 177 के, अनुचेद 177 के, बित्य विद्याकों के बारे में विशेश उपबंद किया गया है, अनुचेद 177 में, भारती समिधान में अखिल भारती सिवाओं का प्रावधान किया गया है, अनुचेद 312 के त अनुछे 49 एक समान ने आये और निसुल्क विधिक साहर था अनुछे 40 ग्राम पंचयातों का गठन ए याद रखी अनुछे 40 कई बार पूँच लिया गया है पूँच लेगा ग्राम पंचयातों को गठन से सम्दित कौन सा अनुचे थे समदितान के अनुछे संगीए लिया पालकया से संब्दित अनुछे 35 आकस्म फिराधान से संब्दित यानि कि एक तरह से आपके ये राष्टी आप अपक्त कल 345 जैसर अनुष्य 14 सम्माता का अधिकार देता है अनुषaimer thriving नेती नेज़य सब्सक्रिया सोची दो व्हझतान नए राज्यों की सामप्रांपर दो अनुछे 2, समता कादिकार, अनुछे 14, गरभतारी और निरोस्तिस अनक्षन, अनुछे 22, राष्टपती का विदेहयक को अनमती देने कादिकार, अनुछे 111, अनुछे 111, यह वी आपके सही सुम लेते हैं, समिधान का अनुछे 2, अंतरवस्तु, अनुछे 54, भारत के राष राष्टपती का निर्वाचन होगा, उसकी बात की जाती है, इसमें एक क्वाइंट और आपको यार रखना, राष्टपती के चुणाव में आप देखेंगे, लोकसभा और रासभा और विधान सभाओं की निर्वाचिस सदस, क्या सब्द बोला है, निर्वाचिस सदस से क भाग लेते हैं, इसमें मनवwhonish सदस आपके भाव一 नहीं देते हैं, अनुछे 75 यानि कि अंचेर 75 पेदान मंत्री और मंत्री पर उचत की निर्वाचिस से सब्द देखें, अनुछे 25 राज़यों के राजपाल की निर्वाज़ी के निर्वाचन से संब्वारे नुछे loth sabarock इस लगस इसे टो जाती और अंसुचिट जनाती इसो की सवyu की याद रखे 330 के बारे यह भी कई बार पूंच लेते हैं अनुछे 320 लोग वा आयोगों के कारें से संब्वार्यूं अगर आप आयोग कई पुछे तो 20 overweight है निर्वाचन आये हुगा आपका तीन सो चौबीस है यानि कि आपका election commission के बारे में अगर पूचे तो तीन सो चौबीस अगर आप से पूचे कि बित्तायों के बारे में financial यानि commission के बारे में तो यह article 280 है ठीक है बित्तिय आपात अंचे 360 के तहए अभी तक मारे देश में बित्तिय आपात काल नहीं लगाया गया ठीक है याद रखने है सूची एक और सूची दो यह आपकी संस्थान हो गया अंचेत भारत का नियंतक एवं महाले का यह आप देखेंगे अनुचेत 48 के तहत इसका प्रावधन किया है संग लोग से बायो अनुचेत 352 के तहते हैं सही स्वमिले तिस पर खारे अनुचेत अनुचेत 315 उच नियालय का अविलीक नियालय होगा और अनुचेत 222 किसी नियालय का नियाजीस का उच नियालय से दूसरे उच नियालय में अंधर है अनुछित 200 26 जिस Judy जारी करने की उच्छ नियाले की सक्ति हम मुध्या थे कि exactly है असे हम चेप्शाने हमास धचाने में सब चाहिए है अजय कें इतना पर लिंगे है Tas इतने वालबोर आइंगे आए अध Vaats दूर दूरता कैसा कुछ नहीं है, समाज रहे हैं आपन? अनुचेद 76 भारत का महाने आवे नियावादी से संबंदी थे अनुचेद 131 सरवोच नियालाई का चिर्त अदिकार कार करने का अदिकार अनुचेद 41 माप करें कार करने के लिए सही अनुचेद 42 और कार करने के लिए सही और मानवी इस्तियां अनुचेद 42 बच्चों के लिए मुक्त और अनिबार सिक्षा अनुचेद 45 याद रखिए 66 भे समिदान संसुदन 2002 दोवरा इसे मौलिक अदिकार भी बना दिया गया आपका सिक्षा की अदिकार को 21 काकित है याद रखिए अगर गलत कहीं बोल देता हूं तो आप लोग सुधार लें के लिए हैं यही सोच कर आप लोग नीचे सुधार कर भी लिख दिया करिएगा जिससे हमारी पेमली अपने परिवार का दूसरा मेंबर आता है तो वो कम से कम सही जान पाए सही सुमलन इस पेकार है बारती समिधान का भाग 9 पंचायतों से संबंदी थे बारती समिधान का भाग 8 संगराच्चित से संबंदी थे बारती समिधान का भाग 4A मूल करतबों से संबंदी थे बारती समिधान का भाग 9A नगरपालका से संबंदी थे इन्हें भी अच्छे से याद रखिए पंचयात भागनों नगरपाल का हैं भागनों का सहकारी समतियां भागनों खाब ठीक है आगे चलते हैं हम लोग कि सही समलिक करना है क्या करना सही समलन इस पिकार है समिधान सभा के भाग 15 निर्वाचन से समनेतं समिधान से भाग से बहाग 16 रखों के समने में विसरइस उबंद करता है ऐस द भाग का है आप देखेंगे भाग सत्रइक राजबास से समन्दिते हैं समीधान का भाग 18 आप आध उबंद से बहुत थे आपका ठीक है है याद रखिए गा रांगे बढ़ते हैं आंगे चलें कि ना चलें अब बात करते हैं वो देशी का से के सतरह से questions पूछे जा सकते हैं उन्हें भी आप लोग देख लिजें क्योंकि उनसे भी बन जाते हैं questions काफी तो एक बार पूरी आप लोग देख लिजे योद्देश का हम भारत के लोग भारत को एक संपूर प्रभूत्त संपन समाजबादी पंतनेट पेक्ष लोगतांत्रात्म गड़राज बनाने के लिए और उसके समस्त नागरेकों को सामाज कार्थिक और राजनितिक ने आये विचारग और अभीवेक्ति, विश्वास, धरम, उपासना की सुदंता, पितिष्टा और आउसर की समता प्राप्त कराने के लिए तथा उन सम्में बैक्ति की गरिमा और राष्ट की एकता और अखंडता सुनिश्चित करने वाली सम्मेदान सभा में, आज 26 नवंबर 1949 को इदत द्वारा सम्मेदान को अंगिकित, अधी निमित और आत्मर्भित करते हैं, याद रखे हम लोगोंने जब NCEIT पढ़ी होगी पढ़ीती तो हर किलास में लगबग आपने देखा होगा कि इने बढ़ाती हूं, कि जिस से कम से कम हम लोग काभी अच्छे से ने रट गए होगे, अगर आपने NCEIT पढ़ी होगी तो आप लोग मुझे लगता है कि रट गए होगी आपको सभी, ठीक है, 26 नवंबर 1949 को कुछ प्रावधन आपके लागू हो चुके थे, मालू है ना आपको, चलिए आँगे चलते हैं, भारती अगरतन की 26 जनवरी 1950 को सही सम्मिधान बस तो इस तो इस ते थी जब सम्मिधान लागू किया गया, संपूर्ण पिरबोद संपन लोगतांत्रे गड़राज बना, इसलिए आप देखते हैं 26 जनवरी को एक तरह से अम लोग गरतन दिवस म मनाते हैं, लेकिन आप जानते हैं, मुझे लगता है कि क्या जानते हैं, कि 26 जनवरी 1950 को आप को गरतन दिवस तरह से बना, इसलिए आप लोग इसे गरतन की रूम में मनाते हैं, कई लोग पूच रहे थे कि सुतंता और गरतन में क्या फरक है, तो जिस दिन सुतंता मिली थी उस दिन मनाते हैं, आप लोग 15 अगस्त को और 26 जनवरी को गरतन दिवस, गरत, समिधान में हमारे राष्ट का उल्ले किया गया है, भारत ता इंडिया नाम से, भारत और इंडिया तो नो नाम से, भारती समिधान की पिस्तावना के समद्ध में सब्दों का सही इक्रम है, सा निर्पेश्च राज बर्डित करता है समिधान की पिस्तावना, वह सब्द जो 1975 में भारती समिधान की पिस्तावना में समलिप नहीं था, अखंड़ था, भारती ये समिधान की पिस्तावना में भारत को गोसित किया गया है, एक सार भॉम, समाजबादी, धरम नेवेक्च, प्रजांत्र गर्त को सामेधान के उद्धेश्थिका के संद्ध में और से इन्दया दूर। बहरती संद्धान के उद्धेश्रिका में संसोधन किया गया था 42 समिधान संसोधन पून footsteps दевидद सहारिस्षेड दोवरा इंद्रा गांधी की समय वह सब्द जो 26 नबंबर उननीच सोननचास को अंगेकिट भारती समिधान की पिस्ताओना में समले नहीं थे तो ये देखें के समाजबादी पंतनेर्बिक्ष और अखंडता ये बाद में जूड़े गए तिन तीनों सब्दों को याद रखना है समाजबादी पंतनेर्बिक्ष और अकंडता भारत की समिधान की आमुक का लक्ष उसके सभी नागरेकों के लिए सुनेश्चित करना है समाजबी का अर्थिक न्याय और विचार अभी व्यक्ति की सुदंदा आउसर की समानता और व्यक्ति की पितिष्टा भारत एक गर्तन थे इसका रहत है कि भारत में बंसानुगत सासन नहीं होगा यानि कि कहने का मतलब है कि जन्ता इने चुनेगी वही विधाय मंत्री बन सकता है वही मुक मंत्री बन सकता है वही विधायक बन सकता है ऐसा नहीं है कि कह दिया जाए कि राजा का वेटा राजा हुआ, यह अलग बात है कि आप देखते हैं कि नेटा का वेटा नेटा ही बनता है, कमज़े हैं? भारत में लौकिक सार्भोमिक्ता क्योंकि समिधान की पिस्तावनारे में आरंब होती है, हम भारत के लोग सब्दों से, हम भारत की लोग सब्दों के प्रयोक का भारती समिधान में किया गया है, समिधान की पिस्तावनारे में, सभी व्यक्ति, पूर्ता और समारूप से मानव सब्द निर्पेक्ष सब्द का सही भाव बेक्त करता है भारत में राज कोई धर्म नहीं है। में लागू समिधान के अंग नहीं थे आप जानते हैं कि इने बाद में जुड़ा गया धर्व समाजबादी और धर्म निर्पेक्ष और अखंड़तागू समिधान सभा को वय भाग जो उसकी आत्मा कहलाता है उद्देशी काम बारती समिधान की प्रिस्तानों को हमारे संप् ता बाग है बूंबई बनाम union of union इनडिया भाल में सरोच नीौल्ए ने प्रिस्ताव ना को भारती समिधान की मौलिक सरजना के बाग स्विकार किया एं है केशवानन्द भारती विवाद और प्रिस्ताहर उद्देभास केपंवारे जो हैं उसी topic में आपके cover किये जाते हैं इस तरह की current topic जो आपके civil service के लिए बहुत ही मात्मोर रहती है बारत के समिधान के उत्देशों में से एक की रूम में आर्थिक नियाय का उबंद किया गया उत्देशी का और राजिकी निती निदेशक तक्तियों में बारती समिधानी की पिस्ताओना में जिन आजर्स उत्देशों की रूम पर एक निते निदेशक सित्धान्तों और Молжिक कर्थवों के अद्maयय के ठीक है उसके बाद है आपका बारती समिधान के उद्देशों को इतिवेंबित करता है समिधान की विश्ताव में बारत के समिधान की उद्देशक्या में विवस्ता की गई है तीर बेकाल के न्याइटी सासन प्रणाली की अगर बात करें तो राजी का सबसे मात्मूर्तत है संप्रभूता राजी का सबसे मात्मूर्तत क्या है संप्रभूता बारती समिधार में जिस पिकार की सासन प्रणाली की व्योस्ता की गई हो है संसादात्मक कि मंत्रियों को संसद लोगसभा की कृटि को अपने रहते हैं viens dock कि यह आप यह सही बात है कि मंदल जो होता है संसत कर सदस होना चाहिए होते हैं लेकिन आप भी अगर मंत्री बनना चाहिए तो बन सकते हैं लेकिन मुख मंत्री भी बन सकते हैं लेकिन छह महीने के गात आपको सदस बनना होगा अगर लोकसभा में मंत्री बनते हैं आप लोग मंत्री तो आप देखेंगे कि अभी MP में आप लोगों ने देखाता है या कहीं भी आप देखेंगे कि कई ऐसे निताओं को मंत्री बना दिया जाता है जो सदस्ति भी नहीं होते हैं अभी MP में देखिए, सभी अधिकतर मंत्री वो हैं, जो मतलब किसी सदन से जनताने वड़े चुना ही नहीं है, समझे हैं, तो उनको भी मंत्री बना दिया गया है, राजनी बोट बैंक के लिए, संसादात्मक सासन विवस्ता में बिधायका का कारिपालिका पन्येंतर होता, राष्टपती बद्यती में समस्त कारिपालिका की सक्तियां नहीत होती है, भारत में राजनेतिक विवस्ता के मूल लक्षण है, याई एक लोगतांद्रिक गड़तन थे, इसमें संसादात्मक रू भारत एक कल्यारकारी राच्च है यह चारों से पर भारती राश्तंत की विचास्ता है एक समिध्धान संगत सरकाल लोगतांथ सरकार और वेधी का सासन नहीं नहीं है ठीश है कल्यारकाρι राच Since सबंसें अधिकतम संक्या का अधिकतं कल्यार सुनेटेशित करना है भारतिय समिष्यार का अधिकतं का दर्सन है कल्यायकारी राज समाज-वाज बास रास राज नितिक समानता revived में राजनितिक सत्ता का प्रमुक्स बोड़े जंतां जंता चाहे किसी को बना सकती है बिगाड भी सकती है लेकिन अधिक तर जंस्ता क्या रहती है बड़ी सीधी साधी रहती है नेता किसी भी दिशा मेंने मोड़ ले जाते हैं अध्याच अध्यक्षाक्मक सासन पडाली का आधारभू तत्त है एकल कारिवालिका में भारत में प्रजतंत इस्तत पर आधारित है कि जन्ता को सरकारों को चुनने वो बदलने का अधिकार प्राप्ट है भारत का समिधान ना परिसंगिये बिनेधारित होता है केंद और राज्यों की भ कर्थन ए बारत की समिधान में एक संगिये ना परावदान है बिल्कुँ सही है और कारण आर उसमें एक बहुत सक्ति साली केंद की रचना भी है यह भी सही है आपका और और दोनों सही है लेकिन आर एकी सही बेक इस पर नहीं करता है केंद को अधिक सक्तिया मिली हुई है बारत की समिधान का संगिये लख्षण है के अंदर तथा राज्यों के भी सकती का बढ़वारा और पूर्ण रूप से लेके समिधान और सुतंत नियाय पालकर भारतिय संगिये विवस्ता में एकात्मत तत्त है राजपालों की युक्ति राजसभा में आसमान पितिने दित और अखिल भारतिय सिवाएय भारत में संगिये विवस्ता से संबन दित सही कथन है समिधान सासन की मूल सरचना के लिए एक संगिये विवस्ता की परस्थावना करता है और और तथा एकात जुखाओं का उसमें ससक्त मिस्सरण भी है, कथन A, भारत का राठपती परोप्चिता निर्वाचित होता है, कारण R, भारत में संसरी पिणाली उगरता, तरात्मक के जोड़ा गया है, A और R दोनों सही है, और R A का सही इसपर्टी करने, क्योंकि आप देखत है, राठपती को चुना जाता है, निर्वाचित होता है, ना कि आप कहीं मनोनीत नहीं कर लेते हैं, लोकसवा, राजसवा और विधानसवा के निर्वाचित से दस्तिस में भाग लेते हैं, ठीक है, अनवातिक पिढाली में आप देखते हैं, चुना होता है, कथन A, राजि महिता बिवारिक नहीं सहे वह भारत से राश्टी एक्ता को पर दस्तता का मुकुद्द्द्द्ध इसकी बहु आयामी क्यों सक्ञेट Says जोखाएक सामेकैन अ कि इस अर्चते और दोन सथ ень आर Еग की 1. महलाएं, दलित, निर्धन, एबं अल्वसंक्यक समू भारत में लोकतंत की सबसे बड़े दाविदार है। कारण R. भारत में लोकतंत अधिक आत्म सम्मान की कामना का बहाग बनकर उबराएं। दोनों आपके सही हैं, A.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E. संगный बात कहा जाता है जी औरचेन ने कहा था ऐस्टेन ने ठीक भारत अरद संगातमक राचे एक केसी वीया ने कहा था भारति सम्हां औरफियर राजनेतिक पतिती के बार age ऑतरम निरपराज संसद्धी पतिती की सरकार संगीय निती गरतंतिय अउधारणा से संबंदी थे एक राजी जिसमें जंदा सर्वोच हो और सर्वोच सक्ती निरपाचित पितान में नहीत हो एक ऐसी सरकार जो जंदा द्वारा निरपाचित पित्दी निधियों की हो ठीक है समिनानीक सरकार होए हैं जो प्यक्ति की स्वधंदा केत में राज्जी की सत्ता पर पर वहावकारी तीबंद लगाति हैं यह आपकी राश्टी कुंगे राष्टिय पहाख है राश्टिय फॉस surf आक कमल है राश्टि मोर है भारत का राष्टी चक निया है इसमें भारत में राष्टी दोज में आरू यानी कितीलियों की संख्या कितनी है संख्या का वाधन गायन करते हैं 52 सेकंडर समय लगता है इसके लिए क्योंकि यह सरल कुश्टन से लेकिन फिर भी पूच लिये जाते हैं और फिर भी हम लोग पीछे ठूट जाते हैं अब बात करते हैं राज्यों और संग राज चेत्रों के बारे में भारती संसत को नया राज बनाने का दिखार है संभिधान के इंचे तीन के अंतरगत नए राज के गठन की सकती ने थे संसत में भारत के संभिधान के अंतरगत राज्यों की सीमाओं को परिवर्थित करने क की सकती है संसत को किसी संसत को आंगे है आपकर एक राज को संगे में समलित करने है अत्वा नए राज्यों की स्थापना करने की कारिफाली कर सकती इसमें संसत को है समिधान की पितम अनुच्वित के अंसार भारत राज्यों का यूनियन संग है यानि की राज्यों से बनका मिल नए राजियों के निर्माड के बारे में चयी है संसद विदि दुआरा एक नए राज के निर्माड कर सकती है इस पिकार की आम के लिए पराइयर्जन के लिए synsब नहीं किया जा शकता है झब विधान मंदल को निदिष्ट नहीं कर दिया है, जिसके छेत्र सीमाओं और नाम का इस पर परिस्का प्रभाव पड़ता है, एक बात और बताओं आपको, भले एक तरह से उनके लिए बिचार के लिए कह दिया जाए, लेकिन उनकी सिफारिस अगर वो कुछ भी करते हैं, तो म मालने के लिए बात दिकारी है, तो वही हाल रहता है, धर्विधार के मामले में तो आप यही देखते हैं, कि राजसभा के पास बस बिचार करने का दिकार, एक तरह से सलाय देने का, लेकिन लोकसभा उसमें महन है, भारत में एक नया राजी सुजित करने वाले विधार को होने थनिवार है, संसद में साधरन बहुमस्तेग, भारत में संग राज्यों के पिसासन होता है राष्पती द्वारा, भारत संग नहीं है, गलत है, किसी भी राज्य का चेत, सीमा नाम उसकी सहमेती के बिना पिपरीवर्तिक करने की सकती संग्यीय संसद को परापत है, यह स सही कथन है समीधान में Union of States अब्रेवट हुआ है क्योंकि भारत राज्यों को अलग होने का अधिकार नहीं देता है यह गलत है नहीं थी यह दी तीनों आपके सही है यह भारत संग में जे वीपी संथी भी कहते हैं यह दी भारती संग में एक नए राज की कर्सेजन किया जाता है तो साधन सोधन करना आवसक होगा पितम अनसूची में भारत में संग सासे चित अभी आठ है देखिए एक बात हम अभी हम बैठे हुए हैं सेप्टमबर 2020 की में बात कर रहे हैं इसी क्लास को देख रहे हैं तो अभी आठ आपके केंदसासित पिदेश है और 28 आपके वराज हैं ठीक है आँगे बढ़ते घड़ते रहेंगे तो आप रोग आँगे जोड़े रहना करेंट से लोग साभा म में केंदसासित पिदेशों के लिए सीटे आरक चित्की गई थी अब आपकी जम्मु कस्मीर में देखिए क्या होता है उसके वाल मुझे लगता है तो 2021 या चुनाओ जब तक नहीं होते हैं तब तक यहां के बारे में कहना मुस्किल है आने देजी नई आक्रे हम लोग बात करते रहेंगे उन पर राजी पुर्णार गठाए आईव ने एक नवंबर उननीस सो चपन को मनाया चौदै राज्य और छे संग साथ संग राज्यों की सुरूं की बात कराऊं भारत में अभी 28 राज्य और आठ के अंसाधित पिदेश है अभी सेप्टमबर सेप्टमबर 2020 क अभी तक नहीं बदला गया है आंध्य नहीं राज्दानी की रूम में हदरावाद के स्थान पर अमरावधी पिस्तावित है ठीक हो चुकी है दिली को राष्टी राज्दानी चित का दर्जाब दिया गया है 59 समिधान संसुधन द्वारा यहां याद रखिए यहां आपकी विधान सभाय भी है आप देखते हैं कि बेहतर इसकोर भी मतलब बहतर काम भी कर रही है सही कथन है गोवा को 1987 में पूर्ण राज्जी का दर्जाब राप्त हुए दीव खंबात की खाड़ी का इक टाप हुए दमरोई दूइक को भारती समिधान की चप्पनवी संसुधन द्वारा गोवा से लग किया गया तीनों सही सिख्केम को विधीवत भारत संगे की एक पूर्ण राज्ज ये रूम में संबलित किया गया चप्पनवी समिधान संसुधन द्वारा राज्जों का भारती राज्जों का उनकी निर्माट के अनुसार कात क्रम है सिख्केम उसके बाद अवणाचल पदेश चतीस गड़ ज बिहार कंड को बिहार से चतीस गर राज्ज स्वरुप आया एक नमबंबर 2000 को उत्तराकंड आपका बना था उत्तर पदेश से अलग करके सन 2000 में ये विकल्प दिये गया है सही है बस आपको याद रखना आद पदेश 1923 में बाठा याद रखी भासा की आदार पर पहला रा किलाल है 21 जन्वरी 1972 सेक्किम 16 माई 1975 हरुनाचल पिदिस 20 फर्वरी 1987 राज्यों की निर्वाण का सही अवरुवी किरम है हर्याडा 1966 महराष 1960 राजिस्थान 1956 सत्य कतन है ग्वाकु दमन वेवं दुविप से अलग किया गया बंबई राज गुजरात महराष्ट में विभाजि हिमाचल पिदेश पहले संगसासित पिदेश की सूची में था यह भी विलकुल आपका सही है एक तरह से यह उल्फा उगवादी संबंदित है यह असम से संबंदित है पेपुल्स वार्ग्रूप नामक आतंकवादी संगठन है आंध पिदेश में कावेरी जल बिवाद के करनाटक तमिलाडू पोड़ोचेरी पांडीचेरी केरल करनाटक तमिलाडू पांडीचेरी केरल इंचार राज्यों के याद रखी इनके बीच चलता है कावेरी जल बिवाद बहासा के आधार पर राज्यों के गठन हीतु राजपुनर गठन आयुक की इस्थापना की गई थी 29 देसंबर 1993 को भासाई अधार पर अगर आपसे बूचे कि भारत के सरफितम गठन हुगा था किस राजपा आध्विदेश का आध्विदेश का आध्विदेश से एक भासाई राजप के रूम में गठित किया गया था 1913 में चलते हैं नागरेक्ता से समंदित कुछ मत्पूर पॉइंट देखते हैं भारती समिधान पिदान करता है एकल नागरेक्ता भारती नागरेक्ता की नागरेक्ता प्राप्त की जा सकती है जनम द्वारा देशी कंड द्वारा किसी भूभाग के संभले द्वारा नागरेक्ता संसोधन अधीनियम 2015 के इंतरगत हुआ है भारती काड़धारक जो पिरवासी नागरेकों के रूम में पंजीकित होने के लिए आ रहे हैं एक आवैस्क बच्चा जिसके अभीभावक भारती नागरेक हैं भारती नागरेक की बिदेशी मूल की पतनी एक बेक्ती का परपोता प समभड़ीपूर आंधिफिदे सिक्के में जूराव अनुना चलती है और गवाकिफ रादे सिक्क मागों को देखती हुए भारत की सम्मिधान में 371 यह से लिका 371 आई तक अंतरविष्ट है यानि कि आप देखिए इनको एक तरह से विसेस राज्जी का दरज्या मिला जो पूर्वी भारत के राज्य हैं उन्होंने भी इस पर मतलब एक तरह से आवाज उठानी सरों कर दी थी पर आपने देखा है आपके होन मिनेश्टर साहब ने एक तरह स्वासन दिया था उन्हें कि हम इस तरह कोई भी प्रावधन नहीं करेंगी दोहरी नागरेक्ता का सि अधिकारों को नेत करने के लिए सक्षम है संसद एक तरह से आप कहा दिजिए कि उत्तरव देश की अलग से नागरेक्ता लेनी पड़ती और भारत की अलग से तो दो पेकार की हो जाती ना नागरेक्ता तो यह नहीं हमारे में भारती नागरेक्ता है हम लोग भारती है अब बात कर ली थे मौलिक अधिकारों से सम्मुदी कुछ तत्थ। सही कतन है, भारती समिधान में मूल अधिकारों को सामिल करने के लिए नहरू रिपोर्ट 1928 ने समर्थन किया था, बिल्कुर सही है, समिधान द्वारा मौलिक अधिकारों को लागपनने की सक्ति दी गई है, सरवोचने आले और उचने आले उखूँ, आप याद रखिए एक बात हो, अगर आपके अधिकारों का हननन होता है, तो आर्टिकल 32 और 226 के तहता आप सुपरीम कोट और हाई कोट जा सकते हैं, ठीक ह गरती समिधान में आगरिकों को मौलिक अधिकार काण किये अनुचेद 12 15-35, भाग 3-12 के आपके अनुचेद 200 से सम्मांदे थे समानता का अधिकार सम्मिधान की निम्न अनुच्यदों में के अध्द्रगत दिया होय है, अनुचेद 14 15, 16 17 और 18 सेक्चर संस्ताओं में जिसमें गैर सरकारी वा गैर अनुदान पराप्ति भी संबले थे हैं अनपेचड़ों अनसूचित जाती और अनसूचित जन जाती हेतु आरक्षन की सुविधा पिदान की गई है अनचेद पंदरे पांच कीता है अनचेद पंदरे पांच कीता है कथन के सामाजिक आर्थिक और राजनितिक चित्रों में समान अधिकार निर्मित करने के उपदेश से राज आसमान लोगों के लिए विसे बेवार कर सकता है यह बिलकु सही है कारण आर समान लोगों में और द्वारा बनाएगे नयवों कानुनों पर परात्मिक्त्रादान करती अनुछ तेरे। भारतिय समिदान की सरवोच्चित अ सनेश्शित करना तो इदिकार के संदर में। बारत्य समिधान mo stanto का अधिकार चार अनुचेतों द्वारां हं पिंदान किया गया जोहें ऌनीस से 22 को समान कार करने के समान वितन का मौलिक अधिकार निगमन करने ही तू सक्चम है समिधान की विस्तावना में प्यक्त समाज़वादी सब किया गया है अनुशे 14 से लगा कर 18 तक बारती ये समिधान में जैसा नहीं थे समानता की मौलिक अधिकार में समले थे कानून के समक्त समानता सामाजिक समानता और आउसरों की समानता ठीक है यह आपका मौलिक अधिकार है एक तरह से मौलिक अधिकारों के इंतर्गत बच्चों के सोसान से संबंदी थे अनुछे 24 IECP आर के अनुछे द्वाना बाल अधिकार सुरक्षित को सुरक्षित रखा गया है आधिकल 24 24 में आजपरस्थता का उन्मूलन किया गया है अनुछे 17 या अनुचे जाती के सश्क्ते भारत में आजपरस्थते का निवारन निम्न ने पुपायों दी किया जा सकता है कानुद बना कर सिक्चा कि उननती द्वारा हाँ जन जागरान करके यानि की जागरूब करके मद्रास राज बनाम दो राय राजन 1951 के मुकद्दिमे में भारती सरवोच न्याले की नेड़े की परिडाम स्वरूप जिस मौलिक अधिकार को संसुदित किया गया था हुआ है बेदभाव की गुरूद अधिकार अनुसूचित जाती अनुसूचित जन जाती को मौलिक सामाजीकार्ति और राजनेतिक और सांस्कित करिकार दिये गया अनुचेत 171 अंत्रगर्द भारत का समिधान इस परश्टता प्रेस की आजादी की विवस्ता नहीं करता है किन्तु यह आजादी अंतरनेत है अनुचेत 19 अनुचेत 19 में याद रखिए इसमें आपको बोलने की सुतंता प्रेस की सुतंता फिर चाहे आपको संगठन की सुतंता बोल एक जगे से दूसरे जाने की सुतंता यह 19 के तहता आपको मिली हुई है लेकिन याद रखिए इन पर भी पावंद लगाए जा सकता है अब आपक आपको कहें दीजिए कि आपको बोलने का अधिकार है या आपको संगठन बदाने का अधिकार है तो आप ऐसा सब्द बोलने लगिए या इसा संगठन बना ली दिजिए जो देश की अकंडता के लिए एकता के लिए नुकसान दायक हो तो तब आपके मौली का अधिकार पर मतलब पिती बंद लगा दिया जाएगा चलें आने सुतंता के अधिकार के भाग के रूम में बिना हत्यार के सांती पूर ध्यंक से खटा होने की सुतंता के अंतरगत नहीं आता है घेरा और अपसर जोग अपना करतब नहीं निवात है नागरिक की पिचार अभी व्यक्ति की सुतंता परफी दिवन्द नहीं लगाया जा सकता है आवांची नहीं आलोचना के कारण व्यक्ति की विदे स्यात्रा के अधिकार को सरक्षन पिदान करता है अनुच्छे 21 अनुच्छे 21 दी को अनुच्छे 21 से मिलाकर पढ़ने पर पिराप्त होता है एकांतिता का अधिकार धार्मिक सुतंता के अधिकार के प्रावधान के अंतरकर सम लेते है धरम पेचार करने का अधिकार सिक्खों को किरपार दारन करने एवं रखने का अधिकार राजी को समासोधारक विदी निर्माड का अधिकार समिधान के अनुचेद 25 के अंसा धरम स्वातंत का अधिकार अधिन है सारजनिक विवस्ता, स्वास और सदाचार की सिक्कों द्वारा कृपांट धारंग करना धार्मिक सुतंता का माना गया है अनुचे 25 के अंतरगत अनुचे 25 का अताम बंदे धारम की सुतंता से यानि कि आप किसी भी धारम को माग सकते हैं आगे है आपका सही सुमलेत है अनुचे 23 मानों के दुरुव्यापार और बलास्रम का पिती बंद करता है, अनुचे 24, कारखानों आदी में बालकों के नियुजन का पिती सित करता है, अनुचे 26, धार्मेकारियों के विबंधन की सुतंता भी देता है, ये भी समले थे आपके, मानों के दुरुव्यापार और बलास्र सेनस्ताओं को इस्थाफित करना और संचालित करने के अधिकार को सरक्षन पिनान किया गया है अनुछित पेतिस तीसमें भारती समीदान के अंचित 32 चेंतरगत पर फिबर्तित किया जा सकते हैंince मौलीक अधिकार ये भारती समिधान के अनुचेद हो गया उपरावधान हो गया अनुचेद 16-2 किसी बैक्ति के साथ उसकी बंस धरम जाती के आधार पर सारजनिक नियुक्ति के मामले में भेदभाव नहीं किया जा सकता है बिल्कुर सही अनुचेद 29-2 किसी भी नागरे को धरम बंस जाती भ करूं तो सभी अलबसंक्याकों को चाहे विधरम के आधार पोर या फिर भासा के आधार पर अपनी पसंद की सेक्चरिल संस्ता हैं इस्थावित करने और उन्हें संचालित करने का मौलिक अधिकार होगा अनुचे 31-1 के बात करें तो किसी भी बैक्ति के कानून के प्राधि संसुदमद्व्आरा 1978 में इससे भी याद रखिए अभी कानूनी अधिकार होगे मौलिक अधिकारों का संरक्ष्ण है संरक्ष्ट रे नियायपालका यानी कि अगर आपकी मौलिक का हनन होता है तो कौन साय प्रकता है नियायपालका also service क्या कफन है क्या क्या कफन है कि कि एम मोंसी समिधान का प्यारूप बनाने वाली संथी के सदस्ते समिधान सभादवारा भारती समिधान सुईकार किया गया वल्वंत राय में तस शंथी रिपोर्ट उन्डीस संतावन द्वारा पंचेयाति राज की संस्तुति की गई ये तीनों आपके कथन कैसे हैं सही है न 22 को समीधानिक उपचार की अदिकार को, । डॉक्टर बाबा साह्ब । कСТHन A. 22 को डॉक्टर अमधेड कोना ने इसकी आतमा कहा था यह बिल्कुल सही है, कारण अनुचित 32 मौलिक अदिकारों के अतिकिर्मण के विरोध प्रभावी उप्चार का प्रहधान करता है, A और R दोनों सही है, और A का सही इस परश्टी करण R है, बैक्ती के सुतंता के लिए उच्छितम ज्याले द्वारान जारी कर सकता है, यानि कि बंदी प्रत्यक्षी करण, ठीक है, सही सुमलित है, मौली कर्तब समिधान का ब्याली स्वा संसोधन के द्वारान जोड़े गए, संसद मौली का दिकारों में संसोधन कर सकती, केस बालन्द भारती केस के माबले में, इसमें कहा गया दा, इंसानों की अनेतिक ब्याबार का निशिद है, समिधान के दूछे 23 में, सोची एक सोची दो, सुमले थे आपको बस याद रखना है, उपादियों का अनुछे 8 अठार है, धार्मिक माबलों की पेवन्द, अनुछे 26, प्रबंदयनों की स्वतन दा, अनुछे 29, सिक्षा का अधिकार, आर्टिकल 21 में है, यानि कि 21 में आपका अ का, ये 86 वे संसुधन दो जाथ दो द्वारा जोड़ा गया था, ठीक है, ये भी पूचले दागी, कौन से संसुधन के द्वारा जोड़ा गया था, 86 वे संसुधन संसुधन, संसर्कों मौलिक अधिकारों में संसुधन करने का अधिकार है, केसवानंद भारती बाद में, भारत के सर्वोच नियाले ने संसुधन की मूल सरचना सिद्धान, बुनियादी राची का पितिवादन किया केसवानन्द भारती बनाम केरल राज मुकदमे में संपत्ति का अधिकार कानूनी अधिकार है मुझे लगता है कि आने वाली परिक्षाओं में इसलिए कुश्चन्स आपका बनेगा संपत्ति के मुझे अधिकार का लोग किया गया है समिधान 44 में संसुधन अधिकार 1978 वारत्मान समय में भारती समिधान के इंतरकर संपत्ति का अधिकार है बैदानिक बिदिक कानूनी अधिकार ठीक है, भारती समिधान पिदान नहीं करता है, समान आवास का अधिकार पिदान नहीं करता है भारती समिधान में समानता का अधिकार जिन पाच अनुशिदों का सुईकित है बेह अन्चे 14 से 18 तक भारती समिदान में नाग्रेकों को नहीं दिया गया है सूचना का अधिकार ठेक है? सभी व्यक्तियों को पराप्त है बिधी के समाल सरक्षन का अधिकार भारत में रहने वाले वेटिश नाग्रेक दावाक नहीं कर सकते हैं ब्यापाद और वेवसाय की सुतंता की अधिकार का। सर्विच नियाले ने मौलीक अधिकार की रूम में मानता दिये आवास की अधिकार और विदेश यात्रा की अधिकार को। किसी को राष्टगीत गाने के लिए बात नहीं किया जा सकता है। इससे बाग सुतंत और अभिवक्ति सुतंत की अधिकार का को लगन होगा। इससे अंताकरन की और धर्म के आवाद रूप से आचरन और प्रिचार करने की सुतंता की अधिकार का भी लगन होगा। तो राष्ट की दगाने के लिए किसी को बाद करने वाला कोई विदिक उपन्द भी नहीं है। आप पनिर्बन करता है कि आप गाना है गाईए नहीं गाना है ना गाईए। बिदेशी नागरिकों को प्राप्त नहीं है अभी वेक्ति की सुतन्ता यानि की बोलने की सुतन्ता बारत में किवल नागरिकों को उपलप्त है बेदभाव की विरुद अधिकार देश भर में सुतन्त भरमड की सुतन्ता चुना लड़ने का अधिकार बारती समिधान द्वा अगर पढ़ने में सरवुच नियाले को समानकार के लिए समान बेतर कुम्मौलिक अदिकार परिभासित करने की फर्ति प्राप्त होती है अनुचे चौधे और सोले के साथ लोक नियोजन के बेसाएं में भारत के सभी नागरेखों को अउसर की समानता की पित्याभूती पिदान करता है अनुचे सोले एक और सोले दू भारती समिधान मानता देता है धार्मी को बासाई अल्ब संक्यन को को 6 बर्स की आयू से 14 बर्स की आयू के बीच के सभी बच्चों सिसुओं को सिक्षा अदिकार है मोल अदिकार में भारती समिधान में संसोधन करने का सिक्षा का अदिकार जोड़ा गया एक अपरेल 2010 को जोड़ा गया था ठीक है कथन है आपका मैं राध जाए से 14 बर्स के सभी बच्चों को निसे बास्यों करेगा यह बिल्कुल से ओए एक पर जाता आन्दिक समाज में सिक्षा का अदिकार मानौदिकार के उमें वेकास की अदिकार की व्याक्तिया के लिए आपर रहा है यह और आर दौनों सहीं एक सही कर एका सही आपातकाल तक मैं भी समात्या सीमित नहीं किया जा सकता है यह व्यक्ति की सुतंता और जीवन का अधिकार इसे किसी भी परिष्टिति में रोका नहीं जा सकता है किती बंद नहीं लगाया जा सकता है बारती समिधान के निचेत 25 में प्रेप्त हिंदू सब्द नेमलिकित समलित नहीं करता है, पार्सियों को इसमें समलित नहीं करता है, भारत की किसी धार्मिक समुधाय को यदि राष्टी इस तरफ पर अल्पसंकेत बर्ग का दरज्या दिया जाता है, तो वह नेमने विसेस ल अनुपिस्थापना संचालन कर सकता है, और यह समुधाय समुधाय, पिधान मंत्री के 15 पौइंट पैरकरम के लाभी पराप्त कर सकता है, किसी अपराद के अभियुक्त को स्वेम अपने बिरूद गवायल गवा करने बनने के लिए बाद नहीं किया जा सकता है, यह अपरा बिधी की समयख पिकरिया के सद्धान को सामिल किया गया है, अनुचेत 21 में, बंदी बनाए गए वैक्टी के मौलिक अधिकारों की रक्चक पिदर्थ करता है, अनुचेत 22, पित्यक्च बंदी करन अधिनियम के अंत्रगत एक वैक्ती बिना मुकत्मा चलाए बंदी बनाया जा सकता है तीन माहल के लिए वह पलेक जिसे किसी बैक्ति की सुदंता का महांतम रक्षक माना जाता है बंदी पे तेक्ची करें बंदुवा मजदूरी उन्मूलन अदिनियम संसद में पादिक किया गया है यह सही है अधिकार बिना कर्टब के उसी पिकार हैं जैसे मन उसे बिना परच्षाई के याद रखिए आपके अगर मुझी ही लगता है कि अगर आप अपने मौलिक अधिकारों और अपने कर्टबों के पिती सचेत हो जाए तो आदी समस्याएं हमारे देर से खतम हो सकती है ल तरकारी संपत्ती को जलाने लगते हैं तोड़पोड करने लगते हैं और आप जानते हैं कि इसका भरपाई एक तरह से हमी ही लोगों को करनी पड़ती है तो यह भी देखने को मिला है अब बात कर लेते हैं राज के नीती ने दे सक तत्यों के बारे में राज के नीती ने दे सक सिध्धांतों को भारती है समिधान मैं सामीच किया जाने का उद्देश है सामाजिक और आर्थिक प्रजातंत को इस्थापित करना याद रखिए सामाजिक और आर्थिक प्रजातंत को स्थापित करने के लिए आपके जो राज्य की नीती ने दे सकते हैं इन्हें समझित किया गया था राज्य की नीती ने दे सकते सिध्धान्तों का उद्धे से एक कल्यार कारी राज्य की स्थापना करना सामाजी कार्थिक नियाय को सुनिश्चित करना एक धरम निर्पेक्च राज की स्थाफना करना अगर आप सोचिए कि अगर राज अपना सही से धरम निवाने लगे तो काफिये तक हमें सफलता मिल सकती है देखिए कितने अच्छी बात है हुआ है लेकिन अधिकतर राज्यों को देखते हैं आप लोग कि दूर दूर तक ऐसा कुछ दिखाई नहीं देता है क्या नहीं देता है दिखाई नहीं देता है राजी की नीती ने देशक तत्यों के बारे में सही कतन है ये तत्त देश के सामाजी कार्थिक लोक्तंत की व्याक्या करते हैं इन तत्तों के अंतरवेश्ट उबंद किसी नियाले द्वाना पिवर्थनिय नहीं है इन फोर्सियल नहीं है यानि कि आप अगर ये अधिकार आपको नहीं मिलते हैं तो आप ऐसा नहीं यह आप कहीं गोट जा सकते हैं इस आ कुछ भी प्रावधान नहीं है कल्यारिकारी राजीyeongsaklaaripala कसम भारत के सम्धान में राजी की नीतीयनिदेशक्ट्रयों में बारती समिधान में समलेत नीती निदेशक तत्तों की पेड़ा में प्राप्त हुई है आयलेंड समिधान से नीती निदेसक सिद्धान हैं बात योग नहीं है ठीक है और याद रखे आयलेंड समिधान से लिये गए हैं यानि के तरह से वहां से प्रावधन लिया गए है भारत की समिधान के उसादेश के सासन के लिए आधार बूत है राजी की नीती के निदेसक तब समान कारे के लिए समान बेतन भारत के समिधान में सुनिचित किया गया है राजी के नीती निदेसक सिद्धानतों का अंग है भारत में पंचयाती राज पिणाली की विवस्ता की गई है राजी के नीती निदेसक सिद्धानतों के इंतरगर एक कुश्चन सा आपका कई बार ब पपने रहते हैं तो आप भी जानते हैं कि आप लोग तभी समिदान में इन्हें जगह मिल जाती है कि समझ रहे हैं बारत के समिदान के अंदर ग्राम पंच्यातों का गठन नेदेशा स्विद्धान तो सही समलन समलित करना है अनुचेद 40 ग्राम पंच्यातों का गठन से समझ देथे अनुचेद 41 कुछ दसाओं में काम सिख्छा और लोग सहायता पाने का अधिकार है अनुचेद 44 नागरेकों के लिए समान नागरेक सहिता से समझ देथे अनुचेद 48 किरसी एवं पसुपालन का कार कगठन से समझ देथे हैं ठीक है इन्हें भी याद रखना अच्छे से कंधन के मंदेगा दर अहर प्रिवार की कम से कम 1 सics को बर्स में 100 दिन का रोजगार दिलाने का प्रावधान करता है बिल्कु सही है, रोजगार का अधिकार समिधार के बाप तीन में पिर्वित है, यह बिल्कुल नहीं है, तो राज जोन पर निर्भर करता है, ठीक है, आप सोची अगर आपको मौलिक अधिकार होता, रोजगार का, तो आज आपको धर्णा पिदर्शन कहां करना पड़ रहा ह समझ रहे हैं जो धर्णा पिदर्शन दे रहे हैं आप लोग, फिर भी नहीं सुन रहे हैं कोई, तो राज की नीती निजेशक सिद्धाम्दों के सही संब्लन इस पेकार है, अनुचे दिंक्यावन अंतराश्टी सांती और सुरक्षा के संबंदन से संबंदन से संबंदिते अनुचे 41 कामसिछा लोग सहायता पाने का दिकार, अनुचे 43 का उद्धिवों के प्रबंदन में करमचारीओं के भाग लेने का दिकार और अनुचे 48 का पर्यावन सरक्षन से संबंदिते हैं याद रखनाव भारत के समिधार में और राष्टिय शांतिय शुरक्षा की अभिवैकश्दी का उलेक है राज की निती निद्य सकता सुरक्षा की अरप मतों सकत है परियावन सरक्षन, तो राजी की नीती निदेशक सिध्धान्त मौली कदिकारों से बिनने, क्योंकि निदेशक सिध्धान्त प्रवर्थनी नहीं है, जब कि मौली कदिकार प्रवर्थनी है, यानि कि इन्हें एक तरह से आप कह सकते हैं कि मौली कदिकारों के लिए आप किसी राजी की नीती नेदेसक सिध्धान्तों में से वह है जिसके बारे में समिधान सांत है प्रोण सिक्षा राजी का नीती नेदेसक सिध्धान्त जो समिधान में बाद में जुड़ा गया मुप्त कानूनी सला है राज की नीती निदिस्वक सिद्धान्त में सम्लित नहीं है, सूचना कज़गा नीती निदिस्वक तत्त है, समान नागरिक सहता राज की नीती निदिस्वक तत्त में है, राज सोनेशित करने का प्रयास करेगा कि पुरोष और महलाओं की समान कार हितू समान भीतल जीवकोप पारजन ही तू परयाप्त साधनों का समान अधिकार काम ही तू नियाय संगत और मानवचित दसाओं में रहे राज की नीती निदेश्वक सित्तांत एक ऐसी चेक है जो बैंक की सुभिधार नुसार अधा किया जा सकता है अब चलते हैं मोल अधिकार भी देख लेते हैं भारत की प्रभुता एकता और अखंडता की रख्षा कने और उसे अच्छन रखने के मोल करता को रखा गया है तीसरे स्थान पर याद रखेंगे अगर आपको मुझे लगता है करम से आपको अगर याद हैं अगर आपका मैंस म लिखने के लिए आता है कई बार क्या होता है कि MPPSC में कई बार पूछ लेता है तो उसमें अगर आपको याद है तब आप पॉइंट डालना है एक दो तीन अगर आपको याद नहीं है तो आप डेस लग के लिख सकते हैं ठीक है अगर आपको याद है तो आप डेस करके लिख सकते है अगर आपको ग्यारा याद नहीं है तो आप डेस करके लिख सकते हैं बारतीय समिधान में मूल करतब सामिल किया गया है स्वाड सिंग संती की संसुत्ती बार एवी याद रगा कई बार बन चुका है समिधान में मौली करतबों को समलीद किया गया था 1996 में बारत के समिधान का हुआँ भाग जिसमें मौली करतब उलेखित हैं, इसमें देखेंग भाग 4A, 4 का में भारती नागरेकों के लिए 10 मूल कर्टब सम्मिधान में जूड़े गए थी 42 सम्मिधान संसोधन द्वारा भारती सम्मिधान में भारती नागरेकों के मूल कर्टब सामिल है अनुचित इंक्यावन काव है मौली कर्टबों से सम्मधित सही कतने उन्हें सम्मिधानी पिक्रिया से बढ़ाया जा सकता है आइसपष्ट विदियों की ब्याक्या के लिए उनका उपयोग किया जा सकता है किसी विशिष्ट करतब का पालन करना सम्मिधानी कानूर की छेत में आता है जिसे नियालने निश्चित करता है बारत में मौली कर्टब है हमारी मिली जूली संस्किती की संदरे दिब्रासत को संरक्षित यानी की सुरक्षा देना एक नागरिक के मौली कर्टबों में समलित है पराक्तिक परयावन की रक्षा करना और उसका संबर्धन करना सुतंता के लिए हमारे राष्टी आंदोलन को पेरित करने वाले उच चादर्सों को सजोई रखे और उनका पालन करें विज्ञानिक देश्टी कुर्ण मानवाद ग्यानर जन और सुधार की भावना का विकास करें महारती समिधान के अंतर के मौली कदिकारों में समयले हैं देश की रक्षा करना राष्र की सेवा करना और हमारी सामाजिक संस्किती की गौरफशाली परंपरा का मतत्र समझना औव उसका ठीए रक्षंड करना सारविजनिक संपत्ति को सुरक्षित रखना वह इंसा से दूर रहना देखिए मैं हम यह सब बताता हूने कि दूर दूर तक हमारा इंसे अब लेना देना नहीं रहा है कुछ ही आप जिंदिगी में देख भी सकते हैं कि कहीं भी आप देखते हैं अंदोलन होता है सबसे पहले सरकारी नुपसान पहुचाने लगते हैं एक तरह से एक है कि भारतिय समिधान दौरा पिदत नागरेकों के मूल कर्दबों में समले थे मिस्तर संस्किती की संबर्द विरासत की रक्षा बिग्यानिक मनुदसाओ और खोच की भावना का विकास बेक्तिक और सामोईक कारिकल कि सभी चेत्रों में उत्कृष्टा के लिए परतन भारतिय नागरेकों का मूल कर्दब वन फराड़ी का सरक्षन भारत के पितेग नागरेक का कर्दब होगा की प्राक्ति परयावन का सरक्षन के वुमसुदार सामित अनशेद इंक्यावन का में सही कतने मूल कर्दब मौल समय संस्किती की कि मूलवां धरोवार की रक्चा करना ये सामिल लें ए आपके समिधान का भाग उपेस है भाग 2 नागरिक्ता भाग 3 मूल अधिकार और भाग 4 राज की नीती निदेशक तद्थ भारत की प्रिभूता एक्ता और अखंडता की रक्षा करें उसे अच्छो न रखें यह उबंद किया गया है मूल कर्तब में इसमें मूल कर्तब में चलिए अब राष्टपती की साहब के बारे में कुछ पॉइंट जान लेते हैं कथन ए संगी कारफ आलिका का मुखिया भारत का राष्टपती होता है बिल्कुल सही बात है राष्टपती की सत्यों की कोई सिमा नहीं है तो यह गलत है आपका कथन ए सही है भारत के राष्टप करते हैं, लेकिन एक तरह से जनता की सहमती जरूर रहती है, क्योंकि देखिए आपने राज लोगसभा सदस को चुना है, विधान सभा सदस को चुना है, तब आपका जो पिती निदी आपने चुना है, वो अच्छा है या बोरा है, यह आप पर निरुभर करता है, वह हो सकता आपके मन का हो तभी तो आपने उसे चुना होगा ठीक है तो एक तरह से वही चुनते हैं आप इत्यक्ष यानि की इंडारेक्ट इलेक्षन से चुनते हैं ठीक है याद रखे इस बात को कथन ए भारत का राष्टपती आप इत्यक्ष निर्वाचन से चुना जाता है बिल्कुस सही बात है कारा नाज एक निर्वाचन मंडल की विवस्ता है जो संसत के दोनों सदनों और राज की विधान सभावों के निर्वाच्य सदस देखिए इस सब्दम को याद रखे राष्टपती की निर्वाचन मंडल की सदस होते हैं संसत के दोनों सदनों की निर्वाच्य सदस सभी राज्यों की विधान सभावों की निर्वाच्य सदस हैं दिल्ली और पूर्ण चेरी विधान सभावों की निर्वाच्य सदस राष्टपती की चुनाओ पिक्करण के ल पहले क्या अंगवा करता था कि इस तरह की कोई प्यवस्था नहीं थी तो कोई भी चुनाव खड़ाक हो जाता था राश्पती के लिए आप समझे पैसा खर्च होता है राश्पती अगर तुम चुनाव भी लड़ रहे हैं तो तो सरकार का पैसा लगता है इसलिए कम से कम अब वही उम्मीदवार चुनाव लड़ता है जो कम से कम जिसके पास जीतने की संभाव ना होती है और आप अधिकतर बाद देखते हैं कि दो ही वित्यासी होते हैं ठीक है एक NDA की तरफ से एक UPA की तरफ से राश्पती की निरवा विभाजित कर प्राप्त भागफल की एक हजार की गुणन फल के बराबर होती है बरतमान इसकती में जनसंक्या से जनसंक्या से यानि की 1971 की जन गर्ना के अनुसार नाहकुण कूल लिया जाता है ठीक है और इस से आपका क्या होता है कि विधाय की ये तरह से उसका मत निकल मत का भारत के राष्टपती के लिए आवस्ते के 35 वर्ष और संसर्स चुने जाने की उगदा रखता हो और देश का नागरे को अगर आपकी वियों में 35 साल हो गई तो आप भी राष्टपती बनने के बन सकते हैं एक सांसर दतबा विदान सभा का सदस राष्टपती निर्वाचित हो सकता है परन्तु निर्वाचित होने के तुरंद बाद उपरहंद अपनी सदस्ता छोड़नी होगी उसे क्या हो नी उसे अपनी सदस्ता छोड़नी होगी राष्टपती के पत के लिए पुना निर्वाचन वही नेड़े करेगा, राष्टपती पांच बरस तक अपने पद पर रहता है, अपने पद गेहन की कि देन से, अगर भारत का राष्टपती अपना त्याग पत सौपता है, भारत के उपर राष्टपती को, और अगर आप से पूछे कि भारत का उपर राष्टपती अपना त सुचने में तो लेते हैं हाटाने नहीं लेते हैं इसलिए यह कई बार विवाद में भी बना रहता है भारत के राश्पती पर महावयोग चलाने के लिए आवस्तक है कम से कम 14 दिन की पूरुप सूचना भारत के राश्पती की निर्वाच्चन निर्वाच्चक गड़ का तो भाग है परन्तो उसके महावयोग अभी करन का भाग नहीं है राज्यों की विधान सबाएं इसलिए विबाद बनी रहती है क्योंकि आप सोची आपको चुनने का अधिकार थो लेकिन हटाने का अधिकार नहीं है क्यों नहीं है इसका ये भी उपस्ने चिन्न खड़ा हो जाता है अगर आप को चुणने का अधिकार है तो हटाने का भी अधिकार है भारत के राष्ट्रपति के महावेव की पिक्रिया है अर्ध नयाईक विक्रिया पदाश्री राष्ट्रपती की पदाउधी की समाप्ती से किसी कारण से उत्पर्ण होने वाली रिक्ती की दसा में रिक्त भरने के रिक्ती भरने के लिए निर्वाजन आवस्तक होना चाहिए, रिक्ती होने की तिती से 6 माय के बीतर दुबारा कोई राश्ट्पती बन जाना चाहिए, जब राश्ट्पती मित्यूत याद पत्यूत या संगी संगी की संगी के सकती है राश्च्ट पती ने में नहीन थे अंचे त्रेपन के अंतरगर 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 अंचे त्रेपन के अंचे त्रेपन के अंचे त्रेपन के अंचे त्रेपन के अंचे त्रेपन क आप किसी सदन का सदस हो याद रख़े आप भी बजान मंत्री बन सकते हैं लेकिन 6 मैंने के अंदर आपको या तो राजसभा या लोगसभा से सदस बनना होगा ठीक है तो कई वार आप देखते है कि मंतरी बन जाते हैं और उसके वाज़छे महीने वात चुना होता है उसमें या तो उन्ने छुना répondow कई बार राज सभावी से भी चुंदिये जाते हैं। भारती अगरतन का प्रमुक है भारत का राष्टपती। राष्टपती को कोई भी मामला मंती परिशत द्वारा पुनरविचार किया जाने के लिए बापस बेजने का अधिकार दिया गया है। याद रखिए अधिकार तो मिला हुआ है लेकिन उसी तरह का वो अधिक पुनरविचार के लिए उसने बेजा। और अगर संसर नहीं मानती उसे कोई तो फिर उसे बात देखकारी है। मानने पड़ी उस सलाय को ठीक है। याद रखिए। राच्टपती लोगसभा को भंग कर सकता है। ये अंधरि मंती वंदः की अनुसधा पर हो एकare बैठक करता है आपका बारत के राष्टपती से सम्मंदित कतन नहीं है, कतन सही है, वह संसत का एक संगर्ठक भागे, वपितेक बर्स दोनों सदनों की सहिवति वैठक को संभोधित भी करता है, वह किनी परिस्तितियों में अध्यादिस भी जावद कर सकता है, अर्टिकल 123 के तह अध्यादिस जारी कर सकता है, भारत की राष्टपती ने जिस एक मात मामले में अपनी वीडो सथी का प्रिव किया तह हुए था, भारतिया नाजगर संसोधन अधिमियम, इसे भी याद रखी, एक राष्टपती ने एक सथी का प्रियू किया था, जिससे सम्म्त्रावली में निश्यदाद legal कह जाता है यह ग्यानी जलसिंग जयन housing असी बिल्ल पर अपनी सुख्तिई रोक सकते Sut 111 गत है जब कोष्च बिद्यक संसत की तो सदनों को द्वारा पालित कर दिया घया के लिए ठीक है जबके अंध्री मंती मंदल ने दो हजार दो में चुनावी सुदार पर अध्यादेश में बिना किसी वदलाओ कि उसे राठ्टपती को वापस वीजा तब राश्टपती ने उसे अपनी समिती दी अनुचे 123 के तरह अनुचे 123 के तरह भारत के राठ्टपती भारत के राठ्टपती को अध्यादेश जारी करने की सब्ती पिदत है अनुचे 123 के तरह भारत के राठ्टपती द्वारा जारी एक अध्यादेश संसत के सब्सुरू होने के बाद रखा जाना चाहिए 6 सब्ताय तरह भारत के राठ्टपती द्वारा निक्ती की जाती है ब राजपाल, मुक्धृ निर्वाचनाईप समिधान आपसारन प्रदिस्थितियों में राट्पती को राजपाल के कृत्तों के निर्वाहन हे तुः बंद कर सकता है अनुशेत लगतीन वारती को सबसा करने परिफL किरेंगर बारत के साकत है आधिकार नहीं देता है वह भारत को मुखमंतरी की निवक्तिका के लिगाने आधिकार है अनुछय कि दायद 163 और रश्चतम है एग सन만ने Oil से परामस को सुईकार करना चाहिए ऐसा नहीं है कि अगर कोई भी जो सर्वोच नियालाय परामस कर रहा है तो उसे सुईकार करे या न करे या राष्ट्पती पर निर्भर करता है संविधानिक वस्तार भारत के राष्ट पती की सकती नहीं है olarakence कि दोनों संदेशव मिज़ना भारत के राष्ट पती को यह अधिकार नहीं पराप्त है classoccup Jaung नाइक सब्सक्ति नरख़ के राषट पती को प्रापत आधिकार नाम गुल्टों कोई संविधानिक刑 कट है अनसोचित जाती आयो कि पिति विदेन को इन सभी को वह समिधानिक बिसे सदिकार जो राष्टपती का नहीं है बित्ती एविल को पुनरविचार ही तु लोटाना संसत के लिए राष्टपती का अभीभासन त्यार करना करता है क्यंद्री मंति मंतल भारत की राष्टपती बेटिस राजा से भिनने सही है भारत की राष्टपती कफल अमेरिका की राष्टपती से मिलता है एक गलत है तो इसमें नहीं वन सकता है एक बात वर याब रखिए कि जब राज जो सभा और लोग सभा में रहता है तब तक ये विधियक कहलाता है जैसे राष्टपती की सहमती मिलती एक तरह से हस्ताप्चर होती है वो कानून में बदल जाता है अधिनियम में बदल जाता है ठीक है ए और आर दोनों सही थे आर ये का सही सपष्टी कर भी कर रहा था कथा नहीं रक्षा बलों का सरोज कमांडर राष्टपती में नहीं थे बिल्कुँ सही है कारण आर पैदान बंदीरी सैनापती की हस्तियस से राष्टपती की सक्तियां बिधाई नेंतर से सुतन थे ये गलत ह यह आपका सही है और कारणार गलत है सुतन्त भारत की पृष्टम राश्टपती थे भीली त्टर राजेन पर शुरुआ एन पर भारत kे पिलेलच सोची है वेल fix प्ले बनी हुई है उसमें सब की डली हुई है जो भी आपके महांग नेता हुए सैना सुतंता सैना नहीं हुए प्राचीन काल से अभी तक उनके बारे में चल रही है आपकी ठीक है मारतिय राष्ट्य पती के सर्फ समती से चुने जाने का अभी तक एक मात उधारन है नीलम संजीव रेटी सूची एक और सूची दो राष्ट्पती होई और आवदी फकरोदियन अली आहमत उननीस सो चौत्तर से सततर एन संजीव रेटी उननीस सो सततर से ब्यासी डॉक्टर याकिरोजन 1967 से उनननातर बीवी गरीह। उननिस्फ उनननातर से चौत्तर राष्ट्पती होने से पूर भारत के उपराष्ट्पती पत पर आसी नहीं थे नीजलन संजीव रेटि हैं भारत के राष्ट्पतियों में दारालासनेक राजा अत्षाम्सासकक साणक की रूम में भारत के मुख ने आदीसों में से एक राष्टपती की रूम में कार किया है, यह थे जश्टिश M हिदायत उल्दाने, राष्टपती की रूम में भी काम किया है, समझ रहे हैं, सत्य कतन, राष्टपती पद के लिए पित्यासी की आईू कम सुकब 35 वर्स की होनी चाहिए, किसी भी न्यालाय में मुकदमा नहीं चला जा सकता है, राष्टपती का बद सम्यधान के उपर होता है, गलत है, कतन तो सही है, लिकन कारण गलत है, सम्यधान से उपर कुछ भी नहीं है, स्रीमती पदिवा, पाटिल भारती ये गड़तंत के राष्टपती के रूम में बार ठीक, तब आपका अधिनियम बन जाता है किसी भोगली छेत को अनुसुचित घोसेत करने का समिधानी करिकार है राष्टकती सहाब को वह राष्ट का पिति निदित करता है बढ़नतु राष्ट का निदित नहीं करता है या उक्ति लागुती राष्टकती पर क्योंकि आप देखते है कि बास्तिवीच सकती है पितान मितरी में आपको देखने को मिली और ना मत की सकती है आपको राष्टपती में देखने को मिलते हैं ठीक है भारत की पूर्व राष्टपती वहुं में बिहार का राजपल रहेzub colo जाकर उक्सें बर्तमार राष्टपती रामनाद कोविंद भी आपकी बिहार के राजपाल रहे है ठीक है राष्टपती भवनको डिजाइन किया गया था एडविन लुटियन्स के द्वारा ठीक है अब बात कर लेते हैं उपराष्टपती से सम्दित कुछ मातपूर्ता तो द लेते हैं कि ठीक है राजसभा उलुक सभा के सदस्ट में बाद लेते हैं कत्थन ए कोई व्यक्ति उपर राश्टपती निर्वाचित होने के पाथ तभी होगा जब उए तो राश्टपती राजसभा का पदिन सभापती होते हैं उपयोग कर्तब्वों के तरिपेक्ष में उत्तर सही है, A और R दोन सही है, R A का सही इस पश्टीकन भी दे रहा है, उपर राश्टपती से संबंदी कथन है, किसी राज की विधायका का सदस इस पत के लिए उम्मीदबार हो सकता है, उपर राश्टपती का कारकाल उतना ही हो बिल्कुस ही है, उपर राश्टपती के पास पदसे संबंद कोई उपचारिक कार दायब तो नहीं है, यह बस क्या होता है, कि जब राश्टपती ना हूँ तब कांप कर सकता है, ठीक है, इसी के लिए राश्टपती की अनुपस्तिती में उसके कार्यों का निर्वन करना, राज्यसभा का सभापती होता है रहे लेकिन राज्त्सवा का सदस नहीं होता है पर भी सभापती होता है। occurs how the गई-बहुत एक तरह से ल нат depression होता है भो सदस ऑता है लेकिन राज्त्सवा का सभापती होता है वह वक राज्ट्वा करो होता है लेकिन का सदस नहीं होता है ठीक है तो ये कई बार उचलिया गया है एक ही अध्यक्च ऐसे के द्वारा होते हैं उसका सदस नहीं होता है राजसवा दोनों महानुभाव उपराष्टपती बनने से फूर वराज़ दूद ओच्छायुक्ति के पदपर रहे डॉक्टर एस राधा किष के बारे में जान लेते हैं कुछ पॉइंट भारत की पिधार मंत्री के विशाय में सही है पिधार मंत्री मंती फईश्यत का वास्तविक नेता होता है भारत का पिधार मंत्री होता है नियूत सत्त्त गतन है राठपती या राजपाल को सास्की कारियों के विदिक कारवाही स दो माय है कि लेके सूचना आवस्य देनी होगी प्यधान मंत्री भारत का प्यधान मंत्री मुख है के अंदर सर्ग का बारती समिधान के नुचे 78 में पराधान है कि दायतों का प्यधान मंत्री के दायतों का कैमिनेट में समिलेत होते हैं केवल कैमिनेट मंत्री संसध ये सासन में बास्तिविक कार्य पाली का शक्ति होती हैं पैधानमंतरी के पास तो वे आभिस्वास्षिताओं की स्थिती में अपने पक्ष में बोड़ नहीं दे सकते हैं जब सदस्ती नहीं होगी तो आप सूचिए क्या करेंगे भारत के समिधान का प्रावधान मंत्री वश्चत की नेवतियत्वा पद से अटने की विवेच्चित करता है अनुशित पचत्त आम तोर पा भारत का पिधान मंत्री होता है लोकसभा का सदस्त ऐसा भी नहीं से लॉब साइंटिफिक एंड इंडर्श्टी अल रिसर्च का अध्यक्त होता है भारत के पिधान मंत्री होता है भारत के नियुकति के समय जरूरी नहीं कि वह संसेट के दोनों सदनों में से एक का आवसक रूप से सदस्त हो परन्तु से च्छे माई के अंदर आवसक पच्ची तीस रश्टी है £30 दमंतरी पतकर से जन समिधान के ने राश्ट पत्तेन के 25 की ये वह刚ard का वाकी इपारमंतरी अपने मंति मंदल में मंतरी के के सवयात की लीए वित्धियां म counter कघंद्री मंधिर रह सकता है 6 माय के लिए बारत की संसत के संबंद में कतन सवाधने संसती पिरमुक्प का पुरावधन करना मंधृ में को लोगको पर ये बहुंमत का विस्वास करना रहना चाहिए और मंत्री मर्शत सामोविक रूप से उतर जाई होता है लोगसभा के पिती एक समिधानिक बाददता के अंतरगत अंशित पचत्तर टीम के अनसार ठीक है केंदरिये मंत्री फर्षत की त्यापत देने के उपराम्त सही इस्तिती है पर राष्टपती बिकल्पिक विवस्ता बनने तक उन्हें बने रहने के लिए कहेंगे बिकल्पिक विवस्ता से अभिपराय की यत्था संभव सीग नई सरकार की घठन ही तू आमचुनाव कराए जाए आप अदस्त मंत्री पर सत अपने पत्पर नई सरकार बनने तक अपने पत्पर का निर्वार करेगी बिदी निर्माध ही तु पिस्ताओ के भारे में पिधान मुंत्री आत राश्ट्र पती को अब अब सोच है आप सोच है आप राजयया खी लोग सपाव में जब उसके बहुमत ना रहे तो किस पसमोल से बमाली पार्टी भारत में मंतरी पषट रह सकता है विश्वास पिस् बहुत से आविस्वास प्रिताव पास होने पर मंत्री परिशत को त्याग पत्त देना पड़ेगा लोगसावा की सदस्तों को अपना त्यागपत देने के बाद भारत में एक मंत्री को अपने त्यागपत के विषय में लोकसवा में व्यक्तिकत वर्कत देने के लिए अनुमत्ती की आवसक्ता होती है की पिस पीकर की यानि कि लोकसभा अध्रच की लोगसभा में मंत्री परशत की विरूद आविस्वास का किस्ताव किताऊ लाने ही तो ने उन्तम सत्व संक्या को सद्संख्या होनी चाहिए 50, कितनी 50, बारत में आविस्वास्पिताओं के विशह में सही कतने, बारत के समिधान में किसी आविस्वास्पिताओं का कोई उल्लिक नहीं है, और आविस्वास्पिताओं के बल लोकसभा में ही पुना, पुना इस्थापित किया जा सकता है, लाग की बद का नेटाय करेगा कि केमिनेट में पहले गिराय मंत्री बाद में रक्षा मंत्री वने थी, यह थे कैलासनात काड़ीू, सुतंत भारत के पितम बित्त मंत्री थी, सुतंत भारत के पितम बित्त मंत्री थी, आर के सडमुखम, चिट्टी, इन्हें भी याद रखे, पहले बित्त मंत्री थी, इन्ह बारत के समीधान में उलिकित नहीं है, बजट सब्द का, ठीक है, बजट सब्द का उलिक हमारे समीधान में नहीं दिआ गया है, बारत के बारे भी प्रिधान मंत्री थे देव गोड़ा, सही समले थे, बेस्मनाथ पिर्ताप सिंह, दो देसंबर 1989 से 10 नबंबर 1990 तक, चन्द सी अटल विहारी बाचपई 9 मार्च 1998 से 22 मार्च माई 2004 तक, और लेकनी है कि अटल विहारी बाचपई का पिधान मंत्री पत्पन कारकाल इस्पेकाल था, 16 माई 1996 से 1 जून 1996 तक पहली बार, दूसरी बार 19 मार्च 1998 से 26 मार अप्रेल 1999 बर तक दूसरी बार, और तीसरी बार आप देखेंगे 13 एक्टूबर 1999 से 22 माई 2004 तक, तीन बार आपके अटल विहारी बाचपई पिधान मंत्री बने, एक से दिक बार पिधान मंत्री निप्थ हुए, पंडित जवाल लाल नेरू, इंद्रा गांदी, गुजरायल लाल, नंदा, अटल विहारी बाचपई और मानमुह और आपके पिधान मंत्री भी मौती भी, ठीक है, 2019 में बो भी बन गए दुबार, बारत की पिधान मंत्री की मित्तिव देश के बाहर हुई थी, लालवाद सास्तरी की, बारत की पिधान मंत्री बनने से पूर्ट किसी राज्य की मुख मंत्री नहीं रहे, चंद सेकर, बारत की केंद्री मंत्री रहे हैं, बेपी सिंग, आरके बेंकट रमन, आर बेंकट रमन, बाईवी चोहान, और पेड़ा मुखाजी, उधारी करन निजी करन और भूमंडली करन की नई आर्थिक नीती की गोश्ना की गई थी, किस पिधान मंत्री की कालकार में, नरसिम्भा, के पूर पिध्धी निधी भी रहे हैं, याद रखेंगे अभी तक का सबसे बढ़ा लिखा प्यधान मंत्री हैं, आपके, समझ रहे हैं हमारे देश के, किसी भी देश से तोजिला कर लिजे, वह सबसे जाना हमारे मतलब एक प्यधान मंत्री पढ़े लिखे रहे हैं, कथन मंत्री नीती बनाते हैं, लोग से बक उनका क्रियान मन करते हैं, यानि कि आप सेविल सर्विस की तयारी कर रहे हैं, तो आप कुमालू होगा, कारण संसदी पिणाली में मंत्रियों का तरदायत का सिधान कार करता है, कथन और कारण दोनों सही हैं, लेकिन कथन कारण का सही स सन्ही सपन् gaming घानके नियूसी करा दोनों कि पिति उतरदाइए गलत कत ने कारण लोग्स्वाव राज्वाव राज्वाव दोनों के सद्शत संगीर सरकार में मंस्री के के लिए पात्ता रखते हैं एस कारण सही है लेकिन कफन गलत है कफन किसी व्यक्तिक को उप्वधान-mantri का कोई अधिकार प्वधान नहीं करता है यह इस भी सही है याद रखी एक और बात गता हूं प्वधान-mantri का कोई हमारे समिधान में ऐसा उलेख नहीं है वह तो एक तरह से राजनिती के लिए आप एड़ेश्ट करने के लिए आप देखते हैं कई राज्यों में दो से तीन मुख उपुमक मंत्री भी बना दिये जाते हैं ऐसा कोई सम्विधान में प्रावदान नहीं है वो तो अपनी रोटी सेकने के लिए आप किसी भी तरह से बना ले सम्विधान संसोदनों में से एक था एक बताता है कि मंत्री मंदल में कुल मंत्रियों के संक्या पिधान मंत्रियों को समलित करते हुए लोकसभा के सदस्सों की कुल संक्या के 15-30 से अधिक नहीं होगी 91 संभीधान संसुधन ने कहा है केंद्रिय सरकार की संद्रम में सही है 15 अगस्त 1947 को केंद में मंतरालेयों की संक्या अठारे थी 1947 की समय की बात करा हूँ अधिकारिक दस्तावेज भारत से सम्मन्दी थे स्वेदपत पितेक राज की कारिपाली का सक्ती का इस्पेकास प्रयोग किया जाएगा जिसके संगी की कारिपाली का सक्ती के प्रयोग में कोई अर्चन ना हो उस पर कोई पितीकूल प्रभाव ना पड़े एंचित दो संतावन कहता है संगी मंदल का पुनरगठन आधारी था गोपाला स्वामी अयन अयंगा रिपोर्ट पर मंत्री मंदल सजबाले का के कार है मंत्री मंदल की बैटकों के लिए कारशूची त्यार करना और मंत्री मंदल सम्तियों के लिए सची बाला है साहता सही समे ले ते हैं जै-ल नेरु सांतीवन ए इनकी समाधी स्थाल है एल थी साट्ट्री विजयगाट इंद्रा गंदी सक्तीस था जए ज़ी जवन जए किसान का नारक से दिया था लालबादो सास्त्री एक ऐसे पिधान मंत्री थे आप जानते हैं कि उन्हों ने मुझे लगता है पिधान मंत्री का सही रोल निवाया है कि आप सोचे कहा जाता है ऐसी कहानी है देखिए और आकीगत है मैंने पढ़ा है उनकी वाइवर आपी के वारे में और आपको भी बताय कवर करवा है कि उन्होंने अपनी जिर नहीं लिपा रहे थी उनके बाद अज के ऐसे ने जिद की कि पिधान मंत्री होते हुए उन्होंने का उथाली मतलब व्रट पर नहीं ले लिते ह्ए sona से उसके बाद देखा कि उनके जीतेजी को अपने उसकार का किराया मतलब पूरा रिड नहीं चुकता कर पाए आज के आप लोग मंत्रियों को देखें छुड़िये मंत्रियों और विधायकों को बहुत बड़ी बात हो जाती है सर्बंच को देख लिए एक पंच वर्सी में व भारत सरकार को कानूनी विषय पर परामर्श देता है एह अटोर्णी जनल कौन है अटोर्णी जनल है भारत सरकार को क्या करता है कि कानूनी विषय जो भी इस्त्रेगी होते हैं उन पर परामर्श देता है राष्टपती के पिसात परेंद अपना धारन करता है भारत का महान महानियावादी को भारत सरकार का पितम विध्य अधिकारी माना जाता है। अन कारिवाई हों में समलित होने और किसी भी संसदिय कमिटी का सदस होने का अधिकार तो है, परंत उसे बोट देने का अधिकार नहीं है, क्योंकि वो सदस नहीं होता है उसका, ठीक है, भारत की अटोनी जनल को, ठीक है, बोलने का ऐसे, या समलित होने का, इस सम्में भाग लेने का अधिकार है, लेकिन बोर्ट क्यों नहीं देगा, क्योंकि उस सदस नहीं होगा उस, ठीक है, भारत का महानियावदी, लोगसभा की कारवाई में भाग ले सकता है, बिल्कु सही बात है, लोगसभा को किसी सम्ती का स सरकार को परामस देता है यह है एड़ोकेट जनल जिस तरह ऐसे केंद में आप लोग देखते हैं न महानियावादी के बारे में इसी तरह यह कानूरे राज्यों में राज्य सरकारों को देते हैं ठीक है एड़ोकेट जनल जिसे आप लोग महादी बगता कहते हैं भारत के निय नियंतक एवा महालेका परिक्षक की निव्ति किस आर्टीकल के तहत होती है आर्टीकल इसकतो 48 भारत की नियंतक महालेका परिक्षक के संग की लेखा समंदी पिती विद्नों को सरपेश्टम पिस्तुत किया जाता है भारत के राष्पती को भारत की नियंतक एवा मला लेका प प्रिक्चक के पत्का से जन किया गया था समिधान दवारा। भारत के नियंतक महाले का पर रिक्चक के पत्क पर नियुक्ति का कारकाल है। परिक्षक द्वारा पालं किया जाता है भारत की संचित निधी में से होने वाले सभी व्याय का लेखा परिक्षक करना और उनके संबंदे में पिती वेधन पिस्तूत करना आकस्मिक्ता निधी और लोक से लेखाओं मैंसे मैंसे लेखाओं से होने वाले सभी व्याय की लेखा परिक्षक करना और उनके संबन्द में पितिवेदन पिस्तूत करना ये भी सही है सभी व्यापार निर्माड लाप और हानी लेखाओं की लेखा परिक्षक करना और उनके संबन्द में पितिवेदन पिस्तूत करना आप देखेंगे ये तीनों कथन ए भी सी आपके तीनों कथ सही हैं किसके बारे में भारत के नियंतक इवं महालेका परिक्चक के बारे में यानि कि कहने के मतलब CAG के बारे में लोक निदी के फलोत पादक और आसिद प्रयोग को सुरक्चित करने के साथ साथ भारत में नियंतक महालेका परिक्चक CAG के कार्याले के मात्त है क्या है CAG की म लिए जानकारियों के अधर पर जाज करता एजेंसियां उनलोगों के व्रोध आरोप दाखिल कर सकती हैं जिनोंने लोग निदी प्रबंदर में कानून का उलगन किया है ये भी कतन आपका सही है विल्कुर नियंतक एब महालेका परिक्चक की टिंका टिपड़ी पर उचित का करनी की अंतिम जिन्मेदारी है संसत की किसकी संसत की संसत की लोग लेका समती की वैटकों में उपस्तित रहता है भारत के नियंतक महालेका परिक्चक नियंतक महालेका परिक्चक की नियुकती राष्पती द्वारां की जाती है अपने पदसे उसे हटाया जा सकता है संसत के यानि की राजसभा और लोकसभा के संबोधन पर भारत का नियंतक महालेका परिक्षक महालेका कार मार करिएगा भारत का नियंतक एवां महालेका कार एकमित्त और महारग्दसक होता है लोग लेका संतिका 1971 का संसोधन महाले का नियंतक के कर्दब सक्तियों और सेवा इस्तिती अधिनियम लेखांकन और लेखा परिक्षक के को पितक करता है और सेजी को लेखों की तेयारी के उत्तरदाईत से मुक्ति देता है यह संसोधन किया गया था 1976 में कब 1976 में लोग निधी का अभीभावत कहा जाता है नियंतक एवं महाले का परिक्षक को लोग निधी का अभीभावत क्यानी की पता किसे कहा जाता है एक तरह से नियंतक को लोग बित्ते सरकार के वित्तिये क्रिया कलापों का अध्यान करते हैं सारजनिक खरच का परिक्षन सारजनिक राजस और वित्तिय विसासन याद रखे चलिए आंगे बात करते हैं हम लोग बरियता अनकरम एवी कई बार आपका बन जाता है अगरता क्रम में सही अनकरम है भारत की मुख ने आए दी संगीय मंत्री मंत्री मंदल सदस मुख निरवा भारत के मुख ने आदिस के उपर आता है बुद्पूर्व राश्पती यानि कि जो पहले राश्पती रह चुका हो उसकी बात कर रहा हूं भारत सरकार में सरवुच साथकी अधिकारी है भारत की मंत्री मंदल सचिव अब चलते हैं संसद के पाद यानि कि संसद लोग सभा लोग सभा के सदस्तों के चुनाओं में निर्वाचित होने के लिए किसी बैक्ति के लिने उन्तम आयू है सीवा होना चाहिए अगर कहने का सीधा समतलब है कि आपको लोग सभा चुनाओ लड़ना है तो आप इस आयू कितनी होनी चाहिए तो आप कह देना कि 25 वर्स अगर 25 साल के आप हो चुके हैं तो लोग सभा चुनाओं लड़ लीज़े आप लोग ठीक है लेकिन इस समय आप जानते हैं कि मुझे नहीं लगता है कि मिना पैसे कि हम लोगों हम आप जैसे लोग चुनाओं जीत पाएंगे संभा नहीं है अभी 84 संसोधन अधीनियम द्वारा लो 26 बहुरmayın जैसे की संग्याय निर्दारित किये लोग सभा में सदस्वों की संख्या दिख्तम हो सकती है Auntylle 552 लोग सभा कि सदस्वों की संग्याप 555 कर अب guessing और 455 कपकी जी ती 31 संसोधन तौरा 31 संसोधन बherाये Gerade की संदश्चे ब्यासि के अनसार लोग सभा की शीटों क का राज्यों की मद्द आवंटन जन्गरना की आधार पर किया जाएगा यह है 1971, 1971 की जन्गरना का को आधार माना गया है लोक सभा में राज्यों की सीटें अवन्टिक होती है जन संख्या के आधार पर इन राज्यों की लोक सभा में अनुसूचे जाती और अनुसूचे जन जाती के लिए आरक्षण नहीं है अरुनाचल पिदेश, जम्मु कस्मीर और मेगाले में, आप देखेंगे कि अनुसुचे जाती और अनुसुचे जन जाती के लिए सीटे आरक्षित नहीं है, अगर आपसे कहीं कि सबसे जाना अनुसुचे जाती के लिए पूचे तो मत पिदेश, ठीक है, इन राज्यों में अनुसूचित जातियों के लिए लोगसभा में इस्थान आरक्षित नहीं है, केरल, तमिलाडू, करनाटर यदि किसी राजी के लिए लोकशवा के इस्थानों की आवंटिंथ संख्या बयाली सो तो उस राजी के लिए अनुसुची जातीयों हितू आरक्षित इस्थानों की संख्या होगी और अनुसूचित जाती की जनसंख्या का अनपात हो, एक तरह से इनकी जनसंख्या को देखते हुए दिया जाता है, इन्हें आरक्षा, ठीक है, उस राजसंग या राच्छेत की कुल जनसंख्या से हैं, उधारण बरस 1996 में परश्चे मंगाल तेवं कतकालिक अंधर पिदेश में लोकसभा, सदसों की संख्या 42 जिसमें अनुसूचित जाती के लिए आरक्षई सीटे के रंसा अर्च और छाटी, 2008 में परिसीमन के बाद इन तोनों राज्यों में अनुसूचित जातीयों के लिए आरक्षई इस्थान के रंसा 10 और साथ हैं, ठीक में लोकसभा में आणनो नीद करने की सकती है भालत कर राष्टपती के पास राज सभा राज विधान सभाओं में आंगल्भारती है अंगल भारती है सम्धाइक लिए jadi लोकसभा में समधाय का पर्याप्ति दिन दित नहीं है, दो सदस्तों को, लेकिन आपने देखा है कि सोली और सत्रवी लोकसभा में आपको अभी नहीं दिखा देखा है कि, सत्रवी अभी कुछी दिन पहले आपने देखा है कि, दो सदस्तों को मनुनीत नहीं किया गया है, आं प्राइब हो जाते हैं वर्स में दो बार लोगसभा और राजसभा में गड़पूर्थी संख्या का एक बटे 10 याने की कहने का मतलब 1-10 सदस कम से कम बैठक के लिए जरूरी होना चाहिए ठीक है प्राजसभा जो अधिकतम संख्या निर्दारित की गई है 545 सुरी 550 अधिकतम की गई है अगर आपसे पूछे लोगसभा की बर्तमा संख्या कितनी है तो यह 545 याद रखिए इसमें 552 की गई है अगर आपसे पूछे की चुनने की बात की जारी है मनुनीत करके अगर जो दो सदस्नों की बात करते हैं आंगल भारती है समधाईटी उन्हें मिलाके हैं 552 और अगर जंदा दोरां चुने जाने की बात है तो 550 गा और बरतमार में आपकी 545 संख्या है जनमें से 543 चुने जाते हैं दो मनुनीत होते हैं अभी 543 संगीय चेत को पिती निधित पिराप्ते संसत के दोनों सद्नों में लोगसभा की बेटर समात की जा सकती है इस्तगन द्वारा इस्तत्तावसान द्वारा और विट्टन द्वारा लोगसभा की सदका आउसान करने के लिए प्रादीकत है राष्टपती कौन राष्टपती लो लोग सभाह का कारिकाल, आपातjm काल की कुश्रा की दवारान एक बार में एक बर्स की तख के लिए बढ़ा है सकता है। लोग सभाव राजसभा में पिति निदित की बात है तो लोग सभाव में पिथम इस्थान उत्तर पिदेश का है 80 सीटों के साथ दुटिये स्थान पर आप देखेंगे, 48 सीटे महराष्ट में देखने कुम्ड़ीगी, और तितिये स्थान पर पष्चे मंगाल 42 सीटे आपको देखने कुम्ड़ीगी, आप ही सोचे कि इन तीन राज्यों को जिसने समाल लिया, उसकी सरकार बनने की कगाल को पहुंच लोकसभा की स्थान, राज्यस्थान के लिए निर्दारे थे, 25 कितनी 25, ठीक है, आगे बढ़ते हम लोग, ये सही राज्यों और पिती निदित थे हैं के, कितनी लोकसभासी थे, आंदपिदेश की बात करें 25, तमिलाडू की 49, महराष्ट की 48, चतिसगड की 11, पष्चे अगाल की 42, ठीक है, जब तेलंगाना अंदपिदेश का भाग था, तब कुल सीटें थी कितनी, आपकी 42, लेकिन आप जानते हैं कि 24 में तेलंगाना को अलग राज बना दिया गया, पर आब देखेंगे आप लोग की अंदपिदेश में 25 सीटें में देखने को लिगी, और तेलंगाना में आपको 77 सीटें देखने को मिलेगी, लोग सभा के 2 सदस निरवाचित किये जाते हैं तिर्पुरा से, राज्य संगसासे चेत्रों के समूग की लोग सभा में किवल एक सीट है, चंडीगर, सिक्किम, मिजूरम, छोटे-छोटे राज्य है, डे लिमेटेशन क के बाद, यूपी में नैरवाचिकों की संख्या के अनुसा सबसे बड़ा लोग सभा संसधी चेत है, उननाओ, उननाओ, ठीक है, वरतमान में लोग सभा में निरवाचित के लिए, चुनाओ बया की अधिकतम सीमा है, सतर लाग, आप सोचिए क्या होता होगा, यह मतलब एक कारवी लोग सभा के लिए निरवाचित हुए थी फरवरी 1998 को, कथन के और कारण आर क्या बोल रहा है, क्या राज सरकार, सरकार लोग सभा के नियम 184 के अंतर्गत बादविवास पसंद नहीं करती, इस नियम के बादविवाद के साथ मत्दान का भी मत्प्रावदान है, यह भी दोनों सत्थे, यह की सही व्याक्या भी करता है, एंडिये, लोग सभा का निता होता है पिधान मंत्री, लोग सभा का सरवादिक बड़ाज छित्फल की अनुसार निर्वाचित छित्फल लग्दा, याद रखिए, अब जानते हैं कि जम्मू कस्मीर को दो भागों में बाट दिया गया लग्दा और आपका जम्मू कस्मीर, अब 2000 आने वाले चुनाओं में मालूँ चलेगा कि क्या हो रहा है, अभी तो हो गया, अभी कोई आकड़े इसमें नहीं, अभी तक लग्दा की थी बारत में लोगसभा का स्पीकर अध्यक्च चैनित किया जाता है, सदस्तों द्वारा, लोगसभा के स्पीकर का निर्वाचन होता है, लोगसभा के सभी सदस्तों द्वारा, लोगसभा का अध्यक्च अपना त्याग पत सौंता है, उपाध्यक्च को, उपाध्यक्च अध् और का कौस्तों करते हीakte कब बराबर होने की नदे ट्रा कि मत बराबर हो जाते हैं तब नहीं bisog explore सुम्हेधान का यंप अदेख्श में लेकाइगे, स्विंधान, अध्युद पेट करता है मत बराबर होने की दिशा मेंisma मत निर्डायक होगा, उसका प््रेयुब करेगा, यह थे जेवी मावल लंकर, लोगसवा की विथम मैला मीरा कुमार, लोगसवा की बरतमान उपाद थे, थांबी दुराई, याद रखिए बदल चुके हैं, ठीक है, अभी जो आपकी current की book आएगी, उसमें आप लोग इन्हें बात करेंगे, ठीक है, जो भी आपके current की book अभी अभी आप लोग इस ताई हांकर देख लिजिए, उसमें आप लोग आए इस ताई हांकरों के बारे में बात कर लेंगे, पूरा current आपका एक तरह से अपडेट करवा देंगी, ठीक है, आपने देखा होगा, करिया दे ए थंबही उद्धु रही, यह तो पुरान हैं, बहुत पुरान हैं, अभी देखिए, सब्तरवी लोग सभा के गठन हुए, साथ महीने हो चुके हैं, मतलब एक साल के करी हो चुके हैं, लेकिन अभी इसका मतलब एक तरह से उपाद्ध्यक्च नहीं बनाए गया, जैसे ही बनाए जाएगा, देखिए, current में आप लोग बात कर लेंगे, एक तरह से, ठीक है, याद रखिए, चली हाँगे चलते हैं हम लोग, यदि उपाद्ध्यक्च लोगसभा की अध्यक्च का अध्यक्चा कर रहे हो, तो उन्हें अधिकार प्राप थें, कि मत बराबरी की अवस्था में बद्दान कर सकते हैं, पिर्थम जन्हाटिये लोग सभाद्ध्यक्च का अध्यक्च के अध्यक्च कर्ते हैं, जो इस पेकार हैं, लोक सभा चुनाव के लिए सामान बर्ग के लिए 25,000, अनुसूचित जन जाती बर्ग के लिए 12,500, राज विदिधान सभा की बात के लिए 10,000, और अनुसूचित जाती और जन जाती के लिए 5,000 रुपी, कहने कर सीधा तो मतलब ए है, कि आप देखेंगे कि सभी चुनाव लड़ सकते हैं, बहुत सारे लोग चुनाव लड़ने, अगर आप सुचिए जमाल दरासी ना रखी जाए, क्या फरक पड़ रहा है, हम जाके हम भी लड़ने, हार जाएंगे, क्या फरक पड़ेगा, तो इसके लिए एक कम से कम हमारे डर तो रहेगा, कि ब इसकतियां लोकसवा को राजसवा के तुलना में अनन रोप देती हैं, धन बित्य विदेयक के बाल लोकसवा में फिस्तुल किया जाता है, धन बित्य विदेयक के निरस्ति करन अतवा संसुदन की संबन्द में, मंतरी वरसत के उतरदायत की संबन्द में, इस अभी आपके तरह तरह की एक तरह से इसमें मिला हुका है कि अब देखिए धन विध्यक में राजशावा के बरावर अदिकार दिये गया है एक तरह से पूंच लेते हैं कि आप इस पर पसंद अहां है या नहीं और गों कहरे ले है और हम यह चाहते हैं तो उसे भी मानने के लिए बादिकारी नहीं होता है ठीक है संसर्थ 2 राजसभा के बात करें अगर हम तो 250 सदस हैं जन मैसे 12 सदस भारत के राजपती द्वारा मनूनिक किया जाते हैं याद रखी राजसभा में राज्यों का पितिनी दित दिया गया है उनकी जन संक्या के इंपात में इस्थान के आधर पर राजसभा के सदस का कारकाल होता है राजसभा के इसे बेक्टिट नहीं किया जा सकता है हमारे समीधान के इसा राजसभा का कारकाल होता है समात होने कब इसे ही नहीं क्योंकि आप देखते हैं कि कि इनका एक तरह से जैसे इस बार छे साल कोई चुना जा रहा है चुना जाएगा पर उसके बाद देखेंगे इस तरह से चलता रहेगा पिक्रिया यानि कि कहने का मतलब कि हर दो साल में ऐसा आएगा कि एकत्याई सदस्त मतलब उससे हट जाएगे ठीक है नए आ जाएगे इसके एकत्याई सदस्त पिती दो बड़स में आवकास पराप्त करते हैं राजसवा की एक कांतिक सक्ति के इंतर गताता है नई अखिल भार्तिया सिवाओं का सेजन राजसूची की विशाय के संबंद में बिदी बनाने की संसत की सक्ति के बारे में सही है राजसवा को घोसित करना हुगा कि ऐसा करना राप्तियत में राजसभा को उपस्तित और मत देने वाले सदस्वों में कम से कम दो उतिहाई सदस्वों द्वारा समर्पित संकल पारिद करना होगा ऐसे विधी संपूर्ण भारत या फिर उसके किसी भाब के लिए बनाई जा सकती है राजपती में भारत की संसद्वारा राजसुची की किसी विषय पर विधेग सकती पराप्त कर लेती है यदि इसके लिए एक संकल राजसभा द्वारा अपने उपस्तिते वो मत देने वाली सदस्वों की कम से कम दो तेहाई गहुमत से पारिद कर लिया जाए तो सही कतन है राजसभा में धन विधेग को या तो आसुईकार करने का या पर आसंस संसोदित करने की कोई सकती नहित नहीं है कहा न एक तरह से सलाय मांग ली जाती है लेकिन बाहन वो सलाय मांने के लिए लोगसभा विलकुल भी बातिकारी नहीं है राजसभा अनुदानों की मांग पर मद्दान नहीं कर सकती है वाय विशेसादीगार जो भारत के समिधान द्वारा राजसभा को पिदर्थ है संसत को राजसभा को एक सकती मिली गी है संसत को राजसभा में स्थानों का अवंटन की बात कहीं है आन्ध betis में कित्नी है राजसभा सीटे महाराष्ट में राजसभा सीटे मांगें और तेलंगाना की गटन के बाद आप देखेंगे आन्ध betis में रास सभा सीटों की संक्या 11 बची है और तेलंगाना में साथ हो गई है, इस तरह अठा रहे थी, लेकिन आंदवदेश से अलग करके तेलंगाना बनाए गया राज, तो उसमें साथ चली गई, और तेलंगाना में गया रहे रहे गई, ठीक है, इस तरह के questions कई बार मुझ लेते हैं, कि भेमित करने वाले, तो राज सबनने ही तो यानि की आहरता, यानि की युगता होनी चाहिए, कम से कम तीस बर्स, लृम होनी चाहिए, और राज सबा के राजी के अंतर लापका पद धार रित नहीं होना चली है, राज सबा की निच्छिए सबसन क्या है, 250, 250, राज सबा किसी धन विदयक में सारवू संस तो ततपरश्चास होगा लोगसभा राजसभा की अनुसिंसाओं को सुईकार करे या ना करे आसुईकार करे इस बिद्याक पर आगे कारवाही कर सकती है ठीक है एक तरह से एक लोगसभा के पास इसकी सकती है ठीक है इसलिए आप देखते हैं कि अधिकतर क्या करते हैं कि धन बिध्यक बना देते हैं बिध्यक बना देति हैं र्षेक गांवको पास कर दों मत्री तो राजवा की को सभा को सभारो کی भागर ले सकता है एक तेहा ही सदस्वा का कारवाहि में ठीक है एक तेहाई सदस्तों का दो साल में, ठीक है, संसत तीन, अनचेत कथन ए है, अनचेत 368 के अंतरगर संसत सम्मिधान के किसी भी भाग में संसुदन कर सकता है, कारणार संसत भारत की जनता द्वारा निर्वाची जो चितम विधाई संसता है, ये आर दोन सही है, आर एका सही प् संसत के दो सत्रों के बीच अधिकारी अंतराल होना चाहिए 6 महीने का, भारत की सम्मिधान में कतित है, राष्टपती संसत के किसी भी सदन का सदस नहीं होगा, और संसत राष्टपती और दो सदनों से मिलकर बनता है, याद कहने का मतलब है कि संसत में तीन वाग होते हैं, राष्टपती, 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 भारती संसत बनती है लोगसवा, राष्टपती से, संसत का अनन्य भाग नहीं है, और राष्टपती नहीं है, संसत के अधिकारियों में समलेत होते हैं, अध्यक्ष लोगसवा, अध्यक्ष ल विदान सभा की किसी सदस्त की सदस्ता तब समात समझी जाती है जब वह बिना सदन की सूचित किये कि अनुपस्तित रहे यानि कि साथ दिनों तक लापता रहे है ठीक है सरपिथम एक संसत विदायक को इस आधार पर सदस्ता से आयोगोशित किया है कि वह सदन की अनुपस्ति के बिना उसकी साथ लगातर बैट को में अनुपस्तित रहा रासवा का संसत की सदस्तों के विशेज अधिकार और उनुपतियों उससे को निर्धारित करता है आर्टिकल 105 किसी मंत्री के विरूद विशेज अधिकार प्रिस्ता उठाया जा सकता है जब होया है किसी मामले के तत्तों को रोपता या फिर तत्तों का विगड़ा हुआ बढ़न जीता हूँ लोकसभा और रासभा दोनों की निर्वाचन में मद्दान कादिकार है राजबिधान मंद कि निर्वाचिस सदसों को सही कतर है किसी मनोनी सदस के मंत्रीपत के लिए निव्कती पर सम्मीधाने बढ़ना नहीं है कोई भी बन सकता है मनोनीद भी बन सकता है ठीकार संखिये संसद राजसूची की विषय पर भी कानून बना सकती है अंतराष्टी समझोतों को प्रभावी बनाने तो संबंदित राजी की सहमती से राज में राज्ट्रपती सासन लागू होनी की आउस्था में राष्टी हित में जब राजसभा दोते हाई वह मसें इस पिस् अंतराष्टी संदियों को भारत के किसी भाग या संपूर भारत में लागू करने के संसत कोई भी कानून बना सकती है बिना किसी राजी की सहमती से आप सोची बनना तो आप सोचे कि कोई नियम कानून लाना है किसी से हमें समझोता करना है किसी विदेश से और कंपनी लगा करती है। संख़भ, धर विद्ययक को अंगिकार करा लिगी जो एक वालुग सबगारा फारित किया जा चुक हो। किंतु राश्वद्वा न्याम संसोधित किया अजहें, वह सि parked िकूया ऑदि . सदन काहँ लिधियाक सदन के किसी भी सदस को लोख सकता है e और अन किसी सदस को गोलने दे सकता है, यह गजातना ही, बैठ जाना, सुनि काल सनसदीया वभास्था की देन है, भारत की, लोग सभा में बारई से एकका समय आपका गज्चार सी सुनिकाल कहलाता है, लोग सभा में सुनिकाल की आउती, अधेक से अधेक हो सकती है, एक गांट प्रभावी बनाने ही तुछ संसद राजसूची के विशाय पर कानून बना सकती है अंशे 253 के अंतरगत धन विदेयक लोकसवा में पुरा इस्थापित किया जाता है सही है लोकसवा द्वारा पारित धन विदेयक राजसवा द्वारा भी पारित माल लिया जाएगा यदि राजसवा द्वारा उस पर कोई द्वारा भी नहीं की गई हो 14 दिनों तक ठीवी 14 दिनों के बाद विदेयक वारित माल लिया जाता है राजसवा को धन विदेयक रापत होने की बाद इसे लोकसरपा को वापस किये जाने है चाहिए 14 दिनों के अंदर एक तरह से आपके, मान लीजेए कि हमारे बापा या आपके बापा कोई भी Պचे partir कि बेटा आपको इस पर बात करनी है, एक काम करना है या ने, आपको 2-4 दन का time दे, और आप उसमें ना बोलें तब ही वो काम होना है句 और हाँ बोलें तब भी वो काम करना है, अगर हो सकता है कि तुम्हारे पिता जी को अच्छा लगेगी, हाँ बेटा अच्छा सनाय दे रहा है, तो मान सकते हैं, लेकिन ऐसा नहीं कि बात दिकारी हूं पापा, ठीक है, ऐसी तरह है, अगर चारत-पात दिन में आप जबाब न संसत की दोनों सदरों का सयुक्त अधिवेशन आवजित होता है, एक ऐसे बिद्यक पर विचार करने और उसे फारिद करने के लिए, जिस पर दोनों सदरों में बंद भीध हो, ठीक है, और संसत की दोनों सदरों की सयुक्त बैटक अनुचेद 108 में सुई के थे, सही है, संसत क Camb Zahlen की दूसरी संसत लिए अखिर संसत की दोनों सद्राइब की और फुष्स पारत कुंप च्छ करने के लिए बिकस अहिए भार्ती संसत की दौनों सद्राइब की संस्ध की सेब्योति पारत करने की सिस्मने के रोख सही बांटि विथेतला से ज्स Qаюbooks सदस्यार में राश्टवा में लम्बित कोई बिद्ययक जिसे लोकसवा नहीं किया है लोकसवा के विक्तन पर विवुगत नहीं होगा सफी कथन है जबकि राश्थपती की नियवाचनमें सदस्यां के दूरों डोनों की सदस यानि कि कहना का मतलब एक विधायक, राजसभा की सदस, लोगसभा की सदस. कौन सदस भाग लेते हैं? जो निर्वाचित हैं. मनोनी सदस भाग नहीं लेते हैं. लेकिन उपर आश्टपती के चुनाव में देखेंगे, तो सदनों के लोगसभा, राजसभा की दोनों सदन निदी पर भारत नहीं है भारत की संचेत निदी से लिया जाने वाला अनिवार ब्याइब भार नहीं है भारत की संचेत निदी पर भारत नहीं है भारत की संचेत निदी से निदी निकालने के लिए अनुदन अनिवार है यह भारत की संसद्वारा आकस्मिक निधी को राष्टपती ब्या कर सकते हैं संसदिय स्विक्ति से करों और सरकार करों और सरकारी कामकाज की निर्वार में हुई अन प्राप्तियों से संधिय सरकार को प्राप्त हुआ समुचा राजस जमा होता है भारत की संचित निधी में समिधान के धन विधियक को परिवासित किया गया है अन्चे देख सो दस के अंतरगत कोई विधियक धन विधियक है या नहीं इसका नेड़े करता है लोकसभा अध्यक्च ठीक है कौन करता है लोकसभा अध्यक्च बताएगे कि कौन विधियक धन विधियक है और कौन नहीं है धन विद्यक के बारे में सही है, लोकसभा के अद्धिक चैनिर निड़य करने के लिए अंतिपरादीकारी है कि कोई बिन धन विद्यक है या नहीं, लोकसभा दवारी पारित किसी धन विद्यक का राजसभा दवारी चौदे दिन के अंदर लोटाया जाना और विचारा भेज जाना आवस सकते हैं, राज्ट्पती किसी धन विद्यक को लोगसभा में पुनरविचार के लिए नहीं लोटा सकता है, ठीक है? सभी किसी धन विद्यक को पारिद करना होता है, राज्ट्पती के मामले में राज्ट्पती हीन है, लोगसभा इन सिफारिशों के मानने के लिए बाद्कारी नहीं है, बे विषाए जिने धन विदेयक के उपण में संब्याय किया गया है दिनक्षे संब्लित उपन संचित संधित निदी और आकत्मक्त वभ्रमथों संब्लित आते हो लह से नहीं है और अनुचित यानि की आर्टिकल 110 में बी निर्जिष्ट कोई विषय उसमें समलित नहीं है तो उसे संसत की किसी भी सदर में प्यारम किया जा सकता है बजट पर संसत की नियंतर्ण के विषय में सही है बजट की निर्माड में संसत का कोई हाथ नहीं होता है संसत्कु राष्टपती की सिफारिश के बिना कोई कर आये आरूपित करने की सक्ति प्राप्त नहीं है। संसत्क बित्य विद्यक का पिस्तुत किया जाना ये सबी चारों। संगिये बजट की तेयारी और उससे संसत्क में पेश करने के लिए उत्तरदाई है आर्थिक कार्योगिन, कार्विभाग, आर्थिक कार्विभाग। यह बार्षिक संगिये बजट लोगसभा दवारां पारित नहीं होता है। तो पेदान मंत्री अपनी मंत्री परिशाद का त्यारपत पेश कर देता है। ब्यक्ति दवारा देव, धन, धन, रासी, समिधान दवारा सीमित कर दी गई है। ब्यापार ब्योक्साय और बिर्थी कर के लिए। आर्थिक सर्विक्षन पिती बर्षijaण संगिये जाते हैं, आगामी बर्ष के बजट के पिस्तूती करण के पूर। और आर्थिर्स वर्विक्षन हमेसा पुराने साल के रहेंगे हैं और याद रखी बजट हमेसा अंगले साल के लिए रखाजाता है आने वाले। लेखा अनुदान संग सरकार को अनुवानित करता है निश्चित अउदी के लिए भारती संचित नेधी से दन निकालने के लिए। संसद में लेखा के लिए बोट आवस्यक है जब सामान बजट के समय सीमा के अंदर पारेत होने की आसा नहीं होती है। लेखानुवादन और अन्मूदन और अंतरिम बजट के बीच अंतर है लेखानुदन सरकार के बजट के ब्याय पक्षे मात्र से समझ्द होता है जबकि अंतरिम बजट में ब्याय और आवर्ती दोनों समलेत होते हैं ब्याय कार्मान भारतीय संसद के समख्च रखा जाता है अनुरों रोत सरकात वहारा बित्त विधयक संसद में पेञाता है लोकसवान। सामान विद्धिये विद्धायन में चैनल समले थें, बजट का पिस्तुती करने, बजट परचर्चा, बीनियोग विद्धियक को पारिद करना और विद्धियक को पारिद करना है, ये चारों आपके हैं संसद में विधायन पिस्ताओं की पहली पहल करने से पहले भारत के राश्टवती की पूरग पूर्व सुईकिती आवस्थत होती है एक नवीन राजी की गठन से समंदी विध्यक को एक कराधन विध्यक जिसमें राज्यों का नहित हो राज्यों की सिमाओं में फिर्द वदल करने संबंदी विद्यक और धन विद्यक इनको एक तरह से विद्यक को संसद में लाने से पहले आपको राष्ट्वत्ती की सुईकिती लेनी चाहिए पूरू सुईकिती, ठीक है? संदरवी संबंद संगीय बजट से कटोती विस्ताओं, पालिया मेंट द्वारा 1989 में निर्वीद कानून के अनसार एक डांगरेक के गवैस होने की कानूनी आई हुए 18 वर्स, आप जानते हैं 18 वर्स के आप हो जाते हैं तो बोट दैने के अधिकार भी आपको मिल जाता है, ठ पार्ती राजनीती के संदर में कतन सही है, राष्ट्रिय विकास परिषद में केंद्रिय वित्त मंत्री और सभी राज्यों के मुख मंत्री होते हैं, बिल्कुर सही है, संसत की एक सबसे बड़ी संसदी संती है, प्राकलन संती, प्राकलन संती के सदसों का कारकाल होता है एक साल का एक वर्सा सारवजिनिक बैपर संसदिये नेंतन का अंग नहीं है भारत का नेंतक एवं महाले का परिक्षड संसद की इस्थाही सम्ती के सदस्वों को लोकसवा एवं प्राजसवा से लिया जाता है क्रमसा दो और एक के अनबात में ध्यानाकरसन सूचना के पुराधान क्तियो में इस्त्खर पिस्ताओ लाने का उति से सारजनिक मथ की मिष्चित अत्यावन से मुद्य परभिस कर ने ही दूँँ संग सरकार की संदर्व में सही कतन है हर एक मंत्रालाई कुपधान मंत्री की सलाय पर भारत के राश्पती द्वारा किसी मंत्री कुपधान किया चाहता है भारतिय संसत का सचिबाला है सरकार के से सुतंद। भारतिय संसत की संत्रवूता की तीवंदी थे नियायक समीच्छासिक। भारतिय संसत का स्वड जैंती समारो मरायक गया था 13-5 यानि कि 13 मईई 2002 मैं। वह कौन राष्टबादी नेता था जो 1925 में केंद्रिय विधाय सभा का अध्यक्छ स्पीकर चुना गया था तो बिठल भाई पटल को अंग्रेजों की समय की बात है तो याद रखिए कई बार पूंच लेते हैं। सही कतन है, लोकलका सम्ती का अध्यक्छ द्वारा निर्ब्क जाता है, जो लोक लेखा सम्ती का अध्यक्छ चुबता है उसे लोकसबा या चुनथा इसपीकर सही कतन है, nella जिए क्या है था नेता है , लोकलेखा और तथा सार्गिनिक उत्त्रियों सनवती सम्तियों released लोग fills B केवल लोगसभा से ही लिये जाते हैं बिल्कुस हहिए, संसधीय कार मंत्राले कुछ में कुल मिलाकर संसधीय कार्यों की मंत्री मंटली शंती की निधिशन में काय करता है, विविन मंत्राले उनमें भारस सरकार द्वारा गटे शंतियों परिशनों और मंधलों इczy आयोगों सवाजेन के लेखा अपनी आक्या पिस्तूत करती है संसत को लोक लेखा पिस्तूत करती है लोक सबा पीथा ड मतलदक हो verti लोक लेखा सम्ती के सदस्व में होते हैं 22 जिन में से आप देखेंगे 15 लोक सभासे और साध्र राज सभासे लोक लेखा की संसदी सम्ती सरकार की पीनियों तथा बित्य लेखाओं की जाच करती है भारत के उनेंद्रिक महलेखा परिप्च्छ की रेपोर्ट की जाच करती है दोनों कथन आपके बिल्कुल सही है सही समलिल पिकार है लोक लेखा सम्ती बित्य सम्ती याक्ष्ट सम्ती यह आपकी कारकारी सम्ती इस्टो बाजार इसकेम्स सहुत सम्ती तदर्स सम्ती विभागीय सम्तिया इस्टेंडेंट सम्ती तो राज सभा की सदस्वों को संब्द नहीं किया जाता है, estimates committee में, प्राकलन सम्ती गठित की जाती है लोगसभा की सदस्म से, यानि कि इसमें भी आप देखेंगी कि रासभा सदस नहीं लिये जाते हैं, भारती संसत की वितिये का सम्ती आये, सारुजनिक लेखा सम्ती, प्राकलन सम्ती, सारुजनिक और करम सम्ती, स संसदिये सम्ती गठित की गई है, सारुजनिक उद्द्द्रिमों के बारे में, सरकारी अस्वासन के बारे में, और आकलनों के बारे में, टूजी स्पेक्टरम उद्दे की जाज करने के लिए बनाई गई, सहिफ्त संसदी सम्ती में सामिल थे 20 सदस लोगसभा से और 10 सदस तोजी स्पेक्ट्रम कार्णी की जाज करने हिंतू बने संसद की सभ्त संती के अध्यक्ष से पीसी चापू इस नाम को याद रखना पीसी चापू बारतिय संसद पिसासन पर्नियंतन करती है संसदी संसदी संतियों के मात्यम से संसद खाद मिलावट निवारं अधिनियं पिथमबाल लागू गए था उननी सो चंग्मन में सभी दन्यने अपरादें संगी तथ संचिप विचारणियाद सेवेल अधियास अनक्षान अधिनियम 1905 के अंतरगत अपराद का विचारन किया जाता है पिथम सेडी निया एक मजिस्टिक द्वारा आपको मालू होगा कि इस तरह के कुष्टेंस आपके जो अधिनियम थे एक्ट थे इसे MPPSC में बहुत कुष्चिन्स आते थे लेकिन आप देखिए 2019 सकाए हैं अब देखिए 2020 में सलेवर्ष चैनल हो गया था अभी तक वेपर नहीं होगा और होगा आंगे तो देखें देखा जाएगा किस तरह से लेकिन हाँ संगत्रन जुड़ चुके हैं जो नया कमी नहीं है बहुत पड़ चुकी है कितना बहुत बहुत जानते हैं ठीकर ऑने सेवेल अदिकास अरक्षन दिनियम का विस्तार संपूर,बहरत में है सिवल लग्या सरक्षण अदिनियम 1955 के अंदर गत कंपणियों द्वारा अपरात किये जाने की दिस्ता में उत्तरदाई होता है नेदेशक प्रमन्न सचिव याद रखे अब तो सभी आप जानते हैं कि पूरे भारत में कोई भी अदिनियम आता है पूरे भारत में लागूगा क्योंकि आप देखते थे जम्हू कस्मीर को जो विसेश राज का दज्या में लागूगा था उसे खतम कर दिया गया अब वो सभी प्रावभाण यहां भी लागूगों गोओंगे जम्हू कस्मीर में लद्दाग में जो अन भारत में हुंते हैं पूरे भारत में ठीक है गहरेलू हिंसा से महलाओं की सुरक्षा अधिनियम लागूगा 26 अक्टूबर 2006 क्या हुआ था गहरेलू हिंसा से महलाओं की सुरक्षा अधिनियम लागूगा था सामाधिक अधिनियम, Entry Dobry Act, Protection of Civil Rights, Prevision of Immorate Traffic Act बार्टी विधान की प्रादाउन एक अंतरगत, और भोक्ताओं के अधिकारों इसे अधिकारों के संदर्म में तङव कथन है, और भोक्ताओं को खादकी जाच करने क लिए नमूने लेने का अधिकार और वोगता की मित्ति हो जाने पर उसका बैदाने कुत्तर अधिकार है उसकी ओर से उब्वोग मंच में सिकाय दर्श कर सकता है ठीक है दोनों आपके सही है क्रेमीनल ट्राइब सेक्टर सरपितम अधीनियमित हुआ उन 1871 में अंग्रेज जों के समय अनुसूचित जाती और अनुसूचित जन जाती अत्याचा ने वारन अधिनियम 1989 प्रवित हुआ 30 जन्वरी 1990 इनके बारे में भी आपका विस्ताल से पढ़ा हुआ है हम लोगों ने ठीक है तो उन्हें भी आप लोग जाकर देख सकते हैं MP स्पेसल में आप लोगों का कवर कर अनुसूचित जाती और अनुसूचित जन जाती अत्याचा ने वारन अधिनियम 1989 के देशों को किरियान बर्ट करने के लिए नियम बनाने की सकतिया प्राप्ते कैन्द सरकार्खू हुआ उसे कैन्द सरकार को अनुसूची जाती और अनुसूची जनजाती अत्याचा निवारन अधिनियम 1989 के दिन किसी लोक सेवक द्वारा धारतीन के दिन अपराद किये जाने पर कम से कम दंड दिया जाएगा उसे कपराओ धने एक वर्स कम से कम ठीक है अपरादों का विचारन करने के लिए राज सरकार की सहमती से सत्य नियालय को विशेष नियालय बेनिर्देश्ट कर सकते हैं उच्च नियालय की मुखनियादिस कर सकते हैं उच्च नियालय की मुखनियादिस है अनुसूचित जाती और अनुसूचित जंग जाती अत्याचार निवारन अधिनियम 1989 के अंतरगत सामोहिक जुर्बना अधिरोपित और वसूल करने की सकती है राज सरकार को अनुसूचित जाती और अनुसूचित जन जाती अत्याचार निवारन अधियम 1989 के दिन अफराद अभियोजन में नियालाया धारित उपधारित कर सकता है दोस पिरण सामान आसे और सामान उद्देश इन सब को ठेक है आगे है अनुसूचित जाती और अनुसूचित जन जाती अधिनियम 1989 की भारती दन सहिता की कतीपड वो बंदों का लागो होना वो बंदे थे धाराच्छे में इसमें धाराच्छे में अनुसूचित जाती और अनुसूचित जन जाती अत्याचार निवारान अधिनियम 1989 के द कि बोर्ट बैंक के लिए सरकार कहीं किसी भी अत्तक जा सकती है ठीकर आजकल के नहीं था अनुची जाती और अनुची जनजाती अनुची जनजाती अत्याचान नहवारण अधिनियम मillित के दीन किये गए अपराद के अनुवीसर यहाद रहाद हिसे पुलिश अधिकारी द्वारण कीया जाएगा जो रेंक से कम ना हो उप अधिक चट बेश सक्तियां जने अनुसूचित जाती और अनुसूचित जन जाती अत्याचा ने बारन अधिनियम के दिन बिलिटिस विसेश नियाले को दी गई है एक इसी अपराद के दो सिद्ध अभियुक्त की संपत्ति का समयाण और ऐसे विक्ति को किसी चेत से अटाना जिसके द्वारा अपराद किये जाने की संभावना हो ऐसे विक्ति की माप और कोटो लेना जिसके द्वारा अपराद किये जाने की संभावना हो अनुसुचित जाती और अनुसुचित जन जाती अत्याचार ने वारन अधिनियम 1989 के दिन विसेश नियाले सकती का प्रेवग नहीं कर सकता है सामुहिक जुर्वाना अरोफित करने का करने के लिए सेंसर्य निया प्रिसे णुवं में aut sustальный करने की फेरोजन है सीदि अनुसी चाही और अनुसी जांजाती नियम 195 इस तरी सतता और मॉनिट्रे ठम्ती के गठन का उबंद किया गया है धारा 17 कि थे धारा 17 कि थे ठीक है याद रखिए क्या क्या याद रखें कही हो सब सरकार ने अनुसूची छित्रों में पंचायद विस्तार अधिनियम को 1996 में अधिन निमित किया और उसके उद्देसों की रूम में अभी ग्याद भी किया सौसासन पिदान करना पारंपरिक अधिकारों को माननता देना जन जाती ये लोगों को 160 से मुक्त कराना संसर के सौचना अधिकार अधिनियम को भारत के राष्पती की सोईगिती पराप्त हुई थी पंद्रह जून 2005 को इसके तहते आप सौचना मांग सकते हैं लेकिन आप देखते हैं कि कमी लोग इसका उपयोग करते हैं आपको अधिकार देदिये गए आपको कुछ भी लाकर देदिया जाए जब आपको उसके पदी जागरूप नहीं रहेंगी तो आपका क्या मतलब है सौचना का अधिकार के सम्द्ध में सही है एक विदिक अधिकार है सौचना अधिकार अधिनियम पारित हुआ था 2005 में है बिल्कुप सही है इसे वांचित पर फिवाव उत्वन करने के लिए अभी मीलों तक यात्रा कर नहीं है ए और अर्रण हम उनुंह सही लेकर आर एक ही सही व्यांख्या नहीं करता है रहता है कि आपके डिक्स से इ सर्कारे चल रही है नौकरीव वेतन है तो कम से कम जो इत्र Group चुक्ड लाई है बहुत आपके पैसे से चल रही है तो आपका अधिकार ए है कि हमांग की आधि में को अध्कूर फैसले में कहा है कि ITI अभी तक को सूचना के अधिकार के अंतर सूचना मांगने का कारण अवस्य बताना चाहिए, मद्रा सूचने अलेने अनुसुच जन जाती हो जन जात अन पारंपरिक बनवासी बन अधिकारी अधिकारों की मानता दिनियम 2006 के अंधिन बेक्तिकत या समुदायक बन अधिकारों और अतवाद दोनों की स्विक्रिक्ति एवं विस्तार किर्नेधारन की विक्रिया को प्यारम करने के लिए प्राधिकारी होगा ग्राम सभा राख्टी हरित नियाधिकरन अधिनियम 2010 भारती समिदान के प्राधान के अनुरूप पर अधिनियम हुए थे स्वास्त परयावाण के अधिकार के अनुरूप जो अनुचेत 21 के अंतरगत जीवन के अधिकार का अंगत माना जाते हैं भूप में अधिनियम 1894 की संदर में सत्त कथन है इसको बैटे सास को ने बनाया था यह भारत की संसत के एक अन अधिनियम दौरा पिती इस्थापित किया जा चुका है इसका किरियानमन बेवादित हो गया था ड़्यदाने लिके संदर लेकिन अभी आपने देखा है कि बढ़ चुके है कितने आपके 34 के करीब हो चुके हैं जिसमेंसे आप देखेंगे कि एक तो आपका मुखने नियाज जीस हो गया और बाकी जिस समय आप लोग पेपर दे रहे हो उस समय क्या किया करिएगा कि देख लिया करिएगा क्या है कि उस समय की पूँचे जाएगे क्या होगे कुश्चन्स पूँच ले जाएगे 34 कि इसलिए बोला हूँ कि आप देखेंगे कि इसमें एक तो मुखने आदिस हो गया और 33 आपकी अनने आदिस हो गया अभी बात कर रहा हूँ 2020 में आपके बढ़ते रहेंगे ननने आदिस हो चुके हैं सरवच नयालय की इस्ता मना हुई थी भारती समीधान के द्वारा सही कथन है सरवच नयालय का कथन 1950 में था बEMAगर सरवच नयालय के डेश की उच्छिताम अदालत है जिसमें अपील की जाती है यह भी तकि सही है कि सर्वश नेयालै कोड मार्सल के साथ एंक किसी भी उच्छ नेय्मयालाय अदाल्तों की संभाई कर सकता है। भारत के उच्छ नेयालै के नीदीसों कि संख्या में बिट्टी यानि कि बढ़ाने की सकती कि से के पास है संस्द के पास। सर्वूच न्यालय का न्यादीश अपना पत्यास सकता है, किसे देख सकता है, राश्टपती को लेकर, ठीक है? सर्वोच न्यालय की न्यादीश के भारत की राश्टपती द्वारा हटाया जा सकते हैं, संसद में महावियुक पिस्ताव पारित होने से, सरवच न्यालय में सेवनवित की आयूपिनी है 65 वर्स, उचितम न्यालय की न्यादीसों का बेतन नेदारन किया जाता है संसद द्वारा, भारत की उचितम न्यालय की स्वायत्तागी रक्चाहितू प्रावधान है, एक उचि सरवच न्यालय के न्यादीस वकालत कर सकते हैं, किसी भी न्यालय में नहीं है, बाहरत की सरवच न्यालय के कारवाहक मुख न्यादीस की न्युकती करता है राष्टपती, सरवच न्यालय की न्यादीसों की न्युकती की जाती है राष्टपती के द्वारा, सरवच न्याल बारती समिधान में तदत नियादीसों की नियुकती का प्रावद होने सर्वोच नियालय में सर्वोच नियालय की उस मंडल को जो सर्वोच नियालय के जजों की नियुकती की अनुसंसा से संबंदित है में सरोच नयालय के मुख नयादीस के तरिक कुछ अन्यवरिष्ट नयादीस होते हैं ऐसे नयादीस जो इस मंडल के सदस होते हैं की संख्या है 4-4 उच्छतम नयालय में सर्मिधान के नेरवाचन से संबंदित मामलों की सुनवाई करने के लिए के नियाजिसों के संक्या कम से कम कितनी हो नी चाहिए। 5. केंद वाराज के बीच, नहीं होने वाले विबादों के नेडाय कनने की भारत की उच्तम न्यालए की सकतीा आती हैं २ onu जइकारता के अंदगार्थ उच्छितम नियाले की आरंबिक अधिकारत्ता में आता है 12 सरकार तथा एक या अधिक राज्जों के बीच का बिवाद दो या दो या अधिक राज्जों के बीच का बिवाद वो शितम नियाले द्वारा आज तक दूसरी सबसे बड़ी खंड़ पीट इस case में बनी थी दूसरी पहली आप देखते हैं केसबानंद भारती में फिर गोलगनाथ case में 11 और केसबानंद भारती में आप देखते थे कि कितना 13 व्शितम नियाले ने समिधान के मूलडाची क किसद्धान पी थिपाधित कि एसबानंद भारती बात में एक बात और आप को बता दून क्र में कि व्युस्ता, उसका नौने में JEIN-जाना जाती है, छै क् go instances tutti जाती है, 11 पो लिजिए आती है, तो आप बता दूं कि जैसे आप सोची इच्छा ले लूँ, तो आप क्या करेंगे तीन एक पक्छ में आ गया, तीन दूसरे पक्छ में, उसका नेड़े का निकला, तो कब से कम आप साथ लेंगे तो कम से कम किसी भी हां पक्ष में भी तीन रहेंगे या चाथ रहेंगे तो दूसरे में तीन तो कब से कम नेड़य का कोई निसकास पो निकलेगा इसलिए लिया जाता है याद रखी आप लोग इतनी सी बात उच्चितम नियालाय ने यह घोष्णा व्यक्त की कि मूल अदिकार व्यक्ति को जैसा उसे सबसे अच्छा लगे उस तरह अपनी जिन्दगी कि रोप रेखा तैयार करने के लिए सक्चम बनाते हैं यह कहा था गोलपनाद बनाम इस्टेट और पंजाब बाद में इस केस में क इंद्राग साहिनी बाद अन पिछड़ा वर्ट के लिए चिकनी परत यानि की क्रीमी लिया ठीक है यह बिल्कुत सही है इंद्राग साहिनी से संबंदी था विसाखा वाद अपने कारश्थाल पर योन उत्पीडन से कामकारी महलाओं का सरक्षड यह भी सही है मैं का गंदी की बात अनुछे 14, 19 और 21 परस पर अपवर्जी नहीं है ठीक है यह सभी तीनों आपके सही सुम लेते हैं इस तरह के केस कई बार कुछ लेते हैं ठीक है सम्मिधानी विवाद में सर्वोच नियाले की अपीलियर 16 दिकार से संबंदित है अनुछे 134 से कुमिला कर अनुछे 13 32 पर कुपलना सभी विवाद सर्वोच नियाले के पास लाये जा सकते हैं अपीलिए 6 दिकार की अंतरगत सर्वोच नियाले के समन्द में तनी यह मूल अपिलिये और परामर्स सम्मंदी चेता दिकार रखता है। कौन सरवोच नहार है। भारत में सुधारात्मक्त याज का उच्तम नियालय में दाखिल की जा सकती है। तो अनुचेद 142 के इंतरगत। उच्तम नियालय को उसके द्वारण दिये गए नेड़े अत्वा आदिश की पुनरव विलोकन येतु अधिकेत करता है। Article 137 अनुचेद 137 नियाएक पुनरव विलोकन कार्थ यह है कि सरवोच नहार राज के किसी भी कानून को अभियत घूसित कर सकता है। नियाएक पुनरव विलोकन पिछले थे भारत और यूएसी दोनों में। नियालय द्वारा संसत की कारवाईयों की जाज करना पित्ती बंदित किया गया है। अनुचेद 122 के अंतरगर। कोई भी समिधान संसुधन कानूनन भारतिय सरवोच नहालय द्वारा आ संमिधान इक गोशित किया जा सकता है। यदि वह इंग विदी की समक्ष समानता की अधिकार को भाग तीन से हटाकर संमिधान में अन्यंद कहीं रखता है। तो इस तरह का जो भी संसुधन हुआ होगा उसे रद्द किया जाएगा। आप कहते हैं कि एक तरह से अधिकारों का रख्चक कौन होता है। समिधान का रख्चक कौन होता है। तो उसका सुप्रेम कोड। भारती समिधान में नियाइक पुनर विलोकन का अधार है। विधी का सासन। समिधान के व्याख्या करने के अंतिम अधिकार है सर्वोच नियाले को। भारत के समिधान का वीरख्चक है भारत का उच्चतम नियाले। उच्चेतम न्यालय से कानूनी मामलों पर परामर्स लेनी का दिकार है राश्पती साहब को किसे प्रेशिडेंट साहब को राश्पती साहब को खेक है उसके बाद उच्चितम तथा उच्च नियाले के नियाजीसों की नियुकती तथा इस्थानाद्रण के लिए परामर्स पिक्रिया के समद्ध में राश्टिप पती ने उच्चितम नियाले को एक अभी दिविदन अभी देशन किया है खंड एक अंचेद 143 के इंतरग बिधाई सक्तियों की संगिये सूची में समाविष्ट किसी विषय के समंद्ध में भारत के उच्चितम नियाले की अधिकार छित को बढ़ाने का अधिकार दिया गया है किसे संसत को किसे संसत को भारत के सर्वुच नियाले का छेत अधिकार बढ़ाया जा सकता है संसत द्वारा बिधी बना कर ठीक है उच्छितम नियाले की प्रावर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर राश्ट्पती को परामस देता हैं तभी जब ये ऐसे परामसं के लिए कहते हैं राश्ट्पती जब कोई परामस मांँझे हैं के सिलाय मांँगे ये तभी भारती समिधान की अनुलंगनिया मुलिक धाचा घुसित किया है 32, 326, 227, 327, 327, भारती समिधान सर्वोच नियालय भारती नागरेकों के मौलिक अधिकारों की सुरक्षा करता है, आर्टीकल 32 के थे, टेक है, अन्छे 32 के थे, सर्वोच नियालय में नियाधीस, नियुक्त होते हैं, होने के लिए ब्यक्ति को कम से कम उच नियालय का होना चाहिए, दस साल, दस बर्स, मैं भारत के समिधान के पिती सच्चा विश्वास और सची निष्ठा रखूँगा, भारत की संप्रभूता अखंड़ता को बनाया रखूँगा, अपने परती के करतबों का निर्वान करूँगा, समिधान और कानून की रक्षा करूँग अधिकारों का प्रवर्तम, आप देखते हैं कि अगर आपकी अधिकारों का हनन हो रहा है, तो आर्टिकल 32 के तहता आप सुप्रीम कोट जा सकते हैं, और आर्टिकल 226 के तहता आप हाई कोट जा सकते हैं, ठीक है? देख के किसी भी न्याले में चल रहे वात को अन्यंत भीजने का अधिकार है सर्वोच न्याले के पार, हाली में उच्तम न्याले में प्रवासी 45 निर्धारी तदिनियम 1983 को समिधान के अधिकल के पावन कर्तब के उलगन पर आसमिधान इत्गोशित किया है, अनुशे 355 के सही कतने, न्यामूर्थी बियार किष्णा अयर भारतिय न्यायक सिवा में लोग के तियाचका के पिजनकों में से एक माने जाते हैं, विल्कुल सही है, भारत में समिधान की मूल सरजना यानि पुन्यारी धाचा के सिधान का सरोत है, न्यायक ब्याक्या, क्या है, न्यायक ब्याक्या, भारत का सबोच न्याला एक अभिलेक न्याला है, इसका मतलब क्या है, इसके सभी नेड़ायों का साच्यात्मक मूल होता है, और इस पर किसी भी न्याला में पिसंद नहीं लगाया जा सकता है, और एक तरह से एक कह सकते हैं कि आप अभिलेक न्याला यानि कि इसक सहुक्ति कि त्यहां की में पूंदरोगों के पूस्त होची तम नेले के नेयरे संबाई में करता है परनतु किसी अनस ताल पर सुनबाही कर सकता है राक्टपती की अनमोदन से एक तरह से खंड़ पीट बनाकर किया जा सकता है सब टीडी एस एडी के नेड़ेओं को चुनोती दी जा सकती है केवल सुप्रियम कोट में जनित याजका की सुर्वात की गी थी नियायक पहल द्वारत पी आई एल इसका मतलब क्या होता है पबलिक इंटरेस्ट लिट्टी गेशन एक बात और बताओं इसका फुल्फों भी याद रखना हो इसके बारे में जोगी है उसे याद रखना क्योंकि कई बार मैंने देखा ह बन चुके हैं से जनित याजका यानि की PIL पिस्तुत की जाती है उच नियालयों एवं सरवुच नियालयों दोनों में लोग हित बात मुकजमे की संकल्पुना का उद्गम देश है USA बारत में नियायक सक्कृर्टा संबंदित है जनित याजका से से सेप्टम्बर 2003 में निय नियालय की संपून कारवाही अंग्रेजी भासा में होगी बारती समिधान के लिए 348 के तरह ये कहा गया है उचितम नियालय ने पाया कि केंद्रिया निविल सर्रक साखा एक पिंजरा बात होता है कुविला अबंटन बोटाला बाद में एक और बात बतना वाबको बैसे आ कमसे कम छेत्री भासा या हिंदी होती तो कमसे कम लोग समझतू पाते हैं अब बात कर लेते हैं राजपाल के बारे में कुछ मत्पून तत जो पूछे जाने की संभावना है समीधान की मसोधिय में निरवाचित राजपालों के प्रावगानों की मूल इवजना को छोड़ दिया गया था क्योंकि इसका तात्पर है कि एक दूसरा निरवाचन निरवाचित राजपाल अपने को मुकमंत्री से बड़ा मानता और राजपाल को संसदी पिनाली के अदिन एकार करना बता तो आप इसलिए आप देखते हैं कि मनोनित किया जाता है इसे राष्टपती के द्वारा और राष्टपती के मामले में भी यही है यह अगर आप सुचिए कि जनता के द्वारा डारेक्ट चुने जाते राष्टपती तो पिधान मंत्री और राष्टपती में कई ऐसे भी मुद्दे रहते जिन पर एक तरह से ब्रोज चलता है तो मैन पाबर आपके मंकमंत्री को वर्खास करने के लिए भारत के राष्टपती के विचारार किसी विध्यक को अरक्षित करने के लिए विदाय का द्वारा पारित किसी विध्यक को उनाह विचार पुनर विचार ही तु वापस भेजने करने के लिए ए सही है चारों सही राजपाल राष्टप प्रावधन का अध्यक्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष पावर मिली भी थी विसेस राज्य का वो खतम कर दे गई है भारत के राज्य के राजपाल से समन्दित सही गतन है उसके आयों कम से कम 35 बास होने चाहिए कि हुआ है एक से अधिक राज्य का राज्य के लिए है याद रुखे इनका क्या होगा पेतन कौन देगा तो दोनों राज्य मिल राज्य पाल की समन्द में सही गतन है राजपल अपना पद ग्यान करने से रोल सबत लेगा या फितिय söyany करेगा राजपल उचन्याला के मुख न्यादीस या उसकी अनवस्तिती में सिष्ट ताम न्यादीस किस व्क्त सबत या फितियyang लेग करेगा सपत का पितिग्यान की विक्रिया भारती समिधान के अंशे 169 में देगरी है कहना का मतलब है कि सपत गहन करता है राजपाल उच्छ न्याले के मुख न्यादिस या उसके अनपस्तिती में कोई हुआ जो भी स्रेष्ट तम होगा न्यादिस उसके सामने कि राजपाल को पत की सपत गहन करवाता है उच्छ न्याले का मुख न्यादिस किसी भारती राजपाल से सम्मदित कत्न है वह भारत के राश्टपती द्वार इंडियाक्त होता है वह एक से अधिक राजजियों का राजपाल हो सकता है सामानता हुए फास बर्ष तक पद पर रहता है ठीक है तीनों सही है तो बारत की समिधार में राजपाल को उसके पद से अडाने ही तो कोई भी पिक्रिया अधिकतित नहीं है ठीक है जब एक ही बैक्ति को दो या अधिक राजपाल लिप्त किया जाता है तो उस राजपाल को संदे उखलब दिया और भत्ते होते हैं इसे उन राजपाल की बीच ऐसे अधित बात में आवंटित किया जाएगा जैसा कि राष्टपती आधिष द्वारा अउधारित करेगा और द राजपाल मंडल द्वारा फारित कती पर विद्येकों को भारत के राष्टपती की बिचार के लिए आरक्चित करना यह सभी पावर एक तरह से राजपाल को मिली हुई है इस पेसर किसी राजपाल की राजपाल द्वारा जारी और ओर्डिनेंस का अनुद्धन होना किसी राजपाल की निवक्तिक समिधान के अंचे के तहत होती है 155 के तहत है राजपाल की संदर में कतन सत्थ है वह राजपाल की विधाय का कंद होता है वह राजपाल की नियादीसों की निवक्ति नहीं करता है बिलकुल है उसके पास आपातकालीन सक्तिया नहीं होती है इ राश्टपती पर महावियुक चलाया जा सकता है और राजपालों को आसम्मिदानी केट्तों के करने पर पद यांसे पद से अटाया जा सकता है A और R दोनों सही है आर एक ही सही ब्याक्या नहीं करता है राजपाल की वेतनों बत्ते दिये जाते हैं Consolated Fund of State से राजपाल उतरदाई होता है राश्टपती के पिती भारत के राश्टपती की इक्षा तक ही पद पर बने रह सकता है राश्पाल राश्टपती जब चाहे हटा सकता है कि भारत की समिदान में अभियोग चलाने का प्रावधन नहीं है राजपाल की विरोद सुतंद भारत के किसी राजजी की सरविथम महिला राशपाल बनी थी सरोज नी नायडू इस बात को भी याद रुखना यानि कि कहने अंलाव है कि आप कहेंगे कि सबसे पहली महिला र राजपाल थी एक थी पदम जा नायडू पिती वर्स तेरह फरवरी को महिला दिवर्स मनाय जाता है सरोजी नायडू की समिधी में राजिस्थान के राजपाल जन्हें बरकास्त किया गया था रग कुल तिलक थे ठीक है एक तरह से आप कहते हैं ना कि यह केंद सरकार की मु करती है क्योंकि राजपती नेट करेंगे राजपती कौन बनेगा जिसकी केंद में सर्ता यानि की बहुमत हो जिसके पास समझें आप देखते हैं अभी जो आपके रामनात को बंदे इस किस पाइटी के तरह से है भली इन देखे डारेक्ट ना कहा जाए लेकिन इंडारेक् यानि की बीजेपी सहयोगी उने इने बनाया है कि अगर मीरा बाई मीरा कुमार जीच जाती है तो वह आपके यूपी एस है राज बिधान मंदल मुख मंदिर भी से सम्मधित कथन सही है वह राजपाल द्वारा उपचारिक निवकतिक पाता है वह बिधान सभा में बहुमत में बहुत से कारकों पर निर्वार करता है सभी ये तीनों सही है भारती समीधान के वह राजपाल बिधान सभा और विधान परिशत जाहिसका अस्तित है ठीक है भारत में राजपाल पालिकाओं का उच्छी सधन है यह बिधान पालिका परिशत बिधान परिशत किसी साधान बिधायक को रोग सकती है चार चार माहे के लिए ठीक है है लेकर हर राजमें आप देखेंगी विधान परिशत नहीं होती है कई राजम में आप देखेंगी विधान सभा केबल होती है ठीक है और राजिव पद convicted किया जा सकता है तो वॉ आप देखतेए के इन्द में मनी विल याली की धन बिधयATT तो आरा देखते स्थापिन नहीं किया जा सकता है बगए राजपाल की अनुमतिगे एक तरह से आप कहिए कि राजपाल की तुल्ला आप राश्टपती से कर सकते हैं तो राजज सभा की तुल्ला आप विधान परिशत से कर सकते हैं और विधान सभा की तुल्ला आप लोग सभा से कह सकते हैं राजी विधान परिशत का प्रावधान भारती समिधान में रखा गया है, अनुशेद 171 के अंतरगर। राजी में दूसरी सदन की स्थापना या उसे रद करने से संबन्दित सही विधी है, संबन्दित राजी की विधान सभाद, द्वारा पूर्र मोमश्थ से पारित विस्ताओ, संसद से पारित विधी द्वारा ठेकें, किसी राज में विधान करिचत की स्थापना और समाप्ति की जा सकती है। राजबिधान सभा के तत्यों संबंदी संकल पारिद करने पर संसद ऐसा काम करती है उत्तर प्रदेश की विधार परिषद में राजपाल द्वारा मनुनीत किया जाता है कुल सदस्नों का एक बट्टे च्छे इनको भंग नहीं किया जा सकता है परंतु समाप्त किया जा सकता है राजबिधान परिषदों को एक कुश्चन साब का बंद चुका है कई बार आपका सेविल सर्विस प्रेलम से मैं भी पूंच लिया गया है एस्टेट पीसीयस मैं है कि इन में से देदेगा कि इन में से समाप्त किया जा सकता है लेकिन भंग नहीं किया जा सकता है तो आप देखेंगी राजसभा देदेगा आपको कह देगा राजसभा बिधान सभा और विधान परिषद तो याद रखिए विधान परिषद को राजसवा गुभी भंग नहीं कियाजा सकता है ठीक है ओना ही भंग भी नहीं किया जासकता है एक तेयाई सदर्स आप देखते हैं कि दो साल में निपक्तagen रहती है यानि कि ऒंग करकल कहता हूध होतारता है इस्था इस सदन अपकर लेकिन विधान परिशाथ को आप कि यहां आप तक बिधान परिश्द नहीं है या फिर समिधान संप्तम संप्तम यानि कि साथवे संसुदन अधिनियम 1956 में उसके लिए उबन्द है मद्ध्यदेश की बात करा हूं राज बिधान परिश्द के बिशय में सही है या एक इस्थाही सतन है या भंग नहीं किया जा सकता है इत्ती दूसरे वर्स इसके एक वर्टित तीन सदस सेवानवित हो जाते हैं इसके सदसो ककारकल 6 वर्स होता है यह बिलकुश सभी सकतना के सही है भारती समिदान में राज की बिधान सभाओं के निर्वाचन का पराउधान पिश्टो थे अनुचीद 170 में अनुचीद 170 के उस पराउधान का अपवध है जिसमें कहा गया है कि एक राजी की बिधान सभा के गटन में 60 से कम सदस नहीं होंगे सिक्के में सिक्के में आप 60 से कम देखते हैं भारत की किस राजी की विधान सभा में अधिकतव सदर सोख सकते हैं 500 राज की विधान सभा की निर्वाचन का संचाल ने करता है भारत का निर्वाचन आयो विधान सभा की सरवादिक सदर संक्या है उत्तर प्रदेश में, 403, ठीक है, उत्तर प्रदेश में, लोकसभा में भी आप देखेंगे, सबसे जान्द संक्या आपको यहीं उत्तर प्रदेश में देखने को मिलेगी, 80, और राजसभा में भी 31 से यानि के सबसे जान्द देखने को मिलेगी, ठीक है, तीनों मामले में, बिदान सभा के सदस्वों के लिए नियुक्तम आयो बिदित की गई है ए 25 वर्ष यदि किसी राज की बिदान सभा का अध्यक्ष स्पीकर पत त्याग न चाहिए तो उसे अपना त्याग पत दिना चाहिए उपाद्यक्ष को आप देखते हैं न लोग सभा द्यक्ष को लोग स मानता है बिदान सभा के विक्टन के बाद भी उसका अध्यक्ष स्पीकर पत पर बना रहता है बिदान सभा के विक्टन के बाद गखित बिदान सभा की पहली बैटक के ठीक पूर्ट तर जब तक कि नहीं बिदान सभा गखित नहीं हो जाती है बिना बिदान सभा का तो राज सरकार के मंत्रियों के बेतन भत्तों का निधारन किया जाता है राज विधान सभाद्वारा, राज की विधान सभा की सत्तावसान का अदेश दिया जाता है राजपाल द्वारा, सही कताने कोई व्यक्ति किसी राजी की विधान सभा के किसी स्थान को भरने के लिए चुने जाने के लिए आहत नहीं होगा यदि उसकी आयू 25 बर्ष से कम है ठीक है तो आपको कम से गम अगर विदायक बना है तो 25 साल उम्म होनी चाहिए बारत में एक बात राज जहार सामान कॉमन सिविल कोड लागू है यह है गवाद। 1956 में पुनरगटित इतने राज्यों में दुई सदनी है विदायक यांती 5 किसी राज के मुखमंत्री से सम्मंदित सही कतने मुखमंत्री राजपाल द्वारे निप्त किया जाते हैं सामान तक मुखमंत्री मंत्री परश्चत की बैठकों की अध्यक्षा करता है मंत्रियों की निप्तिती राजपाल मुखमंत्री की सलायपारी करता है मुखमंत्री के कारेयों के पिसासन समंदी बी निष्चे राजपाल को संसूसित करता है मुख मंतरी विधार विषय प्रस्थापनाओं की बारे में राजपाल को संसूसित करता है मुख मंतरी किसी विषय को जिस पर किसी मंतरी ने बी निष्चे कर लिया है किन्तों मंतरी प्रस्थ ने विच करता है अनुचे दिखो सरसट जम्मू कस्मीर के मुकमंत्री की काराओधी होती थी 6 माय कितनी छह बर्स यानि की 6 साल बाकि आप देखते हैं पांस साल होती है लेकिन अब आप देखेते हैं कि खतम हो चिकाह सा तो यहां भी पांस साल होगी देखी अभी केलिया नहीं अभी ज बिधानसभा की बात की गई है लगदाक में आपने देखा है कि अंदसासित दोनों बनाए गए लेकिन बिधानसभा के बल जम्मू कस्मीर में होगी तो आने बाले बक्त में चुना होगा तम मालू चलेगा क्या रिस्तिती है लेकिन मुझे जहां तक संभाव है कि इच्छ है पांच ही बरस रहेगी ठीक है कि अब रावधान पुराने खत्म हो गयुए है भारत के सरप्र Teil हमह्रा मुखमंत्री हुई थी उत्तर वदस्की भारत की महला मुखमंत्री बनी थी पहली सोचेता के प्लानी उत्तर वदस्की थी ठीक है के जब्मू कस्मीर और जम्मू कस्मीर राज की कारटारिय ध्यक्ष में सद्र एक रयासत से बेदा कि संय स्यर्सीं चंसों क grass a था एक तरह से अलग समद्हान हुआ करता था लाज राजवीधान निर्वाचिर में भाग लेती हैं भारत के राष्टवति, रास्वापकी सदस्में और राजविधान परशितों चीलता। अब बात कर लेती हम लोब उच्छ नियालाई के नियादीसों के लिटन और भत्त दिये जाते हैं राजशी की समयकित निदीसे। उच्छ नियाल है कि नयायनूर्ती की सेवा निवित की आई हुए बासट वर्स और सुप्रीम कोट की इतनी बात करी थी हम लोगों ने पैसट वर्स ठीक है सही कतन है पंजाब हरयाना के अंदसा से प्रेश चंडीगर का एक ही सामोही कुछ नियाल है राष्टी राधानी छेते दिल्ली का स्वयम का उच नियाल है लेकिन इजाद रखी अभी आप देखेंगे कि जम्मु कस्मीर का क्या देखिए जम्मु कस्मीर के बारे में अभी कहना मुस्किल है जब तक या तो आप सोचिए 2021 की जंगरना नहीं आ जाती या उसके बारे में विस्तार से जानकारी नहीं दी जाती दब तक उसके बारे में आपने कम ही उपलब्द हम लोग older भास तूरा में अगर अभी उच नियाले हैं की संक्या करूं की बात करूं कब अगस्थ 2020 में यानि कि सेप्टम्बर अगस्थ में हम लोग अगर बात करें 2020 में कि कितने अभी उच्चनयाले हैं तो आप देखेंगे 25 आप देखेंगे कि पहली 24 थे पहली कितने थे 24 लेकिन आपने देखा होगा कि एक जन्वरी 2019 को 25 बार उच्चनयाले आपका मना था अमरावती आंध विदेश के लिए ठीक है तो याद रखना अभी टोटल कितने 25 जब किसी उच्चनयाले का मुक्नयाइदीस पिसासने क्यासिये से काम करता है तो वह अधीन होता है उच्चनयाले के अनन्याइदीसों में से किसी भी रिट अधीकार था कि उच्चनयाले की किसी की परावमार देश जारी करने की सक्ती के अंतर रता आते हैं समयधानिक अधीकार सामविदिक अधीकार मौलिक अधीकार एया फैसला दिया कि एक ही बार में तीम बार तलाग कहने से तलाग होना गैर कानूनी है एक इलाबात उच्छी नियालय ने पहले फैसला दिया था अन्डवान निकोवार्दुईब पर इस उच्छी नियालय का छिर्ट दिकार है कलकत्ता का पश्चिमंगाल ठीक है एक से अधित के राजी के अलट साथ यते देशेवां के लिए है बंबई उच्छी नियालय मार्च 2013 में उच्छी नियालय सामिल नहीं संग राज छेत्रों को छोड़ दिया जाए तो चार ऐसे उचने आले हैं जिनके अधिकाल छेत्र में एक से अधिक राज जहें कौन कौन से गुवार्टी उचने आले अरुनाचल पिदेश असमनागालन में जोरम बंबई उचने आले महराष्ट गवा पंजाब में हरे पंज करदीश के लिए लग्करवत्य आगिया शिचने आलेओं में से सबसедिक बैंच है कलकत्ता उचने आले की मूल पीट और एक बैंच पौड़ विलियर में मतरपदेश उचने आले की मूलfortable जबलपूर ऑईसकी 90 बैंच को देखने मिको मिलेकी ग्वालियर और इंदहुल में म पहले गवाल्टी उच न्याले की 6 बेंच हुआ करती थी लेकिन मार्च 2013 में मडीपुर में गाले और तिपुरा उच न्याले के गठन के परश्याद अब 3 बेंच हों बेंच इसकी सेज रही है ठीक है वार्कमार परिपेक्च में इस पिसन में बंबी योगवाटी उच न्यालेव की संख्या 3-3 है ठीक है उच न्याले और उच तम न्याले दोनों की अधिकारत्या में आते मूल अधिकार का संड्रक्चन एक ऐसी याजिका जो नियाईपालिका दोरा जारी की जाती तथा जिसमें कार्विपालिका से कहा जाता है कि वह ऐसा कार करें जो उसे प्रदत्य सक्तियों के अधर्गत करना चाहिए उस रेट को क्या कहते हैं मैंडर मस जब सबुच नियाले किसी ब्यक्ति अत्वा संस्ता को उसके दायत्तों के निर्वान ही तू लेख चारी करता है तूसे क्या कहते हैं परमादेश राज के उच नियाले का मुख्य छेतर अधिकार नहीं है परमर समंदी छेतर अधिकार नहीं है उसके पास रेट नियालय में कारवाही लंबित होने की दसा में लवु की जाती है, 30 जानी की प्रोभीविशन एक उच्छ नियालय उच अधिकार प्राप्त नियालय द्वारा उत्पेशन रेट जारी की जाती है एक अधीनस्त नियाले को कि वा है पूनर रीक्षन रीवीव भेतु एक मामले विशेश की कारवाही का अवलेक उन्हें हस्तांदित कर दे एक र्याज का अधीनस्त नियाले को कारवपतिती का परिक्षन करती है उठपेरसन कथन ए और कारण आ कथन यह है कि नियालय के आदेश की जानबूच कर आग्या करना या उनका पालन ना करना नियाइक बेवहार के बारे में अनादर सुचक भासा का प्रेव करना नियालय की आउमानना की गोटी में आता है अभी आपने देखा होगा कि विसांद भूसन साफ पर चला भी है आउम आरेटी सही ब्याख्या नहीं करता है देखी पिसांद भूसन का किस अलग था उसमें आपने देखा है कि सुप्रीम कोट ही अपने बिचाय हुए जानों में फक्स चुखाता है समझ रहे हैं तो उसे पढ़िये आप लोग बड़ा अच्छा इंट्रेस्टिंग है कथन ए ज कथन ए भारत में नियाए पोनर रिक्षण चेत से में थे सही है कारण भारती समिधान उधार बस्तूओं से भड़ा थेला है सही कथन उत्तर का चैन नीचे दिए कूट के सहाइता से करना है ए और आर सही है लेकिन आर एकी सही ब्याख्या नहीं करता है देखिए यहां कह दिया गया है लेकिन उधार बस्तूओं से भड़ा हुए थेला कहते हैं भारत के समिधान लेकिन असल में आप देखेंगे अगर मैंस में आप कुस्चन से लिख रहे होंगे आंसर आइटें तब आप जरूर यह उसमें मैंसर ने यानि कि उसमें डालेंग लिया है है का तनले बारिती नागरेकों के अधिकारों को सरक्शित करने में उच्चनियाले सरवह उच्चनियाले की अपकेछा बढ़िया इस्तिति में हैं बिल्कुhr सही है कारण आर सर्व उचने आलेंगे वल मौलिक अधिकारों की सरक्षन के लिए प्रामद देता जारी कर सकता है ए भी सही है, ए आर दोनों सही है, आर एका सही इस पश्क्रीकर्ण भी दे रहा है बाबरी मस्चिद राम जनम भूमी का विवाद, जो इलावात उचने आले की समख्ष था, इस पर क्या था? स्वात्तत्य अधिकार नुकत्मा, टाइटल सोईद ठीक है, यह आपने पढ़ चुके हैं, आपने देखा होगा, खतम होच चुका है लेकिन इसमें नेड़े सुपरीम कोट ने बहुत अच्छा दिया कि आप सोचिए, दोनों को बराबर मतलब एक तरह से मात दिया गया पांच एकर भूमी उसे भी दे दी गई है, कि लिजे आप भी बना लिजे मस्चिद, राम मंदिर देखें क्या होता अगर दोनों को एक ही जगए जमीन दे दी जाती है तो आगे आने वाले दिनों में आप सोचिए फिर से लड़ाज होती रहती है तो इसलिए कमसे कम दूर दूर रहेंगे, आरम से हो जाएगारा भारत में उच्छ नयालय की न्यादिसों को हटाने के लिए रेती के समान है बिलकुर एक उच्छ नयालय के न्यादिस अपना त्याग पत्ध सम्झजध कर सकता है राश्छठ्वती को 2011 में राजसभा नहीं माहवियोग का पिस्ताओ पास किया किन्तों अपने बचाव के लिए उसनय नहीं लोकसभा द्वारा उसी पिस्ताओ के पास होने के पूर्व त्याकपत दिया, नियामूर्ती-स εν के खिला ठीक है डेटेंशन के अंतरगत एक व्यक्ति को बिना मुकत्मा चलाए बंदी बना कर रखा जा सकता है तीन महीने के लिए बिधी आयूग के अध्यक्ष ने अपनी रिपोर्ट में समर्थन किया कि फिते कोच नियाले को एक तहाई नियादीस दूसरे राज से होने चाहिए नियादीस एच आर राव एच आर खन्ना के इसमें ग्राम नियाले अधिनियम के संद्र में है यह अधिनियम इस्थानी है सामाजिक सक्क्रेटा वादियों को मद्यस्त है सुले करता की रूम में सुईकार करता है ठीक है सिर आगए आपके केंदराज सम्मन्द है यह भी महत्कून है आप देख एक कई बार में केंदराज समंद्र पिस्ताब प्रभावित होते हैं समिधान के परावधान से नियोजन पिकरिया से राजनेती खेतों के अंतर विरोद से होकुम चलाने की इच्छा प्रवद्दा सी केंसरका तथा राज्यों के मद आर्थिक संबन्दों की विविजना की गई है अन्चे 288-281 के अंतरकाद बारत में केंद राज संबन्द निर्वार करते हैं संबन्दानिक प्राओधनों पर परंपराओं तथा विवारों पर नियायक ब्याख्याओं पर बास्चीत के लिए सत यंत बिन्यास पर एक संगी राज विवस्ताद में संबनेते हैं संग और राज्य के भी संबन्द, राज्यों के मद्द संबन्द, समर्वय के लिए तंद, विवादों को सुल्जाने के लिए तंद केंद तथा राज्यों के मद्द सक्तियों के वितरण के लिए भारत का समीधान तीन सूचियों को विस्तोत करता है सक्तियों के वित्रण को भी निमित करते हैं अनुचित 245 और 46 ठीक है? भारती समिन्यान का अनुचित 249 सम्मंदित है राज सूची की विशाय की सम्मंद में संसत की विधाई सक्तियों से अनुचित 249 की खंड एक के अंतरगत पारत पिस्ताव प्रवित नहीं रहेगा एक वर्स से अधिक समय के लिए एक साल से अधिक समय के लिए बेवे सह जिन पर केंद वाराज सरकार हैं दोनों कानुण बना सकती हैं संबर्ती सूची याद रखी लेकिन अगर दोनों में ग्रोध है तो केंद सरकार का कानूण प्रभावी रहेगा ठीक है? केंद राज समंद लिखे थे साथवी अनुसूची में बिदाई सकती हों का केंद और राज जी के मत बितरन समिधान की अनुसूची में साथवी में केंद राज जी बिदाई समंद दिये गए हैं भाग आपके कितने 21 में, भारती समिधान में अपसिष्ट सकती है सन्यत हैं संसत को मिली भी हैं, ठीक है, भारती समिधान ने अपसिष्ट इस अधिकारों को संगिय सरकार को दिया गया है, केंद राज सम्मन्दों को विसेश रूप से मियूनी सीफल सम्मन्द कहा गया है, वि सम्मिधान में है अनुचे 355 में इसमें 305 में बारत में राज्यों की भी सहयोग और समझनवेद प्राप्त करने के लिए सम्मिधान तर और विधी तर सस्थाएं है राश्टी विकास परिश्थत और राज्य पाल सम्मिलन जारकांड 6 स्वायत परिशत का गटन हुआ था आठ अगस्त 1995 भारती समिधान अंतराज्य परिशत की समझ में प्रावधन करता है अनुचे 263 आर्टीकल 263 अंतराज्य परिश्थों का निर्मार स्रोत है समिधानी सही सुम लेते अंतराश्थी पानी के जगनों के केंत्रिय संसत के अधिकर अधिनेड़े की सक्ति भारती समिध सेदों का सेजन हुआ है संसदिय कानुन द्वारा कथन ए और कारण आठ केंदराज समंदों पर पुनर्विचार की मांग बढ़ती रही है और राज्यों के पास बिकास कारियों के लिए परियाफ्त साधन नहीं है ये दोनों आपके कथन सही है और आर एकी सही व्याक्या भ प्रेइदों का नियुदि में राज्यों के लुए मत्यामा में लिसन हुए। यानि कि राजपती सासन का कारा जिर राजनितिक दलों ने केंद सरकार में बनाई उन्होंने 356 का दुरुपयोग किया है बिलकुल सही बात है आप देखते हैं कि कई बार केंद सरकार में जिसकी सरकार होती है केंद में वो इसका दुरुपयोग भी करता है यह आज दोनों सही हों और आरेकी सही ब्याक्या भी कर रहा है इस थाई अंतर राज जे विए परसाद जो अंतर सरकारी परचत की नाम से जानी जाती है कि स्थापना का समर्त ने सरकारी आये हुने भारत में संग राज सम्मंदि से सम्मंदिते सरकारी आये हो तो राजमनार समती पुंची आयो समीधान के अंतरके भारती संग के राज विदेशी रेड लेने की सकती रखते हैं नहीं बिल्कुल नहीं राज सरकारों को किर्स्ती आय कर समनोदिसी करता है भारत का समीधान एक कर संग द्वारा लगाय बसूला जाता है और किर्सी आय की अतरिक आय परकर ठीक है चलिए अब लोग बात कर लेते हैं आपात वो बंद के वारे में भारत सरकार का अदायत है कि वह बाह आकमट और आंतरिक असांती से राज्यों के रेक्षा करें यह अनुछे तेन सव पच्पन के अंतरकत कहा गया है इसकी भारत में राष्टी आपात काल की गुशना करने का अधार है यद बाष्याकमण और ससत्य विद्रों आतरिक असांती याद रखती पहले क्या था कि अन्तरिक असांती समलिती लेकिन अब इसकी जगए ससत्य विद्रों ला दिया गया भारत के राटपती द्वारा राष्टी आपातकल की घुष्णा की जा सकती है अनुचे 352 की आंशाओ Article 352 की आंशाओ इन परिस्तितियों में राष्टपती आपातकल की घुष्णा कर सकता है बाहायाकमण राज्जियों में समिधानिक तंथ की वेफलता और आर्थिक संकट भारत के राठपती मूल अधिकारों के कर्यानबन के कोई इस्थगत कर सकते हैं आप देखिए कि देखिए बाकी सब को कर सकते हैं 369 के अंतरगत अर्टिकल 369 के अंतरगत लेकिन अनुचेद 20-21 को किसी भी परिस्तिती में नहीं पितिबन किया जा सकता है ठीक है भारत के राठपती को निलम्वित करने की सकती पराते हैं अनुचेद 352 के तहट आपातकाल की गोशना होने पर अनुचेद 358 के तहट अनुचेद 19 में वड़ित मूल अधिकार सुता ही निलम्वित हो जाते हैं जब राक्ति आपातकाल लगाया जाता है, तो ये अनुछे 19 में बढ़त मूल अधिकार सुता ही निलंबित हो जाते हैं, जबकि अन मूल अधिकार जिरमें आप 20 और 21 को छोड़कर इस 44 वे सम्मीधार संसुधन द्वारा बतातीया गया है कि इनको कभी नहीं खताब किया जा स यहां उलेकनी हैं कि अनुछे 369 के अंतरगत मूल अधिकार निलंबित नहीं होते हैं, बलकि नियालेयों द्वारा केबल उनके प्यवर्टन कराने का अधिकार निलंबित हो जाता है, और 20-21 को तो किसी भी परिस्तिती में आप निलंबित नहीं कर सकते हैं, तो रहा राज् तो राजपती सासन लागू किया जाता है, गवर्णर की यानि की राजपलगी सलाहपन, इस राजव में राजपल सासन के अधिरोपन का प्रावदाने, भारती समिधान के अनुछे 356 के तहत राजव में सम्मिधानिक तंत्री की विभलता की इस्तिती में राश्पती द्व जिसे आप लोग राष्टपती शासन कहते हैं न बाकी राज्यों में यहां राजपाल सासन कहते थे लेकिन आपको बता है कि 2019 में अगस्त में यहां से जो 370 इस्पेशल दरज्या मिला हुआ था विसे इस्तिति वो खतम कर दिया गया है अब वो सभी यहां भी प्रावदान ल समिधान के अनुचे 356 के समंद में सही है राज्यों में समिधानिक कंत की विफलता एक बस्तु निष्ट यथार्थ है बिल्कुल सही है इस अनुचीत के अंतरगत की गयी गोश्णा का उच्चितम नयाले द्वारा निया एक उनरव लेकन किया जा सकता है बिल्कुल सही है इस ओद गोश्णा का दो माई की बीतर सणसत की पितिक सदर में अनुदण किया जाना जाये यह तीनों कतन आपके बिल्कुल सही हैं आपके संसत्द्वारा संकट काल की घोश्णा का अनुदण होना चाहिए एक माय अंतराल में राष्टपती का अबात काल कालिन अधिकार समीधान के साथ धोका है, के एम नम्बी यार ने कहा था, भारत की समीधान के रेचे 360 के दिन बित्त हयापाद कल सी, सम्बंदी सही क्थन है, बित्ति यापाद की कोफणा दो मास्ट की समापती पर परवर्थन में नहीं रहेगी, यदि उस साथी की समापती से पहरे संसत के दोनों सबनों किस संकल पूंग द्वारा उसका अनुमोदन नहीं किया कर दिया जाता है एक आपको कुश्चन्स बताना है, अभी तक आपकी देश में बित्ती ये अपातकाल लगाये गया कभी बताईए आपको, बारती समिदान के अनुचे का उपयों अभी तक नहीं किया गया है, अनुचे 360, यहीं आपको उत्तर मिल चुका है, देखिए बारत में बित्ती ये अपातकाल की खुशना आज तक नहीं की गयी है, कभी भी बारती समिदान की इंतरगत आपातकाल की सोच है तीन पेकार की राश्टी आपातकाल में लोगसभा की अउदी आपातकाल की समापती तक बढ़ाई जा सकती है लेकिन एक समय में केबल एक बर्स के लिए ही बढ़ाई जा सकती है एक एक करके इस तरह से बढ़ा सकते हैं राश्पती सासन अधिक्तम लगाया जा सकता है तीन वर्स के लिए आपात कालम में किसी राज बिधार सभा की आउदी बढ़ाई जा सकती है संसत द्वारा ठीक है अब हम बात कर लेते हैं बित्तायव के बारे में सामान रूप से रूप में भारत में बित्तायव की निवक्ति की जाती है क्यंद्री अनुदार और संगे की राजस में राज्यों के निर्धारित करने के लिए एक तरह से आपके राज्यों के बीच जो कर आता है मतलब राजस आता है उसके बटवारे के लिए इसका इसकी विवस्ता की गई है संग और राज्यों के बीच बित्तिय वित्रण होता है बित्त आयूप की सिफाजसों की आधार पर भारत में सियर बाजार तत्था फ्यूचर्स बाजार में हुई लेंदेन पर कर संधी द्वारा लगाए जाते है राज्यों द्वारा इकत्तित किये जाते है बिल्कुल कथन है दोनों बित्त आयूप का मुखकार क्या है केंद्रिय करों में राज्यों की भाग और केंद्र द्वारा राज्यों के लिए दी जाने वाली वितिये साहता की सिद्धान्त ने धारित करना वितायोग का यहां का मुख कार है वितायोग राष्पती को संतुती भीजने में मुख रूफ से संबंदी थे राज्यों को दिये जाने बाले अनुदान के सिद्धान से, राज्यों वाक्यंद के बीच करों के बटबारे से, भारत में वित्तायू का कार है, आयकर बेवाजन, उत्पास उल्ग का बेवाजन, और सहायता अर्थ, अनुदान, नुधारन, ठीक है? तो राज्यों वित्तायू के बिचकरों के विभाजन समंधी प्रावदान को राज्यों के समये निलंबित भी किया जा सकता है, ठीक है? तेरे वे वित्तायू के अध्यक्ष कौन थी, स्री रंग राजन, स्री वे वित्तायू के अध्यक्ष कौन थी, स्री रंग राजन, तेरे वे वित्तायू के अध्यक्ष कौन थी, विजय किलकर, और चौदे वे वित्तायू के अध्यक्ष कौन थी, यह थे आपके बाई भी रे कि जिसका काम रहेगा 2020 से 2025 तर राज्य वित्तायूग की संब्ध में सही है यही एक समीधानिक संस्ता है समीधान लागो होने की परश्चात अब तक बित्तिय आयूग बना जा चुके अब तक 15 बित्तायूग का गठन हो चुका है 14 वित्तायूग का गठन जनवरी 2013 में किया गया था बाईवी रेड़ी के अधिक्ष्टा में इसने अपनी रिपूर्ट 14 दिसंबर 2014 को सौपी थी देखिए 2019 में आपने देखा है कि पंद्रवे वित्तायू का भी गठन हो चुका है तो इक है जिसके अधिक एनके सिंग वित्तायू के एक चेयर्मेन होता है चार अन सदस होते हैं इसमें एक चेयर्मेन और बाकी चार सदस होते हैं वैसे ये उजनायू का आपका खत्म हो चुका है लेकिन आप जानते हैं कि इतने दिनों तक चला है तो इसे भी कुष्टे से डारेक्ट बन जाती है यह उजिन आयोग का अंद किया किसमे प्विदान मंतरी नर्ट मोधी ने यह उजिन आयोग की इस्थाफना हुई थी 15 मर्च 1950 को कई बार पूछ लेता है 15 मर्च 1950 को यह उजिन आयोग की इस्थाफना की गई थी संगी ये मंतिरी प्रिसत द्वारा एक विसेश पिस्ताओ पारिदगर समीधाने तर संस्ता है नीतियायोग वित्तायोग एवं ये उजनायोग के परस्पर विलाय का विस्ताओ दिया था MB मातुर ने MB MB मातुर ने समीधानिक निकाय नहीं है योजनायोग आपका समीधानिक निकाय नहीं है देखें समीधानिक निकाय का कहने का मतलब होता है कि किसी अनुच्छेद में समीधान में उसका जिक्र किया गया हो उसे आप लोग समीधानिक निकाय कहह दीतें abit ayuk की बारे में आप लोग ने देखा है समीधान में दिया गया है ऊका इस निकाय का समीधान में उल्लीक नहीं है have R 2017 का योजिनाईउग का और चेथ्रिये परिस्तों का इन तीनों का नहीं है आपका भारत की योजनायूग का पितम अध्यक्ष थी, पंडि जवालल नहरू, योजनायूग की पदेन अध्यक्ष हैं, पिधान मंत्री साथ, देखे अब तो वेसे आपका कदम कर दिया गया, नीती आयूग आपका जन्वरी 2015 में आ चुका था, योजनायूग की जगे, नीती आपका, एन फुचा गे, नीती आयूग आपका, ठीक है, योजनायूग की उपाद्यक्ष को भारत सरकार के सरकारी वरिता करम से महत्त का दर्जा दिया गया, योजनायूग की पंडियेट मंत्री के समान, इसते पहले की बात है, यह जब तक था, तब तक की बात कराओ, ए और यह उजनायों को आर्थिक मंत्रिन मंडल परिथासित किया गया, केबल संग केंध हीतु नहीं, आपितु राज्जी हीतु भी, यह वी सही है आपका, यह है राष्टी संसाधनों को संतुली तो प्रयोग हीतु, पंच वर्सी यह उजनायों का निर्मार करता है, यह आपका निर्मार है तो दिसा निर्देश की पिदान करती है, यह तीनों कतन आपके राष्टी विकास परिश्यत के बारे में सही है, राष्टी विकास परिश्यत की रचना करते हैं, पिदान मंत्री सचिव, मंत्री मंडल के मंत्री गण, और राज्यों के मुख मंत्री, राष्टी के बाद इसके कार्याओं पर भी एक तरह से पेसंट चन्ड खड़ा हुने लगा है राष्टी विकास पजिशत की अध्यक्ष्टा करते हैं भारत की पिधानमंत्री साहब भारत में राष्ट्पती राष्टी विकास पजिशत गटित की गई थी 6 अगस्त 1952 अब बात कर लेते लोगपाल और मत्कुन आयोग बारत में लोगपाल एवं लोकायोग की स्थापना कसुझाओ दिया गया था पिसास्मिक सुधार आयोग ने आपने देखा है कि लोगपाल पहले लोगपाल हमारे देश के हैं पीसी बहुस एक कुश्चेन से आपका पूंचा जाता है कही बा संस्थ में पहला लोगपाल बिधियक रखा गया था उन्नी सोर्सर्ट में उचितर न्यालेयों के नियाधीसों के एक ती में कारिपाल का विधायपाब विधाइका व मुख नियाधीसों की भागेदारी की अनुसंसा की गई थी दूतिय पिसासनिक सुधार आयोग में सरव कीवाराई के अपना अपना भिस तापना होई थी महराष्ट में उत्तर-प्र देश का लोकायवक अपना प्रिस्तुंत करता है राजपाल को कि 1991 में लोकायवक ज़ियाक सब्सक्राद कर ने वाला पित्हा भारति पर्राधियों के घर्चमंतिस की ब ह्यादि सेबा को समाध क supportive एक में राखतवती मानौ अधिकार सरक्षण अध्यादेश जारी किया गया था अनुछेद 123 के तहीं मानौ अधिकार सरक्षण अधिनियम 1993 का उध्यादेश था मानौ अधिकारों को बहतर सरक्षण मानौ अधिकार सरक्षण आयव का गठन और राज्यों में मानौ अधिकार सरक्षण आयव का ग बारत की राष्टी ये मानौदिकार आयुक की विशय में सही है इसका अनिवार रूप से भारत का सिवानित मुख नयादीस होना चाहिए ये अप्तराउधन बदल चुका है देखें अब कर दिया गया है कि या इससे पूर भी रह चुका है वो भी बन सकता है और अन नयादीस को भी बनाया जा सकता है इसकी सक्तियां के वर सेफार्शी प्रक्तिती की है आयुक का एक सदस्के रूम में एक महला को निवक करना आग्या परक्त है तो ये सही है तो याद रखी है तो ये सेवानित मुख नयादीस के अलावा अन नयादीसों को भी इसमें सामिल किया जा स सकता है मानवदिकार सरक्षान अधिनियम 1993 में लोक सेवब की परिभासा दी गई है दाराज 2M के थे राष्टी मानवदिकार आयोग की अध्यक्ष कोई बेक्ती होता है जो भारत का मुख्यादिस रह चुका हूँ देखिए पहले 2019 से अगर हम पहले की बात करें 2019 से पहले तो आप देखेंगे इसमें यह सही होगा अगर 2019 के बात की बात करें जब से संसुदन गवा तो यह गयलत होगा आपका ओक तो आयोग का आप देख चिकारकाल 5 वर्स और 70 वर्स की आयोग परेंद जो भी पहले हो धारि देखें तो सही है लेकिन आप देखेंगे कि उससे पहले आप देखें तो गलत है ठीक है तो इसमें क्या करेंगे आपको बता देते हैं कि अध्यक्ष की भी नियुपती हो सकती है इसे मतलब जो मुख नयादी से रहे चुका उसकी भी नियुपती की जा सकती है और जो आप आपका अन्य नयादी से उनकी भी नियुक्ति की जा सकती है कि इसमें ठीक है एक सेगेंड और रोगी आप अब आपका पांच और सतर कर दिया गए पहले था तीन और सतर ठीक है अब आपका 5 और सतर कर दिया गया तो इसे भी आप याद रख सकते हैं ठीक है आँगे चलते हैं और राजमानोदीकार आयट यत्छोर सदस्तों की निवक्ति की जाती है राजपल द्वारा राज मानवधिकार आयोग का खार नहीं है, मानवधिकारों का उल्वगन करने वालों को सजा देना समिधान एक संस्था नहीं है, मानवधिकार आप देखें कि समिधान में इसका कोई जिक्तर नहीं किया गया है समीधान एक्त राधिकर्ण है, राजी निर्वाचन आयोग, राजवित्त आयोग और जिलापंचाद समीधान पुना रिक्षण के लिए नियुक्त राष्टी आयोग से समधी कतन है इसके रुपोर्ट अनुसान साथ मक्त प्रक्किती की होगी समीधान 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 जिसे फरवरी 2000 सन 2000 में गटित किया गया था इसके रुपोर्ट अनुसान आयोग कारिकाल होता है पांच वर्स या 65 वर्स की आयोग जो भी पहले हो स्वाट सिंग समती ने जिस पिसन पर विचार किया था हुए है मोल गटित करने वाले थी मुरारजी देशाई साहा पौह से मॉरारजी देशाई साहा प्यधान बंतरी साहा मंदल आयोग की रपोर्ट विश्चुद की गई थी tad 1912 में बस 1990 में अनुसूचे जाती और अनुसूचे जल जाती राष्टी आयोग की रपोर्ट के ह iki अनुसुचे जाती और जन जाती के अत्याचार के कारण नहीं है, धार्मिक का, धार्मिक कारण राज्य लोग सिवायोग की सदसों की नियुक्ति की जाती है राजपाल द्वारा दो या दो से अधिक राज्यों के लिए सयुक्त लोग सिवायोग अध्यक्षी नियुक्ति करते हैं भारत के राज्टपति राज्य लोग सिवायोग में सिव परामर्स नहीं लिया जाता है सिविल सिवाओं का इस्थाना अंतर पर किसी राज्य लोग सिवायोग के कारेओं को संग लोग सिवायोग को सौपा जा सकता है भारत के राष्टि के अनुभूधन में सिव सजुना नाव वायोक की सदसों को खताए जा सकता है अनुचीz 370 के अंतरगध सब्सक्राइब भारत के संग लोग सवायोक के लि संग लोग से वायोग से कोई लेना देना नहीं है आप देखते हैं राज्योंबिली अरख से राज लोग से वायोग उता है संग लोग से वायोग एक है समिधानिक संगठन संग लोग से वायोग अपना बारसिक किती विदन सौंपता है राजपती साथ को यूनियन पब्लिस सर्विस कमीशन की पितम वहला अध्यक्स थी रोज बैत्यू उत्तरपदेश लोगसेबाईव की वे भारत होते हैं राजी की संचित निदीपा भारत में पहली वाल लोगसेबाईव की स्थापना जिसादिनियम में हुई थी हुआ है गवर्मेंट ऑफ एक्ट उननीस तो उननीस ठीक है अब बात कर लेते हैं आज थाई विसेश प्रावधान को भी देख लेते हैं अब लोग बारत में समिधान में विवेर्न राज्यों से संबंदित विसेश प्रावधान का उल्लेक है अनुछे 371 में बारत में एक ही समिधान पितेक राज और कैंद के लिए केवल एक राज इसका अफबाद है कौन सा है हो जम्मू कस्मीर बारत में समिधान के उनुचे 371 खाव में विसेश और बंद प्रावधने थे असम के लिए समिधान के उनुचे 371 के अंदगत विसेश प्रावधन किया गया है महराष्ट और गुजरात के लिए बारती समिधान में कस्मीर को विशेष राज का दर्जा देने का अभी पया था कस्मीर का अलग से समिधान होना ये 2019 के पहली की बात कर रहा हूँ 2019 के बात पूरी तरह से सब बदल चुका है बारती समिधान का अनुचे 270 था किसे एक आयस्थाई और संक्माड का लिए और बंद इसे हटा दिया गया है 370 आपका जम्मू कस्मीर से संबंदी था बारती समिधान का अनुचे 370 संबंदी था जम्मू कस्मीराज से वारत की समिदान के बे अनूपे जो जम्मुकस्मी राज में स्वैम में लागू होते हैं बेते एक और 31 जम्मुकस्मी का सदर ए रयास्त प्रनाम बदलकर राचपाल कर दिया गया था जम्मुकस्मी समिदान में छटे समिदान संसोधन हम अधिनीय Angeb 1150 सदर इरियासर नाम बदलकर राजपाल वजीर अ говорит मुंखमंत्र कर दिया घया ऑज चुनाव आयुक के बारे में अगर हम बात कर लें बारत के मुक्ष निर्वाशक्त आयुकत का प्द समकष होता है tahun कि अब आध के मुक्ष निर्वाशकत आयुकत की बदावदी होती है चैवर्स या प्र 50 वर्स की आयुुटर जो भी पहले हो हूं कि पर से हटाइता क्या संस्थत के दोनों सदनों के सदल सदस्तों के दोतियाई बहुमत से प्रमाडिक कदाचार की आधारपद निरवाचन आयुक्त हटाया जा सकता है मुख निरवाचन आयुक्त की परामर्ष पर राश्पती द्वारा भारत के मुख चुनायुक्त को निप्त किया जाता है राश्पती साहब की द्वारा बारत का सम्मिधान निर्वाचन आयूग का परावधन करता है अनक्षित 324, और याद रखी वित्ता आयूग आपका 280 एक बात बताओ आपको, सम्मिधान यह है आपकी सम्मिधान एक संस्ता यानि कि आप देखते हैं, 324 में वित्ता आयूग निर्वाचन आयुव का संबंद्र यानि किसका प्रावधन किया गया है आप देखेंगे कि यह उजनायु या नीति आयुव का आपको कहीं इस तरह का प्रावधन देखने को नहीं मिलेगा समीधार की किसी यानि अनुचीत में अगर आपसे बितायुट की पूचू तो दोस् राटपती पादों के लिए चुनाव करवान है निर्वाचन सूचियां तेयार कराने के लिए काल निर्देशन वर नियंतर्ण राटपती का चुनाव संचालित किया जाता है भारत के निर्वाचन आयुव द्वारां भारत के निर्वाचन आयो द्वारां भारत में विद् स्विकित की गई है, वैस्क मतादीकार की आधार पर प्रत्यक्ष निर्वाचन पढ़ा लिए, एकल संक्मर्णी है, मत के द्वारा अनुपातिक पितिनित की पढ़ा लिए, भारत में निर्वाचन प्रक्रम के आरंग के विश्टाय में सही है, निर्वाचन आयूग द्वारा निर्वाचन की सिफारिस और राष्टपती अत्वा राज की राजपाल द्वार है निर्वाचन की अधीत सूचना जारी किया जाने। संसत्ट के सदस्तशों की निरधर्त ऐसे शंभन दिशन를 करते श्समाइब श्रायों करेगे भारत के निर्वाचना की यादि किसी राज बिधान सवा के निर्वाचन में निर्वाचित्कोरिसट होने वाली पित्यासी अर्जी यानि कि dypate हो गता है ठीक है नियाले द्वारा अपराधी घोसित किये जा गई ब्यक्ति को चुनाव लगने के लिए आयोग करार दने का नेड़े कर्द किया गया है किसने संसत द्वारा भारत में मताधिकार और निरवाचित होने का अधिकार है विदिक अधिकार एक अधिनियम के अंतरगत नव यूगों द्वारा अठारे वर्स किया उपर मताधिकार का पहले वार प्रेयोग किया गया था इस आम चुनाव में 1989 के आम चुनाव में यादर कि इससे पहले क्या थी कि 21 बर्स हुआ करती थी चुनाव डालने यानि कि बोट देने की उम्म लेकिन इसे घटा कर 61 समिधा के विशाय में सही कतने निर गम मत सर्वेक्षण अभी वैक्ती का प्रेयोग मताताओं का कि उस निरवाचन अतर सर्वेक्षण को वैक्त करना करता है जिससे या पता चले कि मताताओं ने अपने मताधिकार का प्रेयोग किस पित्याजी के पक्ष में किया है जन्पिती ने अधिनियम 1996 की द्वाना, निर्वाचित बिधी में वे हाल के संसुदनों के विस्टर में सही है, भारदी राष्टी द्वज अत्वा भारत की समिधान की अपमान के अपरात के लिए किसी दोसिद्ध सिंधी की होने पर, दोसिद्ध की तिथी, सिंच्यवर्स के लिए संसद औ बिधी की गई, चुनाओ लड़ने वाले किसी अभ्याटी की मित्ती हो जाने पर, अब किसी निर्वाचिन को पित्यांदिष्ट नहीं किया जा सकता है, दिनिस गुल स्वामी समिती ने सिपारिस की थी, लोकसभा की चुनाओ की सरकारी, यानि कि एक तरह से आप कहिए कि जो लड़ने की बात की गये थी, दिनिस गुल स्वामी सम्थी ने, ठीक है, दिनिस गुल स्वामी सम्थी का सम्था निर्वाचन सुधारों से, उस देश में अनुपातिक कितिनी दे तावसक नहीं है, जहां दूई दलिये पेणाली विकसित हुई है, कथन ए और कारण आ, संसर तथा राजबिधार मंडलों के सोतंत, तथा अंदेश्पक्ष चुनाव कराने की फिस्षक्तियां, एवं सोतंत एकाई अर्था निर्वाचन आयोग को दी गई है, बिल्कुस सही है, निर्वाचन आयोगतों को पद से हटाने का अधिकार कारिपालिका के पास है, बिल्कु इसके लिए आप देखते हैं कि राजजिन निर्वाचन आयोग होता है, ठीक है, परी सीमन आयोग के परी सीमन आयोग के आदेशों को किसी न्याले में चुनोती नहीं दीजा सकती है, परी सीमन आयोग के आदेश जब लोग सभात वार राज बिधान सभा की सम्मोख्च पिति निदित की समस्या का कुछ हद तक समाधन कर सकती है बिल्कु सही इस तरह से आप देखते हैं राष्टवती का चुना होता है अनुफातिक पिति निदित की पिडाली ने जाती है ता लेंग एतों और विचार धाराओं पर आधारे सभी पिकार की समगों के यत्वचित पिति निदित को संतुलन बनाएती है ए और आर आहाब के दोनों सही है आरकी सही व्याक्या करता है अनुफातिक पिति निदित की बेवस्था निर्वाचन प्लाली जाती है। अल्व संख्यकों कि पिति निदिंत को तब था निए राज निर्वाचन आयू एक सम्मिधानिक प्राधिकार है यह विल्गु तो भारत में कोई भी राजनितिक दल राष्टी दल की रूप में मानता प्राप्त कर सकता है यदि वह राज्य स्तर का दल हो, कम से कम चार राज्यू में अगर आपको आपकी पारिटी को राज्य स्तर ये दल का दर्जा मिल जाता है, तो आप देखेंगे कि आप राज्य ये एक तरह से दल बन जाएंगे, ठीक है, अभी आपने देखा है, NNP यानि कि जो पूरवी भार की पारिटी है, उसे आपका मिला हुआ है इसे, ठीक है, किसी राज्य नेतिक दल को छेतरी दल की रूम में मानता दी जाती है, वह राज में या तो लोक सभा, अथवा विधान सभा चुनाव में आठ पितीसद बूट प्राफ्ट करते हैं, कितने? आठ पितीसद बूट प् है, ठीक है, इसे भी याद रखते हैं, इस तरह की पुस्चन्स आपके कही बाज देखे जाते हैं, इसमें क्या देखेंगे आप लोग कि बारती जन्टा, पार्टी को राष्टी दल का दर्जा मिला हुआ है, बारती राष्टी कॉंग्रेस को भी आप देखेंगी कि इसका कॉर्णक को और اकेसे बाइन तरह का दर्ज़ा मिला हुआ है राष्ठवादि को यह श्रास्ट elyazया मिला है بहुजान समाजबादी पार्टी मार्यति की जो है पारेटी है बारतिय कंविनिष पार्टीकॉ सपक्रिकॉय थे भारतिय पार्टी को मिला है सरब सरभ भालती ये तरमूल कंग्रेस को मिला है और National People's Party NPP अभी आपने देखा है 2019 में इसे भी दिया गया है इसके अध्यक्स है आपने देखा है कॉन्राड संगमा इसकी इस्ताफरत पी ये संगमा के द्वारा की गया गया था इसका चुनाव चिन है किताब तो याद रखिए अभी दो नए कुछी में पहले आप देखें कि 2019 में National People's Party को दिया गया था ठीक है तो याद रखना है कितनी हो गई आपकी आर्ट कुल आर्ट हो गया आपके राष्टी ये दल किसी दल को रश्टी दल के रूम में सोईकीती तब मिलती है जब उस राजनेतिक दल द्वारा खड़ी किये गए पित्ते आसियों को किनी चार या फिर अधिक राज्जों में गत लोकसभा चुनाव का या उन राज्यों की बिर हैं चुनाव में पड़ी कुल बैद मतों का कम से कम 6.30 मत और साथी कम से कम 4 लोकसभा सीड़े पराप्त हों इस की कज़ faithful की कम से कम 2 3ड़े सीड़े पराप्त हों ये सदस कम 3 राज्रों से उचणे गया है यह भी सही है वैदल कम से कम चाहराज्यों में राज इस तरिये दल की मानता पराप्त करता है तो एन पीपी है जो एक तीसरी सर्थ हुई करता है ठीक है भारती राष्ट की कॉंग्रेस ने राष्टी सब्द प्रभावित था बैटेस आसन की बिलूत पितिकरिया से 1909 में वेक्टर्ण से राष्टवादी कॉंग्रेस पार्टी का कठन हुआ था कॉंग्रेस पार्टी से राज विधान मंदलों की निर्वाचन ही तू सित्धानतों में समली थे यह ववायस्क मताधिकार की आधार पर होगी पितिक छित्रिया निर्वाचन छित के लिए केवल एक निर्वाचक सूची होगी धर्म प्रजाती लेंग आधी के लिए निर्वाचक सूची बनाने में कोई स्थाप नहीं होगा राजनीतिक दलों को अपने स्वयम के मानक स्थापित करने की सुदंतिया भी होगी भारती जंत पार्टी के गठन के पश्चात इसके पिता मध झत धर्यलिवाचर फी आटल बिहारी बाचकोई सभव एंडेटेंट लेवर पार्टी सहस्था अपने की लाज इंडीया सियोल कंट फेडरेशन इनडेपेंडेंट लेवर पार्टी की ठीक है यह राजनतिक दल्भा में दल्ट कि एक गत नामे बर थे इसगी और के DMK ये 1972 में और तेलगु देशम की बात करने तो ये 1982 में बनीती है ठीक है बारतिय सामिबादी दल का विभाजन दो दलों में CPI और CPIM मैं हुआ था 1964 में कव 1964 में कफन ए और कारण और मारतिय जन्ता पार्टी की नेतत वाली साजा सरकार के अभी सासन के लिए राट्टी एजिंडा में कुछ नीती ने देशन कुछ वायदे और कुछ मारत दर्सक सिध्धान समाय थे बिलकुँ सही है वह बहुत से चीजों की बिढ़त विस्तार में चर्चा करता है यह भी आपका सही है लेकिन आर ए का सही सप्ष्टी करण नहीं करता है कथन और कारण आपके दोनों कथन दोनों सही हैं आपके नाकी मतों का बहुमत पाने वाले हैं कारण आर बहुमत पेडाली पर आधारीत निर्वाज चुनोर में पराप्त मतों की आपएक्चित पहुलता के आधार परी पईडाम करने ड़े होता है ए और आर आपके दोनों कतन सही है सही ब्याक्या भी कर रहा है नेचे आपका कतन कारण फ्रेस से दिया गया है इस तरह के कुष्टेंस आप देखेंगे स्टेट PCS से आफिर सिवे सर्विस प्रेलिम्स में कुछ जानदा ही पूच्छे जाते हैं एक तरह से आपको भरमित करने वाले हैं तभी तो आप देखते हैं कि फचास से पचपन पर आपके कुष्टेंस हा जाते हैं तो आपका सेलेक्शन हो जाता है संसद और राजविधान मंदलों में महलाओं के लिए 33-33 सेटों के आरक्षन के लिए समिधान संसुधन की आवसकता नहीं है गलत है चुनाव लड़ने वाले राजविधिक दल बिना किसी समिधान संसुधन के जीतनी सीटों पर बिचुनाव लड़ रहे हैं उनमें से 35-35 को महलाओं के लिए नियत कर सकते हैं बिल्कुर सही है ठीक है? एक गलत है लेकर भारत के विभिन राजविधिक दलों को राष्टिये चित्रिये दल का अधिजा देने का अधिकारे चुनाव को किसी एलेक्सन कमीशन को भारत के राजविधिक दलों के समध में निवलिकीत कतन पर सही है जल्कितीर में दित अधिनियम 1951 इनक्यावन में राजविधिक दलों की बंजीकर का ब्रावधान है राजविधिक दलों का बंजीकर निर्वाचन आयोग करता है राष्टी तर पर राजविधिक दल वह है जिसे चार यादिक राजविधियों में मानता प्राप्त है बिल्कुष सही है आपकी तीनों, कत्थन है आपका भारत में स्थाई डलीय व्यूस्ता नहीं है, सही है, कारण R अथ्यधिक जन संक्या में राजिमत्य तर हैं, बिल्कुष सही है, A और R दोनों सही है, R, A की सही व्याख्या नहीं करता लेकिन, आंत्रिक डलीय लोग तंत का अपयोग होता है दल का अंत्रिक चुनाओ जो दल के पदादीकारियों के चहन ही तू समय समय पर होता है जिस तरह से आप कहते हैं न किसी दल में यह अध्यक्ष चुना जाता है उसका बाब था उसके बाद वेटा था आप कह देते हैं लोकतंत नहीं है स्पाइटी में समझ र चुक है दस भी अनुसूची सामिल की गई थी ठीक है क्या होता था कि पहले कई लोग ऐसे थे जो एक दिन में तीन चार चार दल बदत देते थे समझ रहे हैं दल बदलू जिसे कहते थी आप लोग उन्हें रोपने के लिए आपका लाय गया था ठीक है दस भी अनुसूची इह आपकी फिक उन्हें ने सो पचासी में राजनेतिक दलों को समिधानिक मानता पितम बार मिली फिले Zukunft मेंए दल परीवतन विरोधी बिधिंचु Aut Νयमीत कर दिया गया था जमूकिस्मी राज में लोगसभा की अध्यक्ष द्वारा अधिकारिक दोर पर एक राजनेतिक द अध्वार नेतिक दलों के गटबंदन को विपक्च की मानता देने तो कम से कम होने चाहिए लोगसभा की अध्यक्ष द्वारा विपक्च के नेता की मानता है तो लोगसभा की सदस संख्या का 545 का नियूंतम अर्था चंगुवन या पच्पन अध्यक्ष देखे एक आदमी को आप मान तो देंगे नहीं तो कम से कम आप मान लीजे पच्पन ठीक है पच्पन सदस सम्मधित पार्टी या गटबंदन का होना माप करिएगा पार्टी का होना चाहिए गटबंदन का देखा है अपने की 2014 में किसी को आपको इतनी सीटे नहीं मिलीगी वो वेवक्ष में बैठ सकी कॉंग्रेस को आप समय रहे ने तो एक बात आप हमने से याद रखी क्या याद रखना है आपको कि दोनों बार विवक्च का कोई निता नहीं है लोगसभा में आथा तो किसी पार्टी वोगर 15-15 सर्ट सीटें मिलती हैं तो वही लोगसभा में आपका विवक्च का निता बन सकता है सामवाधी दलों ने सयुत्रोफ से बहुत पोर्तम अंदोलन चलाया था अंद के देश में कामराज योजना का उद्देश था भारती राठी कॉंग्रेस को जीवन्त बनाना भारत में लेके समिधान है बिल्कुल सही बात है 2746 दलों का विकास, चेतरी आकांचाओं का सन्कियत है ए बी सही है ए आर रोज नों सही है लेकिन रेका सही इस पर टीकांट बिल्कुल नहीं देता है समीधान संसोदन इए है है आपकी क्या है समीधान संसोदन कथन सही आपका मिनर्वा मिल्स बाद 1980 केनेड़े में उच्छतम नियाले ने यह विवस्ता दी थी कि केवल अंचित 49 खा और गा में उलिकित राजी के निती निजिसे पत्तों का अनुचित 14-19 में उलिकित मूल अधिकारों की पर परात्मिकता समिधानिक है यानि कि कहने का मलब है कि आपको आर्टिकल 49 खा और गा एक तरह से लागू करना है तो 14-19 का एक तरह से इसमें आप देखेंगी उल्लगन होता दिखाई देगा ठीक है समिधान संसुधन करने के विद्यक को बीटो करने की राष्टी है राष्टपती की सकती सहमती देनी होगी सब्दे से इस्थापन करके संसुधन द्वारा छिन ली गई है एक 44 भी समिधान द्वारा ठीक है 1978 में हुगा था भारती संसत के दोनों सदनों द्वारा अलग अलग विशे इस बहुमत से पारित होना चाहिए इस समिधान संसुधन विद्याद भारती समिधान में संसुधन किया जा सकता है अनुचे 368 की पिरावदानों के इंतर भारती समिधान में संसुधन के लिए विद्याद लाया जा सकता है या तो लोकसावा में या पर राजी सवाल बारती समिधान के अंसवार इन विसेयों पर समिधानिक संसोधन की लेकम से कम आधे राज्यों में विधान मंदल द्वारा संपुष्टीक आवस्ते के समिधान के संगिय प्रावधान, सर्वोच न्यालाय के अधिकार और समिधान संसोधन की पिक्रिया बेवे से जिन पर कम से कम आधे राज्यों की विधान मंदलों की अनुसमर्थन से ही संविधानिक संसुधन संभव राष्ट पत्ती का निर्वाचन, संसद में राज्यों का पितीनी दिन्त और साथवियन सूची में कोई भी सूची, ठीक है, भारती संविधान की पिथम था 1909 में, उस स्थिती में जबकी लोकसवाद्वार पारित किसी संसोधन विधयक को उच्छ स्थन ने आसवीकार कर दिया हो, तब विधयक अंतिम रूप से समाथ हो जाएगा, क्या हो जाएगा, अंतिम रूप से समाथ हो जाएगा, समिधान का पितम संसुधन जो 1921 में पारित हुआ था कुछ राज्यों में किये गए किरसी बा किरसी भूमी संबंदी सोधारों के सरक्चन से 12-12 समिधान में नौभी अनिसुची परिवर्थित हुई पितम संसुधन द्वारा सम्मिधान का 93 बार संसुधन विधियक संबंदित है 6 और 14 बर्स के बीच की आयो की बच्चों को निसुलक और अनिवार सिक्षा से ठीक है एक बात और आपको बताऊ 86 बार सम्मिधान संसुधन पिस्तावित सिक्षा का अधिकार लागू किया गया 2010 में याद रखिए 86 बार सम्मिधान संसुधन के द्वारा आपने देखा है कि आपको मौलिक अधिकार में सिक्षा को जोड़ा गया है आर्टिकल 21 काकेत है यह हुआ था आपका 2002 में ठीक है तो याद रखना अन पिछड़ा वर्ट के सिक्षा संस्ताओं में प्रवे सेतु 27 पितीसर का अरक्षन दिया गया प्रवावकारी संख्या नहीं है यहां समाज अधिवासी समाज है अनुचीत 1901 सी में सहकारी संतिया सब्द जोड़ा गया है यह संतानवे वे संभीधान संसोधन अधिनियम 2011 के द्वारा यह जोड़ा गया है दिल्ली नेशनल कैपिटल चेत बना 69 संभीधान संसोधन के द्वारा समीधान में दल बदल विरोधी प्रावधन किया गया था 22 समीधान संसोधन 1985 में किया गया था भाड़ती समीधान के प्राधिकत हिंधी पार्ट को समीधान संसोधन में से पेकासित करने के लिए अधिकित किया गया है 58 बा सम्मिधान संसोदन 1987 के दौरा मत दाता आयू गटाने में संब्धान संसोदन है 61 बा आपने देखा 21 से 18 कर दी गई थी पहले 20 थी उसके बाद 18 आयू कर दी गई थी बोड डालने के लिए बारती समिधान का 89 वा समिधान संसोधन संबंदित है लोकसभा राजविधान सभाओं में अनसूचे जातियों और अनसूचे जन जातियों की आरक्षन से ठीक है बारती समिधान के आधारबू सरचना की सिद्धान का ताथ पर है समीधान के कुछ लक्षण ऐसे अनिवार हैं उनका निराकरण नहीं किया जा सकता है भारत में नागरेकों के मौलिक अदिकारों में संसदन कर सकता है संसद सरवोच नियाले ने पहली बार संसद की समीधान संसोधन सक्ति को सेमिद किया है गोलकनाद बनाम पंजाब राज विबाद में ठीक है फिर आगे आप चलते हैं लभू समिधान कहा जाता है 42 समिधान संसुधन अदिनियम को आपने देखा है 1976 में किया गया था इंदरा गांदी के समय और इसमार व्यापक एक तरह से बहुत बड़ी स्तर पर आपने देखा कि इसमें संसुधन किया था फिर आपने देखा 1978 में 44 समिधान संसुधन किया गया उसके बाद बदल दिया गया था बहुत काफी अद्तर यह पर आउधान करता है कि कोई कानून जो राद के उन्नीती निजेसर्ट सिर्धान दों को जो अनुशेत 49 भी और सीक में बाड़े थे प्रभावी बनाने नहीं तू पारित किया जाए तो इस कारण से निरत नहीं किया जाएगा कि वह अनुशे 14 और 19 में पिदत अधिकारों को सीमित करता है यह 25 वा समिधान संसोधन कहता है समिधानिक संसोधन मौलिक करतबों से संबंदे थे 42 वा आप देखते हैंगे इसी समय जोड़े गए थे आपकी मौलिक करतब भी केंद और किसी राज में मंत्री फैसत का आकाल क सवरमसा लोकसभा की सदस्तों की कुल संख्या और उस राजी की विधान सभा की सदस्तों की संख्या को संख्या के 15 पिदेश से अधिक नहीं हो सकता एक कहा गया था एक आनुवे वे समिधान संसोधन द्वारा सिक्षागादिकार पिदान करने वाला एक नया अंचित जोड़ा गया था 86 संस्ताओं के गठन का क्यार्शन चालन की बात करता है संतावनिम्बे वा समिधान संसुधन आपके तेरह वा समिधान संसुधन नागालेंड से संबंदी थे अठारवा संसुधन राज्य को पुनर परिवासित किया गया है इसमें हैं उनतारीसवा समिधान संसुधन राष्टपती अपर राष्टपती सपीकर और प्यधार मंत्री की चुनाओं को चुनोती नहीं दी जा सकती है इसके तरह और बावनवा समिधानसंद सुधन दल बदल अधिनियम से संबंदित है ठीकर राजभासा से संबंदित कुछ प्रावधन देख लेते हैं यह व्यवस्था की गई है पितेकराज्य शिक्षा की परात्मिकिस तरपर मात्वासा में सिक्षा की परयाब सुधाओं की ब्यवस्ता करने का परयास करेगा अनुचे 350 का में एक बात कही गई है अभी जो आपकी नई राष्टिय सिक्षा निती आई हुई है अगर ये लागू होती है देखे आने वाला बक्ती बताएगा कितनी प्रभावकारी है या क्या है अगर हाँ अगियत में लागू होती तो हमारा देश भहू तांगे तक जा सकता है लेकिन अब आने वाला बक्ती बताएगा किस तरह से लागू पिया जा सकता है बोडो समिधान की आटवी अनसूची में सुईटिद वासा है बिल्कु सही है बारती समिधान के निचे 344 के देद पित्थम राज की वासा आयूक का गठन हुआ था 1955 में बीजी खेर की अध्यक्षता में बारत की समिधान की आटवी अनसूची में इस संसुदन द्वारत चार भासा आयू जोड़ी गए थी जिसमें संख्या बढ़कर हो गई थी 44 बाईस चवालीस कहां से 22 ए था 92 बाद समिधान संसुदन अदिनिया समीध्यान के आटबी अनसूची में नहीं है بोचपुरी ज़्याद रखेए अब ही आपका 22 भास है को मुल समीध्यान में आपकी 14 भास है ठीक है एक अब तरह वे समीधान सलसुदहर से समीधान के 8 वे अनसूची में तीन भास है vä decisura कौन नेपाली मड़ी पुरी कॉंकड़ी एक बात और आपको इहां बता देना चाहिए चाहता हूं क्या एक सेग्रण प्रोकिए क्योंकि मुझे ऐसा लगा मड़ी ऐफ आपका 1972 समिदान संस्वधन द्वाराँ जोड़ी गे थी देखे पहले 14 अफिर आप देखें vermादां प्र को 46 संस्कित भासा को राजी की दूतिय राजवासा के दर्जा पर पिदान किया गया उत्राखंड में भारत की सरकारी भासा संबंदी प्रावधान का संस्तोधन हो सकता है कम से कम दो गटे तीन वह मस्ते, दो तिहाई वह मस्ते समिधार की आठी में अनिसूची में समलित भासाओं को बोलने वाले सरवादिक व्यक्ति हिंदी इसके बाद आप देखेंगे बंगाली, हिंदी सबसे जानदा लोग बोलते हैं या भारत में भारती ये भासाओं को मातभासा की रूम में प्रयोक करने बालों का सही अउरोही किरम है बंगाली, तेलगु, मराथी, से तमिल हिंदी भासा भारतियों का 30 लग बगए 40-30 लोग, यानि की गहने का मतलब है कि 40-30 भारतिये हिंदी बोलते हैं विसमे सरवादिक बोलने वाली भासा है मन्दारिन, चाइनीज, भासा वलूचिस्तान की है, किन्तु भासा सास्तिय दिरिष्टी से द्रवड परिवार की है, यह ब्राहु हुई, ठीक है, पर आपका पंचायती राज और समधायक विकास, इससे भी आपके questions डारेक्ट बन पंचायतों की सरचना की वबंद करने की अधिकेट है राज जी का विदानमंदल, पंचायतों के समंध में सही कतने, भासा के समिधान के बाद 9 में, पंचायतों से समंधित उपन दे, उसे समिधान की आप देखें कि 33 समिधान सलसोदन अधिनियम, 1992 द्वारा अंताश थाप राज सूची में, पंचायती चुनाव होते हैं पिते पांच पर्स में, पंचायतों से समंधित है, राज ने बचन आयोग पंचायतों का चुनाव समपादीत करेगा, सभी पंचायतों का कारिकाल पांच पर्स निर्धारित हो गए, एक पंचायत की भंग होने है, ये 6 माय क पंचायत की वित्तिय इस्तिति का पुनार विलोकन करने के लिए वित्तायुका गटन किया गया है, करता है संबंदी द्राजिवा राजपाद, भारत की समिधान में पंचायतों और नगरपालिकाओं से समझ तेहतरवे समिधानिक संसोदल, जब हुए वो समय भारत की विदान में प्रावधान किया गया है, 1993 में, कतन ए और कारण आर, कतन ए को देखते हैं, पंचायतों की विदान प्रमुक तथा अध्यक्षपतों में, महलाओं के लिए जिनमें अनुसूचे जाती और अनुसूचे जन जाती और पिछड़ी जातीयों की महलाएं समलेते हैं, सही है, कारण गलत हैं सवामीत होता है इस दोनुग कसंस ही है इस थाने इस तरवबर सासन की जएब संबंधों के साथ त्रेंग अभी सासन की लोगतांतरिक विकंदरी केंकी गांदी जी ऑफ पंचयायतों कि संबंधे इस मिल तो आप दीखते हैं कि सम्मिधान में जगे मिल जाती उसी समय कब 1950 में सम्मिधान लागू होनेगी लेकिन आप जानते हैं कि 1948 में उनकी अध्या कर दी जाती है ग्राम सभा का अभी प्या है ग्रामिस्तर की पंचाइट छेत के निर्वाचन नमवली में पंजीगित लोक से राजिक की सरकारों को ग्राम पंचाइटों को संगठित करने का निर्दिश देता है अनुचेच चालीज अनुचे 40 के तरह आप देखेंगे ग्रामबंचायतों के अब बैडन किया जाता है ठीक है प्रावधान भारती समिधान करुछे 40 राज चीक को सार्थक कदमों हित्तु परामर्श देता है ग्रामबंचायतों के संगठन के संगध में पंचायती राज को भारती समिधान के तर्वे संसोधन के अंतरगत 107 की काई की रूम में संगठित किया गया मानड़ेगा कारकरम को लाग करने हित्तु लाया गया था अनुचे 43 सरकार की पंचायती राज सरकार की पंचायती राजपैनाली कि प्रमुग बेशिशता है इसमें सरकार की तीन सेनिया होती है इसका लक्ष है गाओं को समाजिक आर्थिक न्याय इत्विदान करना जिला फ़िशत में इसके सदस्किरों में कुछ सांसत होते हैं आपके ठीक है पंचयाती राज का पराउधन लक्ष है ग्रामबासियों में सक्ति का विक्यातरिकर पंचयाती राज से समंदित सही कतन है पंचयात विवस्ता बारती अग्रामिर चीवन का योगों में से एक अभिन अंग रहा है यह एक तरीस्तरिय जब की एरोग से जोड़ी सरतना है बारत पंचयाती राज का मुख़ खुद्दे से लोगों को विकास मूलक प्रसाअसन में भागेदारी कीयोग बनाना। सफल्दा पूर्वर कारयेतू पंचयाती राज को पूरे सहयोग की जरूरत पढ़ती है। इस्थानिये जनता किये। बारत में पंचयाती राज पिति निदित करता है सत्तियों का विकेंदरी का है। लोगों के हिस्तेदारी समुदाइक विकास। CDP NES के पुनरगठन के लिए 1957 में NDC द्वारा स्ताफित सम्ती का नाम बताएं जसने ग्रामिट स्थानिये सरकार की 33 पेनाली का सुझाओ दिया था। ये थे बलवंतराय मेहता सम्ती थी। ये सम्तिया हो गए ही सुझाओ गए। बलवंतराय मेहता सम्ती थी। CDP NES वसासन पतिती जी वी आर राव, पिती निदित के तरीके सुझाओ बलवंतराय मेहता सम्ती की सिफारिश की अनुसार पंचैती राज विवस्ता सरपितम इस्थावित की गई थी राजविस्तान में नामग़ोर में ठीक है। भारत के पंचैती राज विवस्ता के वास 1969 में किया गया था नागौ राजिस्थान में बलवंत राय में इता सम्ति की प्रजातांत्रिक विकंद्री के रण की सिफारिश के अनुसार जिला, ब्लॉब, ग्राम इस्तरों पर तिरी स्तरीय पर प्रजातांत्रिक पंचयाती राज संथाओं का गठन होना था पंचयाती राज से सम्थियों सम्थियां काल करम के नुसार विवस्तित हैं वियार महिता सम्ति, असोक महिता सम्ति, जेवी के राव सम्ति, एल एम सिंधवी सम्ति इन सभी सम्तियों को अच्छी से याद रखना है लगना, कई बाद पूछ लेते हैं आप से अगर पूछें कि असोक महिता सम्ति ने पंचायती राज के लिए संसुति की थी तो आप बता देना दो इस तरिये पितिमान की यानि कि दो इस तरिये पंचैती सासन की बाग की थी पंचैती राच्च को सम्मिधानी किस्तिती पिदान करने की संसुति की गई थी LM सिंद्वी कमिटी द्वारा इसे याद रगना सम्मिधानी की स्तिती पिदान करने की इसी ने से फारिश किये थी ML सिंद्वी सम्ती ने सम्मिधान के 73 सम्मिधान संसुधन पंचायतों को निदिश्ट किये जाने बालेकार वोईड़े थे 11 वी सोची में 11 वी सोची में समीधान की 73 संसोधन ने प्यारावधान किया है पंचायतों की नीमिक चुनाव कराने के महिलाओं के लिए सभी इस्तर पर श्रीटों के आरक्षन के लिए राजवित्तायों की संसुती के अनुसार पंचायतों को फणस का अनिवार रोप से हंस्ता रांतर्ण करना चौदरवी अनसूची में दिये गए विस्तायों के संबंद में पंचायतों को सक्ती का अनुवार रोप हस्ता रंतर्ण करना इस अभी आपके 33 समिधान सनसुत्र धन के बारे में बिल्कुल सही है बारती समिधान की ग्यारभी अनि सूची में पंचायतों के लिए कुल विषय धारत किये हैं 29, 39, राज निर्बाचन आयोग के सम्मद में सही है, राजी के पंचायतों एवं नगरपालिकाओं के चनाव के लिए मतारता सूचीयों को तेयार करना, राजी की पंचायती वा संसूधन का अभी पालन करने वाला पहला राज्य मद्विदिश, तेहतरवा समिधान संसूधन अधिनियम 1992 निर्दिश्ट करता है, देश में मर्बूत एवं जीवन पंचायती वा संस्थाओं की बन्यादी रखना, ठीक है, महलाओं को पंचायतों में आरक्षन भारती समि समिधान संसूधन, ठीक है, तेहतरवा समिधान संसूधन 1992 में किया गयता है, समिधान के अंतर का पंचायतों में महलाओं को एक तहाई पिती विदित की गारंटी देता है, अनुच्छे 243 घा, ठीक है, तेहतरवे समिधान संसूधन 24 अपरेल 1993 से देश में प्रभावी पंचायती राज विवस्था में सासंट पेडाली की सरजना है, ग्राम कंड जिलास्तर परिस्थानी है, स्वसासन की तरेस्तर है सरजना, तरढमूल लोग्तंत से सम्मंदिते है, पंचायती राज पड़िती, ठीक है? पंचैती राज व्यवस्ता अब नई गई थी, लोगतंत की सक्तियों के वीकंद रीकंड के लिए, पंचैती राज की त्रिस्तर ये पिढली में आते हैं, ग्राम बंचैत, छेत पंचैत, संती वुजिला पंचैत, परिशत, तीनों सौपान में पंचैती बनानी की परिकल ना क पूर्ण कर लिए 21 वर्स की आयों, सही कतन है, पंचयात के समय पूर्ण भंग, यानि कि पंचयात के समय पूर्ण भंग होने की परच्छाथ, पुनार गठित पंचयात के वल अप्सिष्ट समय के लिए ही जारी रहेगी, वह कॉलेज का विद्याती अपनी नगर की नगर बरि सत्यों के अंतरगत नहीं आता है, नियायक पुनार विक्चन, पंचयाती राजवर्वस्ता में नयायक पंचयातों को किसी को बंधी बनाये जाने, और जज़़ा दने का धिकार है बिहार में, कहां बिहार में, इस थानीए साशन की विस्षिताय बैधानी किस्थिती, इस थ 243 आई की अनुसार ठीक है किसी राजी की राजपाल को उस विसेश राजी की पंचायद द्वारा वी नियोजित हो सकने वाली करओं और सुलकों की नेधारन की सिद्धानतों की विसे में संसुती करता है राज वित्तायों सहरी इस्थानिये सासन को समिधानी को दर्जा दिया राज सरकार का इस्थानिये इकाईयों पर नेतर नहीं होता है नागरिकों की सिकायतों में नगरपालिकाओं से संबंदी थे भाग 9a ठीक है भाग 9a और 9 आपका पंचायदों से कितना पढ़ना पढ़ेगा गुला सही सुमलन है उपे भाग उपे भाग पर इस तरफ जिला पर परशद असम में मंडल मंडल प्रिज्या परशद हांदविदेश जंजाती है परशद मेगाले गराम पंचायदों काभा में जोरब जिला आयवजान सम्ती में निर्वाचित पदेन सदस होते हैं 20 आपके सम्ती में निर्वाचित सदस होते हैं पदेन होते हैं आपके 5 सदस ठीक है चलते हैं आगे कथन इस तरफ पर गरामीड मामलों के प्रवंदन महराजनीती का अंताखिल कम हो गया है बिल्कु सही है समिधान के तैतरवे समिधान संसुतन द्वार ग्रामिड इस्थानीय निकायों को वित्तिये साहत अबदान करने ही तो उपाईओं पर विचार करने की संग्ही है वित्तायों की कोई फूई का नहीं है गलत है, समिधान के 73-74 संसोधन के बाग्यूद, इस्थानियस आसन समिधान के साथ भी अनसूची के अंदगर, राजविसाय ही बना हुआ है, आर सही है, यह गलत है, यदि पंचायत भंग होती है, तो निरवाचन होंगे 6 माई के अंदर, भारत में जिला इस्तर पर उभोगत होताओं के हितों, हितों का सामान प्रति निदित करते हुए, राज सरकार जिला फोरम के सम्मग बेंची हुए माल या फिर दी गई सिवाओं के सम्मध में सिकायत दर्श करती है, यह तीनों आपके सही है, देखे, इतना मुझे लगता है कि आपको टोकना नहीं चाहिए, ल तो इसके बारे में छोटी सी नॉर्मल सी जानकारी होती है, पर आप टोका मत करिएगा, जहां आप लोग को लगता है गलत है, उससे बात किया करिएगा, यह कोई कहने वाली बात है, आप खुद जान सकते हैं कि इतना यह है, पंचयादी राज संस्था नहीं है, नागालें कमेटी के इंतरक्रत हो, जिसकी संक्या जन संक्या कम से कम 50,000 हो, जहां जन संक्या का गहनत कम से कम 400,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000 में पितेग पंचयात का कारकाल 5 बर्स का होता है, अपने पिताम अधिवेशन के लिए निर्धार दिथी से, ठीक है, पंचयातों की सरचना के सम्द में सही है, किसी राज्य का विधानमंडल विधी द्वारा पंचयात की सरचना के लिए उबंध कर सकेगा, ग्राम सभाग गा पंच्यात निर्वाचन ही तु राज निर्वाचन आयुक्त नियुक्त किया जाएगा राज के राजपाल द्वारा पंच्याती राजपेडाली में पंच्यात सम्ती गटित होती है खंडे स्तरप्रण उत्तर पिदेश में जिला पंचयत का अध्यक्ष निर्वाचित होता है जिला पंचयत की सदस्वं द्वारा अपने में से एक को ठीक है उत्तर पिदेश में किसी नगरपालीगा की अध्यक्ष का निर्वाचन किया जाता है अपने नगरचित की निर्वाचन सूची में समले स लोजगाय रारंटी युजना में आये युजना बनाने है संपाधन करने और किरियान बन करने की जिवमिदारी है ग्राम पंच चायतों की है समधाईग विकास का पहला स्थापित कारिक्रम है राष्टिये विकास राष्टिये पिसार सेवा कुछ वर्गों के लिए विसे शोबन्द किया है कत्थन आपका सही है अनुसूचित जातियों और अनुसूचित जन जातियों के लिए एक राष्टी आयो गटित करने का परावधन किया गया है 338 और 338 एक एत है ठीक है है यहने आर्टिकल को याद रखी अनसूचित जातियों और अनसूचित जनजातियों के समंद में कतन सही है अनसूचित जातियों और अनसूचित जनजातियों की सूचियां पितेक राजी की राज़ी की राज़ी की राज़पाल से परावंश की पश्चात राश्टपती द्वारा सन 1950 में जारी आदिश द्वारा बनाई गई इस सूची में संसोधन केवल संसाद अधिनियम बना कर सकती है कोई जन्जाती राजकी केवल एक भाग के लिए अनुसूचित जन्जाती घोसित की जा सकती है ये तीनों कतनाप की सही हैं बिलकुल तीस आर्टिकल में लोगसभा में भारती समिधान का भाग 16 अनुचे 330 से 342 तर संबंदित है लोगसभा में अनुसूचित जाती और जन्जाती के आरक्षन और आंगल भारती समधाय की पितिनिदित्य से संबंदित है आपका लोगसभा में अंगलो इंदियन समधाय की पिति निदित्य से लिए और आर्टिकल 3381 में लेकिन आपने देखा है, हैं सटत्रवी और सोली लोगसभा में इस तरह का अभी लोगों को चुनाँग्या है दो एंगलो इंडियन को चुना जाता था लेकिन नहीं चुना गया खतम करने की विवात की जा रही है इस प्रावधान को किसी जाती जन जाती को अनुसुचे जाती और अनुसुचे जन जाती कोशित करने ही तो सकती संपन समिधानिक का राधिकारी है भारत का राष्टपती ठीक है अभे नए भी देख लिए इनसे भी डारेक्ट आपका कुश्टेंस बन जाएगा सहित्राट संग इस्थापित हुआ था 1945 में सहित्राट संग महासंग दिवस मना जाता है 24 अक्टूबर को सहित्राट संग में इस्ताई सदस्दों की संक्या होती है याद रखे इनके पास बीटों की साथ बीटों की पावर भी होती है इसमें बैटें करांस आप देखेंगे और सहित्राट जमीर का और रूस और चाइना ठीक है सभी प्रकेतर मामलों में सुरक्षा परिशत के नेड़े नौ सदसनों के सकारत्मक्मत के लिए जाने आवश नहीं उन्नो में परिशद में कि इस्थाइस सदसनों की सहमती मत होने हैं कहने का मतलब है कि आप समझें कि चार किसी पक्ष में हैं एक भी एक के विपक्ष में तो वो पिस्ताव पारित नहीं होगा, यानि कि सभी को एक मतलब एक उसमें पिस्ताव में मतलब एक सहमती होनी चाहिए सबकी, आपने देखा है कि अजहर मसूत को आतंग बादी खैराने में कितनी परहसानी आई थी, चाइना हरवार आप देखती संग चाटाई का अनुचिद, अनुचिद 27 में किया गया था ताकि सुरक्षा प्रिष्टाई का कोई भी स्थाई सदस भामत से पारित होने वाली किसी भी संकल पर रोख लगा सके, पित हम अफी की जो सयुक्तराक्ट संग की मासरचिब रहे हैं, यह थे बुतरोस बुतरोस गाली, सयुक्तराक्ट मासरचिब का कारिकाल सबसे अधिक रहा है, यह थांट का, ठीक है, सयुक्तराक्ट संग की अधिकेट भासा हैं, अंग्रेजी, फ्रेंच, चीनी, रोसी, अर्भी, इस्पेनी, अंग्रेजी, फ्रेंच, चीनी, रोसी, अर्भी, इस्पेनी, सयुक्तर संग में हिंदी भासद देने वाले पहले व्यक्ति थी अटल विहारी भाचपी साव हमारे पूर्व विधान मंत्रे ठीक है स्री आरेन पाटक से पूर्व अंतराक्ष्टी न्यालाय में निर्वाचित दो अन्रभार्तिय न्यायमूर्ति रहे बियार राउ और नगेंद सींग सावतराक्ष्ट चंग से संबड़ नहीं है मानव उधिकार देवस के रूम है मानव उधिकारों की अवधार्णा का प्रमु गुबल है मानव होने की नाते मानव गरीमा पर अंतराष्टी रहेंसा देवस मनाया जाता है दो अक्टूबर को गांदी जी के जनम दिन पर अमेरिकी राष्टपती के निर्वाचन ही तो गटे निर्वाचक मंडल के सदस होते हैं अमेरिका राष्टपती सीधे जनता द्वारा नहीं चुना जाता है इसके लिए निर्वाचक मतों का प्रिव किया जाता है पितिगराज में निरवाचक होते हैं, जो इस राज की सेनेटर रियानी की सदेव 2 और पितीनिदी सवा के सदस्तों के योग के बरावर होते हैं, साथी डिस्टिक्ट और कॉलंबिया वॉस्चिंग्टन में DC से 3 सदस होते हैं, एलेक्टोरल कॉलेज अमेरिकी कॉंग्रेज प प्विक्रिया में पाहिली प्राइमिर होती है निउ हेमप सायर अध्यक निउ हेमप सायर में कि अध्यक अध्यक्ष तात्मक्स आसन का उध्ये सरफितम हुआ था से उध्या जमीर्का में लिखिद समिधान की अधायना ने सरफिथम जरम दिया था लिया था सईब्दराच अमेरिका में लेरी प्रेसलर समब्द है क्वेलेंटर द्वारा पिस्तावित पाकिस्तान की सैनिक साहता की आलोचना बिलेंटन ये बिल हाँ बिलेंटन है टी एसिया की धूरी विदेशनीती की रणनीती है USA की CIA आसूचना एजनसी है USA की संसदिये पेनाली सासन पेनाली सरफिथम विक्सित हुई थी बेटन में बेटन समाचार पत्रों का केंदे लेट लेट इस्टीट विदेश में सरफिथम भारत महुत सवाइब हुआ था बेटन में 1982 में सही कताने रूस की संसद पार्लियमेंट फेडरल असेमली कहलाती है अगर आपके पास टाइम है तो आप किरन सावन के आन बुक्स को अगर आपके पास मिल जाए आज पास तो उसे खरीद लीजे क्योंकि मैंने देखा है उसे कापी अच्छा बिस्ताल से पढ़ाए गया है वह बहुत बढ़िया समझाए गया है यह सब एजनसी उसमें आप तो मिल जाएगी मुझे लगता है कि वन डेक जान के लिए काफी है काफी अद तक आपका प्रे बादी गया है उनने देखिए पिताम भारतिय पिदान मंतिरी जिन्होंने अफगानिस्तान की आत्रा की थी पंडित जवालाल नहिलू जापन की संसत को कहते हैं डाइट इस देश की सरकारी रेपोर्ट को एलो बुक कहा जाता है फ्रांस की सही कताने राष्ट मंदल का कोई चार्टर संदी या समिदान नहीं है वह अफ़राज जिसके घटित करने का प्रयास धंडिनी है जिसके पूर्ण होने पर अफ़रादी को धंडित नहीं किया जा सकता है आत्म अध्या आप समझ रहे हैं यानि कि जब मर ही जाएगा आदमी तो उसे क्या धंडित करोगे फोर आप लोग जनता को इस तरह से भड़काते हैं खेर चोड़ी अभी आपने देखा है कि चाइना और भारत की सेंकों के बीच जड़ाप हुई थी उसमें हमारी बीस सेंक सहीद भी हुए थी तो उसमें आपने देखा है वाइपट चाइना का मूमेंट चल रहा था एक तरह से उसमें ने देखा कि जो एंकर चला रहा है कि चाइनी सामानों को बेहन करना चाहिए मत खरीद हो वही अपनी टीवी के नीचे उसमें देखा कि एड दे रहा था ओपो फोन का चाइनीज कंपनी फोन का तो आप समझी मतलब हम लोगों को बेवकूप समझ दिया इनने अपना मतलब पूरा पैसा कमा रहे हैं आप नहीं कर मत करिएगा गरीब जंता को आप लोग भटकाईएगा विचारे अपना चाइनीज फोन होते हैं उसे तोड़ देते हैं मैं जानता हम कि आपको किसी भी वाइकोट करना है तो जो सामान आपने खरीद लिया उसका पैसा आप पर जाते हैं इतना ही नपरते सरकार पूरी तरह से ब्यापार बंद कर सकती है ना कर देना तो यह समझे जंता कम ही मतलब एक समझे कि हमदर्दी ठीक है लेकि हमदर्दी में इतना भी नुकसान मत करवाई लिजिए यह आपको भारण करने पड़े हैं पंच सील का सिधानत ह एक दूसरी की भू भागिये अखंड़ता प्रभूता का पारसपरे ठमान एक दूसरी के आंतरिक मामलों में पारसपरे आहस्त चे सूची है क्रत्तकारी और सपत कप या फिर पितिग्या भारत का राष्टपती भारत की समिधान के पिती सिध्धावम निष्टा सर्वुच समीधानित्तर अधिकार करते हैं वह सकती जो समीधान समत समत नहीं है सही कतने वच्च नयाले कि नयाधित्त अपने पद पर 62 वर्स्तक की आयों तक असी रहते हैं जिस राजनेतिक दल्ग को चार या अधिक राज्यों में मानिता प्राप्त होती है वह राष्टी इसकर का कोई विदेयक धन विदेयक है या नहीं इसका निस्कारण अध्यक्ष लोकसभाद्वारां किया जाता है संखे अफराद हुआ अफरेद्ध है जिसमें बिनावारेंट गरफतारी की जा सकती है ये सभी आपकी चारों के तन सही है जिला दंडात्मा के रूम में जिला क्लेक अविदेयकों का प्राफते नएराज का निर्मार संसत की सकती है सरकारी नौकरी वा अक्सर केवल भारती अनग्रिकों को प्राफते की समानता है शरोस जैवाला विख्याते अगड़ी अंतराष्टी विधिविसेशक गए रूम में वय भारती है जिनको अंतराष्टी देक अनिग, शही सम्वलन विकार है, भारत का उपराश्ठ्पती, रुडासभा, भारत का नीयंत्यक्री माहली का परिक्षप लोग लेका समती, भारत का महाधिवक्ता, उच्चितमन्याले, भारत का महानय वादी, लोगसभा की बैठक में भाग ले सकता है, ठीक है, सीमा पभर बादर बादमरुक्त नई करते हैं मंत्राल्य मारसाहन सद्रिपिक Sciences मंत्राले में प्रभाग है आंत्रिक शिक्षा esto ब् welded जो नगी राटती निती में उसमें अलग से आपका शिक्षे मंत्राले बनाया जा anatomy खाद और पोसंड मंतल भारत सरकार की अधीन कारणत है मानों संसादन विकास मंतला लेके अभी कतन ए कारण आ भारती समिधान मूलता संगात्मा कुर्प स्वरूप है बिल्गु सही है अनची 352 में राष्टियों में समिधानिक तंदी की विफलता कि देशा की प्रावणाने एक गलत है 352 में आप देखते हैं राष्टिया पादकाल की बात की जाती है कतन ए सही है भारती फ्रेश काउंसल एक है अध्र नियाएक बैदानिक संस्ता भारत में छितबात की उधाय का कारण है आसंतुलिद विकास सांस्कितिक पहचान कोने का भाई राजनितिक वर्चस सिक्किंग के बारे में संबन्द में सही कतन है एक कई बार कुच लिया गया है 1975 में भारत का विन्हां बन गया था इसे वनस्पजी सास्क्रियों का स्वर्ग माना जाते है इसके मुख निवासी लेक्चार लोग है और यह एक बात और याद रखिए पहला एक तरह से जेविक खेती करने वाला राच्चे सिक्किमापका राश्टी जल्विकास एजन्सी की स्थापना हुई थी 1985 में इस समझोती का सही कालानुकिरम है तासकंद समझोता भारती सोविय संदी से मिला समझोता और फरक्का समझोता भारत पाकिस्तान संगर्स के पड़ाम सलूग बंगला देश इस्थापित हुआ था देसंबर 1971 में ऑपरेशन चेक मैट स्री लंका से समझोती थे ऑपरेशन केक्टस मालदीब ऑपरेशन विलूश्टार पंजाब ऑपरेशन सिद्दार विहार से समझोती बहुजन हिताय बहुजन सुखाया आधर से ओल इंडिया रेडियो का भारत की संसाधात्मक बिवस्ता केंदरियेता से संगवाद की और खिसकी है 1980 के दसक में अतंगवादी संगटन लस्गर ये तेवा का संस्थाफ हके हाफिज मुहम्मद सहीद एक को आंदोलन पी हैगडे चिप को आंदोलन एलेस बहुगोना नर्बदा बचाओ मेधा बाठकर सांतिघाटी आंदोलन डॉक्टर सलीम डॉक्टर सलीम अली ए संबंदे थे टी दच्चेडवे बायु सेना बाई सेना कमांद तिरुवननत्परम पुर्भी नौ सेना कमांद विसाका प्रप्नम आर्मर्ड-कोर सेन्टर एंसकूल महराष्ट आर्मी मेडीकल कोर्सेन्टर एंड इसकूल लखनव में देखने को मिलेगा आँगे चलते हैं भारती है नौसेना में सेना की लेक्टिननन करनल की संफक्चोट दार कमांडर सीवा सुरक्षा बलकी स्थापना की गई थी 1965 में आंत्रेक सुरक्षा कादमी अवस्ते थे मांटाबू में ACI विकास प्रेंग का एंडिया रजी डेंट मिसन अवस्ते थे नई दिल्ली में राश्की विदिक सेवा पराधी कारिक के संदर्व में सही कतन है इसका अविदिक सेवा के आधार पर समाज की कमजोर बर्गों को निसल केवं सक्षम विदिक सिवाय उपलब्द कराना या देश भर में विदिक कार्क्रमों और योजनाओं को लागू करने के लिए राज विदिक सिवा पराधी कंट को निर्देश जारी करता है आईसपस्ता की गुद्बू धबराध गटिन नहीं होगा जबकि अप युक्त और परिव वादी पीड समाल समाज समू से सूची एक और सूची दो बाद होगा है वो भी से होगा यहाख की सही कतन है प्राड और देख सूचनता की सरक्षन का मूलादिकार अपातकाल में निलंबित नहीं किया जासकता है बिल्कु सही है वर्तमान में राजसभा के विपक्षे नेता गुलाम नभी आजाद थे याद रखे दो चौदय की बात करूँ अभी यादीर नंजन को आप देखते हैं एक तो याद रखे विपक्ष का नेता मिल एक तरह से कह दिया लेकिन विपक्ष में बैठने लाए किसी के पास सीट है नहीं मिली है ठीक है विपक्षी कायटी कोई नहीं बन पाई इस पार और 2014 में भी नहीं बन पाई थी राजसभा में की बात कर रहे हैं ठीक है माफ राजसभा लोगसभा अलग-अलग है लोगसभा में आपके अधीर नंजा है नमाद रहे हैं और अगर आपसे बिपक्ष के नेता की बात करें तो सही है स्री कुलाम नभी आ जाजाएं ठीक है और ऊपर आपके पती की बात करूँ तो स्री एम्बेंकिया नायडू साथ है और सदन किनेता है ठीक है और सदन किनेता है स्री थावरचंद गहलोर महासच्चे में देश दीवक बढ़मा ठीक है ये 2020 सेप्टमबर में हैं आंगे जो भी बदले हैं कभी भी तो इसमें आप लोगों को जुड़ा रहे हैं चाहिए करें सब्सक्राइब करते हैं अधिक्तम गटवंदन सरकार बनाने का रिकॉर्ड है बिहार में कथन ए और कारणार भारत सब्सक्राइब में जातियों का राजनीती करन भारतिये राजनीती में जाती बाद वरता जा रहा है A और R ड हैं लकिन परंटु 8, पार ये का सही मानिक इसपेश्टी के अंड नहीं है दो जा तीन में गुर्खाओं को OBC का दज्जा दिया गया उत्राखंड में दिख्ज्यानिक समाजबात का सरे है कालमापस को जाता है जिलादीस को संस्तागत करिस्मा कहा जाता है रजनी कुठारी ने कहाता है राज सजव कि मानुदिकार की सरभों में गोष्णा 1948 के अनुचे 101-21 तक के अधिकारों को पिथम पीडी के मानुदिकार समझा जाता है जबकि अनुचे 22-27 तक अधिकारों को दूतिय पीडी के मानुदिकार माना जाता है अनुचे 23 में काम का अधिकार और 26 में सिक्षा का अधिकार मा आयुजित किया जाता है, यह सम्मिलेल प्यारम हुआ था 2003 से, सही गतन है, भारती समिधान में कुल अनिचेतों की संख्या 345 है, बित आयुग का गठन भारती समिधान के अनिचेत 280 के इंतर गयत हुआ है, पॉलिक्टिक्स इन इंडिया, रजनी कुठारी का पत प्यूर्दर सोद अध्यन है, बिल्गों सही है, विसका नवीनत राष्ट है, दच्छिर सूरान, युएन द्वारा सन 1975 को अंतराख्टी महला बर्स की रूमें मनाया गया था, पहली बार, टिक, भारती विदिश नीती जो तरस्ता पर आधारिश थी, जो प्यारम की गी थी, जबालाल न एउरोपी यूनियएन देसों में फिलिस्तीन, राज को अधिकारिक मानता देने वाला पिथम था, सुईदन, अन्तराख्टी विकलांग दिवस मनाया जाता है, तीन दिसम्मर को, अintराख्टी विकलांग का दिवस आपका तीन दिसम्मर को मनाया जगता है, तो इसके साथ देखिए इस समिधान में आपका पूरा हो चुका है तो अभी तक हम लोग बिग्यान परियावर्ण बिग्यान में आपका पूरा कवर कर चुका हमस पिर चाहिए आपका Chemistry, Biology, Physics, Computer Science, Science, Tech ये सभी को कवर देखिए उसके बाद परियावर्ण पारिस्तितिकी, अर्थवियुस्थ कि अर्ओरे वैशन णे समे इसा, तक है कर चाहिए आपकाई काई को कशाई भ sollकत कर चुके।